Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Vesatile mage और स्कूल ऑफ मैजिक चैप्टर 2721 से 2740। जबकि युवतियां अपने घावों पर पट्टी बांधने और अपनी चोटों का इलाज करने में अपना समय लगाती थीं, आकाश उनके आसपास गश्त करता था। उसे यकीन था कि जिस प्राणी को उसने महसूस किया था वह रॉयल पैटर्न वुल्फ नहीं था, कुछ और ही हुआ था। वह अपने जानवर और अन्य प्राणियों के बीच अंतर बता सकता था। सी एनिमोन डैंडेलियंस भाग गए थे क्योंकि उन्हें रॉयल पैटर्न वुल्फ का आभास हो गया था। तांबे के सींग वाले याक को मारने वाला शिकारी भी भाग गया था। उसे पता था कि आकाश इसी का इंतजार कर रहा था। इसने अपनी आभा को छुपाया और समूह की ताकत का परीक्षण करने के लिए सी एनेमोन डेंडेलियंस का उपयोग किया। आकाश ने किसी भी तरह की हरकत करने से मना कर दिया था क्योंकि वह उसे सचेत नहीं करना चाहता था। लेकिन रॉयल पैटर्न वुल्फ ठीक उसी समय प्रकट हुआ था और उसने सब कुछ डरा दिया था। वह दरिंदा भी भाग गया था। आकाश दुखी था क्योंकि वह तांबे के सींग वाले याक का बदला लेने में असमर्थ था। आकाश ने खुद को आश्वस्त किया कि उसकी डार्कनेस सील बहुत लंबे समय तक चल सकती है। जब तक वह जीव यहां रहता, उसे उसे पकड़ने का मौका जरूर मिलता। तुमने मेरे याक को मार डाला, मैं तुम्हें जिंदा भून डालूंगा, आकाश ने कसम खाई। मैं तुम्हें चुनौती देता हूं कि यदि तुम इतने शक्तिशाली हो तो मेरे भेड़िए को मार डालो। चीख, रॉयल पैटर्न भेड़िया चिल्लाया। उसे पता था कि आकाश ने वह याक खो दिया है जिसे उसने बुलाया था। उसने अपने दुर्भाग्य पर अफसोस जताया कि आकाश उससे क्या करवाएगा। आकाश ने घूर कर देखा। वे दोनों आयामी जानवर थे। तो तांबे के सींग वाले याक को ऐसी त्रासदी का अनुभव क्यों हुआ? तांबे के सींग वाला याक वास्तव में कमजोर नहीं था। क्या आप पहले उस प्राणी से मिले थे? आकाश ने रॉयल पैटर्न वुल्फ से पूछा। आकाश को बताया गया कि वह शिकार करते समय एक मजबूत प्रतिद्वंद्वी से टकरा गया था। थोड़े समय के झगड़े के बाद वे अलग अलग रास्ते पर चले गए। रॉयल पैटर्न वुल्फ ने तब उससे संवाद किया कि उसने शिकारी की आभा को महसूस कर लिया है। शिकारी आकाश और उसके समूह पर घात लगाकर हमला करने की फिराक में बैठा था, इसलिए ओल्ड वुल्फ उनके बचाव के लिए दौड़ा था। क्या आप बेवकूफ हैं? आकाश ने पूछा। अगर वह प्राणी खुद को दिखाने की हिम्मत भी करे तो मैं खुद ही उसे मार सकता हूं। तुमने मेरी योजना बर्बाद कर दी। क्या तुम्हें सचमुच लगता है कि मुझे बचाने की जरूरत होगी? आकाश भड़क उठा। उसकी शक्ति का वर्तमान स्तर इतना ऊंचा था कि वह अपनी उंगलियों के झटके से कई शासक स्तर के राक्षसों को मार सकता था। कुछ युवतियां गंभीर रूप से घायल होने के बावजूद आकाश जानबूझकर पीछे हट गया था। उसने प्राणी के प्रकट होने की प्रतीक्षा की क्योंकि यह उन सभी को नरकट की किसी भी अन्य चीज से भी अधिक खतरा पैदा कर सकता था। वह तांबे के सींग वाले याक से भी बदला लेना चाहता था। शिकारी को अवश्य ही मार दिया जाना चाहिए। यदि यह तांबे के सींग वाले याक को मारने में सक्षम था तो आकाश अपने बचाव को कम नहीं होने दे सकता था। यह उन सभी को आसानी से मार सकता है।
आकाश चौबीसों घंटे अपनी ड्रैगन सेंस का उपयोग नहीं कर सका। इससे उसकी मानसिक क्षमता खत्म हो जाएगी। तट पर कई जीव संकर रूप में विकसित हो गए थे। परिणामस्वरूप ये जीव खुद को छुपाने और छिपाने में अधिक कुशल थे। आकाश का मानना था कि अब अपने आध्यात्मिक क्षेत्र में सुधार करने का समय आ गया है। अन्यथा वह वास्तव में उनका पता लगाने में सक्षम नहीं हो पाएगा, भले ही उसने अपनी ड्रैगन सेंस को कितना भी बढ़ा लिया हो। यदि वह अपने आध्यात्मिक क्षेत्र में सुधार करना चाहता तो वह अब अन्य तत्वों की उपेक्षा नहीं कर सकता था। मेरी मानसिक स्थिति इस समय अंधेरे स्रोत के प्रभाव में सातवें क्षेत्र में है। उस रात मेरे आह्वान तत्व की प्रगति के दौरान यह स्पष्ट था कि मेरे आध्यात्मिक क्षेत्र में थोड़ा सुधार हुआ था। यदि मेरी अराजकता और पृथ्वी तत्व सुपर लेवल तक पहुँच जाते हैं तो मैं आठवें क्षेत्र को प्राप्त कर सकता हूँ। अगर मैं इसके साथ अपने ड्रैगन सेंस का उपयोग करूँ तो यह आसानी से नौवें लोक तक पहुँच जाएगा, आकाश ने खुद से कहा। नौवें क्षेत्र के ड्रैगन सेंस के साथ मुझसे कुछ भी नहीं छिप सकता, आकाश ने सोचा। मेजेस ने चीजों को और अधिक कुशल बनाने के लिए इस तरह काम किया। जब तक उनके पास मानसिक और ध्वनि तत्व नहीं होंगे, तब तक घात में बैठे प्राणियों का पता लगाने के लिए उनके आसपास की गतिविधियों को महसूस करना बहुत मुश्किल होगा। आकाश को निष्क्रिय और असहाय रहना पसंद नहीं था। उसे प्राणी के अपनी चाल चलने का इंतजार करना पसंद नहीं था। नौवें दायरे के ड्रैगन इंद्रिय के साथ उसे विश्वास था कि वह शासक स्तर के अधिकांश प्राणियों की छिपने की क्षमता को देख सकता है। नौवें दायरे का ड्रैगन सेंस केवल चीजों को महसूस करने तक ही सीमित नहीं था। यदि आकाश ने नौवां क्षेत्र हासिल कर लिया तो उसके अराजकता, अंतरिक्ष और सम्मन तत्व भी शक्तिशाली हो जाएँगे। आयामी जादू का एकमात्र महत्वपूर्ण पहलू साधना नहीं था, आध्यात्मिक क्षेत्र ने भी बहुत प्रमुख भूमिका निभाई। नौवां क्षेत्र आयामी जादू में सबसे मजबूत क्षेत्र था। इस तक पहुँचने का मतलब था कि किसी के पास महान स्वर्ग बीस तत्व मौजूद है। यदि कोई अपनी आध्यात्मिक साधना को मजबूत करना जारी रखता है तो वे अपनी आयामी साधना को भी पूरा कर सकते हैं। मिंडवो प्राचीन शहर हमारे ठीक सामने है। क्या आपने प्राचीन हरी दीवार देखी? बड़ी बहन रुआन ने उनके सामने इमारत की ओर इशारा करते हुए खुशी से कहा। आकाश उसके पास गया और देखा कि हरी दीवार हरी भरी लताओं और काई से ढकी हुई थी। यदि वह ध्यान से नहीं देख रहा होता तो वह यह बताने में असमर्थ होता कि उभरे हुए पौधों और लताओं ने प्राचीन हरी दीवार को ढक दिया था। हरी दीवार बहुत ऊँची नहीं थी। शहर का प्रवेश द्वार हरे मकड़ी के जालों से ढका हुआ था। यह एक गुफा की तरह लग रहा था। यह विश्वास करना कठिन था कि यह शहर प्राकृतिक सुंदरता और शक्तिशाली लोगों का एक प्राचीन शहर हुआ करता था। मुट्ठी के आकार की मकड़ियाँ जाले पर रेंगती थीं। जब उसने लोगों को आते देखा तो वह लताओं के भीतर छिप गया। मकड़ियों ने अपनी रक्तलाल आँखों से उन्हें नसों की दरारों से देखा। मकड़ी के जालों ने प्रवेश द्वार को सील कर दिया है। क्या इसका मतलब यह है कि लंबे समय से यहाँ कोई और नहीं आया है? ले नान ने पूछा। हो सकता है या नहीं भी हो सकता है। कुछ मकड़ियाँ कम समय में इतनी तेजी से जाला बनाती हैं। किसी के गुजरने के बाद ही जाल बुना जा सकता था। कुछ मकड़ियाँ आधे घंटे में पूरे प्रवेश द्वार को ढकने के लिए कई जाले बुन सकती हैं, आकाश ने कहा। वहाँ जले हुए पौधों के कुछ निशान हैं।
हो सकता है कि अन्य शिकारी हमसे आगे हों। तो हम चलते हैं। हो सकता है कि उन्हें यह हमारे मिलने से पहले ही मिल जाए, बिग सिस्टर यिंग ने जल्दी से कहा। आकाश आश्चर्यचकित और उत्सुक था। क्या अंदर कोई बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है? यह लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप से संबंधित कुछ है। हम वास्तव में इसके बारे में बात नहीं कर सकते। मुझे आशा है कि आप समझ गए होंगे, बड़ी बहन रुआन ने कहा। वह ठीक है। आखिरकार मैं शिकार करना नहीं चाह रहा हूँ। लेकिन मुझे लगता है कि मुझे यह बताना चाहिए कि जब मैं पहली बार यहाँ पहुँचा तो मुझे एक विचित्र घटना का अनुभव हुआ। मैंने देखा कि आसमान से बैंगनी रंग की बिजली गिरी और ज़मीन पर गिरी, आकाश ने ईमानदारी से कहा। कम से कम इतना तो कहा ही जा सकता है कि यह डरावना था। मुझे नहीं लगता कि शासक स्तर के प्राणी भी इस तरह बिजली की सीधी मार से बच पाएँगे। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि क्या बिजली का संबंध किसी भी तरह से मिंगवू प्राचीन शहर से है? वह कुलदेवता को खोजने आया था। जियांग शाओक्सू ने उसे विचित्र बिजली तूफ़ान और किंवदंती के बारे में बताया था। आकाश को अच्छी तरह याद है कि जिस क्षेत्र में बिजली गिरी थी, वह केंद्र नहीं था। मिंगवू प्राचीन शहर में और भी अधिक घनी और कठोर बिजली चमकी। इसके लिए कई स्पष्टीकरण हैं। मिस्टर आकाश, बड़ी बहन रुआन ने सड़क की ओर बढ़ते हुए कहा। कृपया इस तरफ़ से वह उस जगह से बहुत परिचित लग रही थी। शहर के प्रवेश द्वार से प्रवेश करने के बाद उन्होंने और भी अधिक लताएँ देखी। वे हर जगह बेतहाशा बढ़ रहे थे। जैसे जैसे वे करीब आए, उन्हें एहसास हुआ कि बेलों के इन ढेरों ने छोटे छोटे घरों को ढक दिया है। घर लगभग पूरी तरह लताओं और आईवी से ढके हुए थे। सड़कें झाड़ियों से भरी हुई थीं। जगह बिल्कुल बदल गई थी। मेरी दादी प्राचीन शहर में रहती थीं। जब मैं छोटा था तो अक्सर शहर आता था। मैं शायद ही कभी जूते पहनता था। मैं नंगे पैर दौड़ती थी, बड़ी बहन रुआन ने ले नान से धीरे से कहा। बड़ी बहन रुआन ने ले नान से चुपचाप बात की, लेकिन आकाश ने उनकी बातचीत सुन ली। आगे की सड़क पैदल मार्ग है। प्राचीन दीवार ऐसी लग रही थी जैसे वह बेलों और आईवी से उगी हुई हो। मैं केवल यही आशा करती हूँ कि प्राचीन मूर्तियाँ अभी भी आसपास हैं, बिस सिस्टर रुआन ने दुखी होकर कहा। मिंगवू प्राचीन शहर अजीब तरह से शांत था। बाहरी भाग राक्षसों से भरी शिकारगाह में बदल गया था। जनजातियाँ, गिरोह और समुद्री राक्षस क्षेत्रों के लिए लड़े। हर तरफ़ लाशें और लोथड़े बिखरे पड़े थे। जब वे मिंगवू प्राचीन शहर में दाखिल हुए तो वहाँ सन्नाटा छा गया था। क्रूर जानवरों की चीखें या दहाड़े थीं। अपने जाल बुनने वाली मकड़ियों के अलावा वास्तव में कुछ भी बाहर नहीं निकला। भले ही मिंगवू प्राचीन शहर को छोड़ दिया गया था और अति विकसित कर दिया गया था, वहाँ शांति और शांति की एक अजीब भावना थी, मानो कोई प्राचीन रहस्यमय शक्ति अभी भी इस शहर को बाहर के क्रूर राक्षसों से बचा रही हो। जैसे ही वे पैदल मार्ग पर चले, उन्हें एक खुला स्थान मिला जहाँ कई प्राचीन मूर्तियाँ थीं। उन मूर्तियों के चारों ओर ज़मीन पर घासफूस उगी हुई थी, लेकिन वहाँ एक स्पष्ट सीमांकन था जहाँ घासफूस समाप्त हो गया और मूर्तियाँ उभर आईं, बिना किसी क्षति या क्षति के कोई निशान। आकाश और युवा महिलाएँ प्राचीन मूर्तियों की ओर बढ़े। उसे लगा कि यहाँ कुछ अजीब है।
उन्होंने अपने परिवेश का बारीकी से अध्ययन किया। उन्होंने महसूस किया कि प्राचीन मूर्तियां असामान्य थीं। इन मूर्तियों पर कोई लताएं, कोई आईवी, यहां तक कि मकड़ियां भी नहीं थीं। उसने देखा कि नसें और आईवी केवल परिधि के साथ बढ़े थे और मूर्तियों से दूर रहे। मूर्तियां स्वयं राजसी और गंभीर लग रही थीं, जैसे कि समय बीतने और पर्यावरण में बदलाव का इसके लिए कोई महत्वपूर्ण परिणाम नहीं था। वे केवल पत्थरों से बने थे, लेकिन उनका इतना अछूता और प्राचीन आश्चर्य से भरा होना कैसे संभव था? अब उसे इस नगर में राक्षसों की अनुपस्थिति का कारण ज्ञात हुआ। इन मूर्तियों से निकलने वाली पवित्र आभा से वे डर गए। यह थंडरकैट प्रतिमा है, बड़ी बहन रुआन एक बड़ी मूर्ति की ओर चली गई जो बिल्ली की तरह दिख रही थी। आकाश ने उस पर नजर डाली। मूर्ति बहुत सजीव लग रही थी। गढ़ी हुई बिल्ली एक बुजुर्ग की तरह मुस्कुराती हुई दिखाई दी जो कई रहस्यों को जानता था। क्या यह वही है जिसके कारण बिजली का तूफान आया? आकाश ने पूछा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसने कितनी देर तक इसे देखा, उसे कुछ भी सामान्य नहीं मिला। क्या पत्थर की सामग्री किसी प्रकार का प्राकृतिक पत्थर हो सकती है जो बिजली के तत्वों को आकर्षित करती है और यह बादल बरसात या बिजली के दिनों के दौरान अधिक शक्तिशाली बिजली के तूफान को ट्रिगर कर सकती है? आकाश को आश्चर्य हुआ। या यह कोई टोटेम था? उन्होंने इसका बहुत ध्यानपूर्वक अध्ययन किया। उसने थंडरकैट के पंजे पर कुछ अजीब पैटर्न देखे। यह पैटर्न टोटेम सील से मेल नहीं खाता था जो जियांग शाओक्सू ने पहले उसे दिखाया था। तुम क्या ढूंढ रहे हो? डू मेई ने उससे पूछा। आकाश ने कभी नहीं सोचा था कि डू मेई अचानक उसके प्रति इतनी विनम्र हो जाएगी। किले से निकलने के बाद से ही उसे उस पर हमेशा संदेह रहा था। ऐसा लगता था कि शक्तिशाली होना ही जीवन में कई चीजों को हल करने की कुंजी है। कुछ खास नहीं, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। क्या आप पहले भी यहां रह चुके हैं? डू मेई ने सिर हिलाया। आकाश ने अपनी बातचीत जारी नहीं रखी। इसके बजाय वह बड़ी बहन रुआन के पास गया और उसे टोटेम पैटर्न की तस्वीर दिखाई जो जियांग शॉक्सू ने उसे दी थी। ऐसा लगता है कि आप इस जगह के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। क्या आपने यहाँ कहीं ऐसा कुछ देखा है? उसने पूछा। जब डू मेई ने उसकी उपेक्षा की तो उसने नाराज होकर अपना सिर दूसरी ओर घुमा लिया। बड़ी बहन रुआन ने तस्वीर को देखा। नहीं। आकाश थोड़ा निराश हुआ। क्या यहाँ कोई अन्य प्राचीन मूर्तियां हैं? आकाश ने पूछा। वे सभी यहाँ हैं। आकाश ने उनमें से प्रत्येक का अध्ययन किया। प्राचीन मूर्तियों से कुछ पवित्र आभा निकल रही थी, लेकिन उनमें से कोई भी चित्र में टोटेम पैटर्न से मेल नहीं खाती थी। क्या तुम्हें यकीन है कि वे सभी यहाँ हैं? मैं एक प्राचीन प्राणी की तलाश में हूँ। मेरे दोस्त ने मुझे यह तस्वीर दी और कहा कि मैं निश्चित रूप से मिंगवू प्राचीन शहर में कुछ सुराग ढूंढ सकता हूँ, आकाश ने कहा। आकाश को यकीन था कि टोटेम यहीं इसी शहर में था। प्राचीन काल में कुलदेवता संरक्षक स्वर्गदूतों की भूमिका निभाते थे जो कुछ भूमि की रक्षा करते थे। प्रत्येक कुलदेवता एक मानव जनजाति की रक्षा करता था। यदि मिंगवू प्राचीन शहर एक प्राचीन आदिवासी भूमि के रूप में शुरू हुआ तो इसमें एक कुलदेवता होगा। वास्तव में उनका मानना था कि यह कुलदेवता ही राक्षसों की भीड़ को शहर में प्रवेश करने और सब कुछ निगलने से रोक रहा था। जियांग शाओक्सू और लिंगलिंग का विश्लेषण सही था। इस शहर में एक कुलदेवता था, लेकिन टोटेम वास्तव में ये मूर्तियां नहीं हो सकती, बावजूद इसके कि उनमें एक खास जादुई आभा झलकती है। इसे हटाएं, इसे अभी हटाएं, जल्दी। आप किसका इंतजार कर रहे हैं?
उन्हें जंगल से एक आदमी की आवाज़ सुनाई दी। वे आराम कर रहे थे, लेकिन अब उनमें से कई जंगल से बाहर चले गए और साफ़ जगह पर चले गए जहाँ मूर्तियाँ थीं। गहरे हरे रंग का कवच पहने एक व्यक्ति ने रास्ता दिखाया। अन्य लोग भी उसके पीछे पीछे चले। जंगल में हलचल मच गई। ऐसा लग रहा था मानो पेड़ काटे जा रहे हों। आप कौन हैं? उस आदमी से पूछा। आ, इसके बारे में भूल जाओ। मुझे आपके बारे में जानने में कोई दिलचस्पी नहीं है। क्या आप अलग हट सकते हैं? हम सामान ले जाना चाहते हैं। आप क्या कर रहे हैं? आकाश ने उस आदमी से पूछा। वह बिल्ली की मूर्ति, बिल्कुल आदमी ने कहा और घृणित ढंग से मुस्कुराया। बच्चा महिलाओं के एक समूह के साथ यात्रा कर रहा हूँ, है ना? क्या आप शारीरिक रूप से थके हुए नहीं हैं? थंडरकैट की मूर्ति पर उसकी नज़र टिकने से पहले उस आदमी ने लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाओं के समूह को अनुचित तरीके से देखा। उसकी आँखें चमक उठीं। हेक्सियू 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 पुरुषों के एक समूह ने मंत्रोच्चार किया, जिसके बाद एक बड़े पेड़ के गिरने की आवाज़ आई। वे एक विशाल सुनहरे कवचधारी जानवर को घसीटते हुए जंगल से बाहर चले गए। विशाल सुनहरे बख्तरबंद जानवर की ऊंचाई लगभग पाँच मंजिल थी। उसके अंग मोटे थे और उसका शरीर एक विशाल जानवर जितना बड़ा था। यह वह अपराधी था जिसने पेड़ों को कुचल दिया था। सुनहरे विशाल की पीठ पर एक प्राचीन मूर्ति बैठी थी। प्राचीन मूर्ति भूरे सफ़ेद रंग की थी। यह एक सजीव बांसुरी बगुला था। बांसुरी बगुला एक प्राचीन और दुर्लभ प्रजाति थी। यह आमतौर पर बांसुरी जैसी ध्वनि निकालता था, इसलिए इसे यह नाम दिया गया। यह कभी मिंगवू प्राचीन शहर का मूल निवासी था, लेकिन यह अन्य प्राचीन प्राणियों की तरह जल्द ही विलुप्त हो गया था। आकाश ने बड़ी बहन रुआन की ओर मुड़ने से पहले बांसुरी बगुले की मूर्ति को देखा। मुझे लगा कि आपने कहा था कि वहाँ कोई और प्राचीन मूर्तियाँ नहीं थीं। आकाश ने बांसुरी बगुले की मूर्ति पहले कभी नहीं देखी थी, लेकिन उन्हें एहसास हुआ कि ये लोग मूर्ति को मिंगवू प्राचीन शहर के दूसरे हिस्से से ले आए थे। उन्होंने इसे पूरी तरह से शहर से बाहर ले जाने की योजना बनाई। उनका अगला लक्ष्य थंडरकैट प्रतिमा थी। लोग प्राचीन प्रतिमा की ओर बढ़े। मूर्ति स्वयं बहुत बड़ी नहीं थी। यह केवल एक इंसान जितना लंबा था, लेकिन इसका वज़न चौंकाने वाला था। यहाँ तक कि शक्तिशाली सुनहरे विशाल जानवर ने बांसुरी हेरॉन की मूर्ति के लिए अकेले संघर्ष किया। शिकारी समूह मदद करने की कोशिश करने के लिए एक साथ आए। विशाल जानवर के सुनहरे कवच के पीछे दरारें थीं और प्रत्येक कदम वज़न के कारण ज़मीन में धंसा हुआ था। बॉस जिन जानवर सिर्फ़ एक मूर्ति ले जाने से तनावग्रस्त दिखता है। थंडरकैट की मूर्ति का आकार बांसुरी हेरॉन की मूर्ति के समान ही दिखता है। हम इसे कैसे स्थानांतरित करेंगे? शिकारियों में से एक ने कहा। थंडरकैट की मूर्ति अधिक मूल्यवान लगती है। हम बांसुरी बगुले को यहीं छोड़ देंगे और पहले थंडरकैट की मूर्ति को स्थानांतरित करेंगे, बॉस जिन नामक व्यक्ति ने कहा। आप आप इन प्राचीन मूर्तियों को कैसे हटा सकते हैं? बड़ी बहन रुआन ने गुस्से से कहा। जब वह छोटी थी तो उसकी दादी ने उसे मिंगवू प्राचीन शहर की प्राचीन मूर्तियों के महत्व के बारे में बताया था। प्राचीन मूर्तियाँ प्राचीन रक्षक थीं, जो पूरे दिन और रात शहर की रक्षा करती थीं।
जब तक मूर्तियाँ शहर में रहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि ज़मीन पर क्रूर राक्षसों ने आक्रमण किया था या समुद्र से क्रूर समुद्री राक्षसों ने, उनमें से कोई भी मिंगवो प्राचीन शहर में शांति नहीं तोड़ सकता था। इन मूर्तियों के कारण शहर के लोगों को शांति और सुरक्षा का आनंद मिला था और वे उन्हें देवता मानते थे और त्योहारों के दौरान उनकी पूजा करते थे। कम से कम वे ऐसा करते थे। बड़ी बहन रुआन ने कभी नहीं सोचा था कि बाहर से कोई उन्हें चुराने के बारे में भी सोचेगा। महिला, क्या आप जानती हैं कि कितने अमीर आदमी प्राचीन शहर की इन टूटी हुई पुरानी पत्थर की मूर्तियों को खरीदने की पेशकश करते हैं? बॉस जिन ने उंगली बढ़ाते हुए कहा। अमीर लोग इन मूर्तियों पर इतना पैसा क्यों खर्च करेंगे? वास्तव में उत्सुक होकर आकाश ने पूछा। बच्चे, क्या तुमने ध्यान नहीं दिया कि इन मूर्तियों में किसी प्रकार की जादुई शक्ति है जो राक्षसों को शहर पर आक्रमण करने से रोकती है? ये प्राचीन मूर्तियाँ इस क्षेत्र की रक्षा करती हैं, बॉस जिन ने समझाया। वे गश्त करने वाले जादूगरों से अधिक शक्तिशाली हैं। राक्षस तो वर्षों से बाहर घूम रहे हैं। यहाँ तक कि बेस शहरों में भी राक्षसों द्वारा हमला किए जाने का खतरा हमेशा बना रहता है। अमीर लोग शांति से रहना चाहते हैं और उनके पास इसके लिए पैसा है। ये प्राचीन मूर्तियाँ आपकी नहीं हैं, बड़ी बहन रुआन चिल्लाई। बॉस जिन बड़ी बहन रुआन की ओर मुड़े और मज़ाक में मुस्कुराए। तो फिर बताओ मैडम, वे किसके हैं? कृपया मुझे इन मूर्तियों के मालिकों के बारे में बताएँ। क्या यह मिंगवो प्राचीन शहर के लोग हैं? मुझे यहाँ कोई नहीं दिख रहा। वे सभी भाग गए हैं। शहर छोड़ दिया गया है। अब इनका कोई मालिक नहीं है। खोजकर्ता रखवाले आप जानते हैं। बिग सिस्टर रन अवाक रह गई। वह गलत नहीं था। मिंगवो प्राचीन शहर को छोड़ दिया गया। यहाँ एक भी आत्मा नहीं रहती थी। उसके अंदर हर चीज़ बिना मालिक के थी। बॉस जिन ने कहा, मैं इन मूर्तियों पर एक एहसान कर रहा हूँ। उन्हें बर्बाद नहीं होने दे सकते। इसलिए मैं अपने लोगों के साथ अपनी जान जोखिम में डालकर यहाँ आया और इन मूर्तियों को एक नए घर में ले गया। उन्हें एक उद्देश्य मिल जाएगा, मुझे मेरे पैसे मिल जाएँगे। हर कोई खुश होगा। मेरा मतलब है, इन मूर्तियों को देखो। चाहे बारिश हो या धूप, उन्हें बाहर ही छोड़ दिया जाता है। इन्हें कोई साफ़ नहीं करता। उनकी सुध लेने वाला कोई नहीं है। वे दयनीय दिखते हैं। हम यहाँ अच्छा काम कर रहे हैं। आकाश ने शिकारी की प्रशंसा की। ज़रूर उसने चीज़ें चुराई, लेकिन कम से कम उसमें ईमानदारी और खुले तौर पर अपना बचाव करने की शालीनता थी। लेकिन मूर्तियाँ एक हज़ार साल से भी अधिक समय से शहर की रखवाली कर रही हैं। यदि आप उन्हें दूर ले जाते हैं तो भगवान आपकी निंदा करेंगे, बड़ी बहन रुआन ने कहा, जो अब उन्हें किसी तरह रोकने के लिए बेचैन है। आप लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप से हैं, है ना? बॉस जिन ने पूछा। हाँ, बड़ी बहन रुआन ने सिर हिलाया। क्या तुम्हें ईश्वर द्वारा निंदा किए जाने का भी डर नहीं है? बॉस जिन का उपहास किया। बड़ी बहन रुआन के पास शब्द नहीं थे। लाइकेन आफ्टरग्लो द्वीप की अन्य युवा लड़कियाँ भी स्तब्ध दिख रही थीं। उस क्षण उनका खंडन करने के लिए उन्हें कोई शब्द नहीं मिले।
बॉस जिन दिल खोलकर हंसे। वह अपने शिकारियों की ओर मुड़ा और उन्हें जानवर की पीठ से बांसुरी बगुले की मूर्ति को हटाने और पहले थंडरकैट की मूर्ति को लोड करने का निर्देश दिया। आकाश ने बड़ी बहन रुआन की ओर देखा। जाहिरा तौर पर बॉस जिन को लिचेन आफ्टरग्लो द्वीप के बारे में उनसे कहीं अधिक पता था। क्या बॉस जिन का तात्पर्य यह था कि लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के पास एक शक्तिशाली मूर्ति है? आकाश को आश्चर्य हुआ। आकाश को याद आया कि शू जियाओ हुआ ने लगभग गलती से उनके द्वीप के राक्षसों से सुरक्षित होने का कारण बता दिया था। आकाश समझ गया कि युवतियों के इस समूह ने उससे बहुत सी बातें छिपाई हैं। उसे ठगा हुआ महसूस हुआ। उन्होंने यह सुनिश्चित किया था कि वे उनकी निगरानी में मिंगवू प्राचीन शहर में सुरक्षित रूप से पहुंचें। लेकिन उन्होंने ईमानदारी से उसके सवालों पर विचार करने से भी इनकार कर दिया था। सभी युवतियाँ बहुत चिंतित दिख रही थीं। वे बॉस जिन और उनके शिकारियों को मूर्ति ले जाने से नहीं रोक सके। उच्च खेती वाले एकमात्र लोग बिग सिस्टर रुआन और लेनान थे, लेकिन उनकी संख्या अधिक थी। इसके अलावा बॉस जिन की खेती उनसे भी अधिक हो सकती है। श्री आकाश, कृपया हम पर एक एहसान करो, बड़ी बहन रुआन ने उसकी ओर मुड़ते हुए कहा। कृपया उन्हें मूर्तियाँ ले जाने से रोकें। आकाश ने कहा, मुझे डर है कि अब हमारे अनुबंध को रद्द करने का समय आ गया है। वह अब उनके साथ सहयोग नहीं करना चाहता था। दोनों पक्षों ने आपसी समझ पर एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए थे। सौदे में आकाश का पक्ष उनकी रक्षा करना और यह सुनिश्चित करना था कि वे सुरक्षित रूप से मिंगवू प्राचीन शहर तक पहुंचें, जबकि वे उसकी अपनी यात्रा से संबंधित कुछ प्रश्नों का उत्तर देंगे। बड़ी बहन रुआन ने उनसे प्राचीन मूर्तियों के बारे में जानकारी छिपा ली थी। यह स्पष्ट था कि मिंगवू प्राचीन शहर के अन्य हिस्सों में अन्य मूर्तियाँ भी हो सकती हैं, लेकिन उसने उससे झूठ बोला था जब उसने उसे बताया कि शहर में केवल वर्तमान मूर्तियाँ ही थीं। उसने उससे झूठ बोला था। इसके अलावा बॉस जिन गलत नहीं थे। अब यहाँ कोई नहीं रहता था। इसलिए इन मूर्तियों पर किसी का स्वामित्व नहीं था। वह किसी परित्यक्त शहर से चीज़ें लेकर कोई कानून नहीं तोड़ रहा था। आकाश के पास बॉस जिन से भिड़ने का कोई मज़बूत कारण नहीं था। यह इस अनुबंध में नहीं था और उसे इसकी परवाह करने की ज़रूरत नहीं थी। उसका बॉस जिन या उसके शिकारियों से कोई संबंध नहीं था। वे वास्तव में जो करने आए थे, उसे करके किसी को चोट नहीं पहुँचा रहे थे। इसके विपरीत लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की इन युवतियों ने उसे धोखा दिया था। कृपया आप उन सवालों को फिर से उठा सकते हैं और मैं इस बार उनका ईमानदारी से जवाब दूँगी, बड़ी बहन रुआन ने विनती की। इन प्राचीन मूर्तियों को मिंगवू प्राचीन शहर नहीं छोड़ना चाहिए। आकाश ने कहा, अब मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं जिस प्राचीन प्राणी की तलाश कर रहा हूँ, उसे ढूँढने में आप मेरी मदद नहीं करेंगे तो मैं आपकी मदद क्यों करूँ? बॉस जिन ने आकाश के पूछने पर उसे मूर्ति पर पैटर्न का अध्ययन करने की अनुमति दी थी, इसलिए उसे वास्तव में उसे अपमानित करने का मन नहीं हुआ। लेकिन बांसुरी बगुले की मूर्ति पर पैटर्न चित्र से मेल नहीं खाता था। आकाश को एहसास हुआ कि प्राचीन मूर्तियों का उस टोटेम से कोई लेना देना नहीं है, जिसकी वह तलाश कर रहा था। उसका कोई सुराग नहीं मिल सका। और चूँकि ये महिलाएँ जितना बता रही थीं, उससे कहीं अधिक जानती थीं, इसलिए उन्हें यकीन था कि उनके पास इस बारे में कुछ जानकारी थी। आकाश खुद ही सुराग ढूंढ सकता था। उसे लगा कि अब उसे उनके साथ यात्रा करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
बिग सिस्टर रुआन ने कहा, हमारे बुज़ुर्गों ने हमें इन प्राचीन मूर्तियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए यहाँ आने का निर्देश दिया। हमें एक जादुई कागज़ की नाव के माध्यम से उन्हें रिपोर्ट करना होगा। हमारे बुज़ुर्ग यहाँ पहुँचेंगे। मुझे आशा है कि आप बॉस जिन और उसके शिकारियों को रोकने में हमारी मदद कर सकते हैं। हम आपको अधिक भुगतान कर सकते हैं। मुझे पैसे की कमी नहीं है, आकाश ने सीधे कहा। ऐसा कहते हुए उसे अपने आप में बहुत खुशी महसूस हुई। उसने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन ऐसा आएगा जब वह यह बात ईमानदारी से कह सकेगा। आठ तत्वों के खर्च के कारण उसका एक हाथ और एक पैर खराब हो गया। बड़ी बहन रुआन ने अनिच्छा से कहा, हम हम उस प्राचीन प्राणी को ढूँढने में आपकी मदद करेंगे जिसकी आप तलाश कर रहे हैं। मैंने वह पैटर्न देखा है जो आपने मुझे दिखाया था। आकाश ने कहा, तुमने मुझसे झूठ बोला। अनुबंध का खंड स्पष्ट था। जब मैंने तुमसे पूछा था तो तुम्हें यह मुझे बताना चाहिए था। आकाश ने अनुबंध की शर्तों का पालन किया था। उसने यात्रा के दौरान उन्हें जीवित रखा था। अन्यथा, वे सभी यहाँ आते समय मिले राक्षसों से लड़ते हुए मर गए होते। मुझे क्षमा करें। मुझे बहुत खेद है, मिस्टर आकाश, बड़ी बहन रुआन ने गंभीरता से कहा। मैं एक कारण से मायावी हो रहा था। हम अनुबंध के अपने अंत को पूरा करने का वादा करते हैं। इसके अतिरिक्त, हम आपको लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की आध्यात्मिक भूमि से जुड़ी एक और चीज़ के बारे में भी बताने का वादा करते हैं। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की आध्यात्मिक भूमि, आकाश ने पूछा। उन्होंने देखा था कि द्वीप की इन महिला जादूगरों के पास युद्ध के अनुभव की कमी की तुलना में आश्चर्यजनक रूप से उच्च स्तर की साधना थी। उसने इतना अनुमान लगाया था कि उनके द्वीप में कुछ स्वर्गीय आत्माएँ या खजाने हो सकते हैं, जिससे यह संभव हुआ है। मेरी सुपर लेवल खेती के साथ क्या आपको सच में लगता है कि मैं लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की आध्यात्मिक भूमि को परेशान करूँगा? आकाश ने उदासीन होने का नाटक करते हुए कहा। श्री आकाश, तुम्हें अंदाज़ा नहीं है कि हमारी आध्यात्मिक भूमि कितनी अनोखी है। जब तक आप अपनी आत्मा से यह शपथ लेने को तैयार हैं कि आप हमारी आध्यात्मिक भूमि के रहस्यों को लीक नहीं करेंगे, मैं आपको आश्वस्त कर सकता हूँ कि आपके जैसे सुपर लेवल के जादूगर को भी इससे लाभ होगा, बड़ी बहन रुआन ने ईमानदारी से कहा। आकाश ने उन पर विश्वास किया। उनकी खेती इतनी अधिक थी कि इससे उन्हें निश्चित रूप से उनकी आध्यात्मिक भूमि के बारे में आश्चर्य हुआ। आकाश पहले भी कई बार पर्ल इंस्टीट्यूट के थ्री स्टेप टावर और पार्थेनन टेंपल के गॉडली सील माउंटेन का दौरा कर चुका था। इन दोनों जगहों पर सत्ता को सोखने के लिए उसके पास ज़्यादा कुछ नहीं बचा था। उनका लिटिल लोच स्टार सी लेवल तक पहुँच गया था। यदि उसे थ्री स्टेप टावर और ईश्वरीय सील पर्वत जैसा पवित्र स्थान मिल जाए तो उसकी पृथ्वी और अराजकता के तत्व सुपर स्तर को प्राप्त कर लेंगे। जिस आत्मा साधना पवित्र स्थान ने इन युवा महिलाओं की साधना को इतने ऊँचे स्तर तक बढ़ाया, उसमें निश्चित रूप से बहुत अधिक पोषण मूल्य होना चाहिए। आकाश ने उनके प्रस्ताव पर विचार किया। जब आपने बॉस जिन को भगवान की निंदा की चेतावनी दी तो आपका क्या मतलब था? आकाश ने पूछा, मुझे संदेह है कि यह केवल कुछ अंधविश्वासी प्रलाप माना गया था। बिजली तूफान। जब भी कोई इस जगह से किसी प्राचीन मूर्ति को चुराने का प्रयास करता है तो बिजली का तूफान आ जाता है, बड़ी बहन रुआन ने इस बार ईमानदारी से जवाब देते हुए कहा। आपका कहना है कि कुछ दिन पहले आया बिजली तूफान कोई प्राकृतिक आपदा नहीं था। बॉस जिन और उनके शिकारियों से पहले किसी ने इस क्षेत्र से मूर्तियों में से एक को चुरा लिया था, इसीलिए हमें जल्दी से यहां आना पड़ा। थंडरकैट प्रतिमा को नहीं हटाया जाना चाहिए। एक बार जब यह मिंगवू प्राचीन शहर क्षेत्र को छोड़ देगा तो जो बिजली तूफान आएगा वह उस तूफान से दस गुना अधिक विनाशकारी होगा जो हमने कुछ दिन पहले देखा था। किला नष्ट हो सकता है, बड़ी बहन रुआन ने गंभीरता से कहा। आकाश को उस बिजली के तूफान की अच्छी तरह याद थी जिसका उसने सामना किया था। यह किले से बहुत दूर नहीं टकराया था। यदि अगला बिजली तूफान दस गुना अधिक शक्तिशाली होता तो केवल किला ही ऐसा नहीं होता जो नष्ट हो जाता। बिजली का एक शक्तिशाली झटका तटीय क्षेत्र के सभी जीवित प्राणियों को मिटा सकता है। क्या यह सचमुच इतना डरावना है? आकाश ने संदेह से पूछा। हाँ, यह है। हमने पहले भी आपसे बातें छिपाई होंगी, लेकिन बिग सिस्टर रुआन इस बार सच बता रही हैं। परमेश्वर की निंदा वास्तविक है, शुशियाओ हुआ ने उसकी ओर दौड़ते हुए कहा। उसने उसकी ओर दयापूर्वक देखा और उससे उन पर विश्वास करने की विनती की। ठीक है, मैं देखना चाहूंगा कि यह भगवान की निंदा वास्तव में कैसे काम करती है। शायद मुझे उस प्राचीन प्राणी के बारे में कुछ सुराग मिल जाए जिसकी मैं तलाश कर रहा हूं, आकाश ने कहा। शू जियाओ हुआ ने उत्सुकता से कहा, मैंने वह तस्वीर देखी जो आपने बिग सिस्टर रुआन को दिखाई थी। उसने इस बारे में आपसे झूठ नहीं बोला। वह प्राचीन प्राणी यहां मिंगवू प्राचीन शहर में नहीं पाया जा सकता, क्योंकि यह लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप पर है। शू हुआ बड़ी बहन रुआन ने उसे डांटा। आकाश अब बड़ी बहन रुआन पर भरोसा नहीं कर सकता था, लेकिन उसने शू हुआ पर भरोसा किया। उसने कभी झूठ नहीं बोला। बड़ी बहन रुआन वह बुरा आदमी नहीं है। वह रास्ते में हमारी रक्षा करने में बहुत सावधान रहा है, शू हुआ ने कहा। अगर हम पूरे समय सतर्क रहते हैं और उसके साथ एक अजनबी की तरह व्यवहार करते हैं तो हम उसे हमारी मदद करने में अनिच्छुक होने के लिए दोषी नहीं ठहरा सकते। बड़ी बहन रुआन क्षण भर के लिए शब्द खो बैठी। यह निर्धारित करने का कोई निश्चित तरीका नहीं था कि कौन अच्छा था और कौन बुरा था, लेकिन उन्हें अभी उसकी मदद की जरूरत थी। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप में कई रहस्य थे। बदनीयत इरादे वाले लोग भूखे भेड़ियों की तरह उन पर नजरें गड़ाए हुए थे। कोई भी किसी की ईमानदारी की गारंटी नहीं दे सकता। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की संपत्ति और खजाने को देखने के बाद कोई भी भ्रष्ट और लालची हो सकता है। मुझ पर भरोसा करने के लिए धन्यवाद, आकाश ने शू शियाओ हुआ से कहा। लेकिन मैं अब बड़ी बहन रुआन पर भरोसा नहीं कर सकता। इसके बजाय मैं आपके साथ एक सौदा करने को तैयार हूं। पूरी तरह से ईमानदार होने के लिए मुझे आपके द्वीप में दिलचस्पी है। मेरी अराजकता और पृथ्वी के तत्वों ने अपनी अड़चनें पैदा कर ली हैं और मुझे सफलता हासिल करने के लिए एक पवित्र स्थान की आवश्यकता है। अगर आप मेरी मदद करने को तैयार हैं तो मैं आपकी मदद करने को तैयार हूं। उसने चित्र शू शियाओ हुआ को दे दिया। क्या आपने इस प्राचीन प्राणी को पहले देखा है?
सुशियाओ हुआ ने सिर हिलाया। उसने बड़ी बहन रुआन की ओर देखा। बड़ी बहन रुआन ने उसे नहीं रोका। हमारे बुज़ुर्गों ने कुछ दशक पहले कुछ बेवकूफ़ी की थी। उन्होंने प्राचीन मूर्तियों में से एक को मिंगवू प्राचीन शहर से लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप में स्थानांतरित कर दिया। शुजियाओ हुआ ने फिर से बड़ी बहन रुआन की ओर देखा। बड़ी बहन रुआन ने आह भरी। उस समय जो लोग लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप में रहते थे, उन्हें भगवान की निंदा सहनी पड़ी थी। लगातार बिजली तूफानों का एक युग हमारे सामने आ गया। बिजली की आंधियाँ एक महीने से अधिक समय तक चली। बिजली दक्षिण से उत्तर तक और आकाश से समुद्र और भूमि तक चमकी। परिणामस्वरूप शहर, कृषि भूमि, समुद्र और जंगल गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो गए। बहुत से लोग इसलिए मरे क्योंकि परमेश्वर ने हमें दोषी ठहराया था। यही कारण है कि बॉस जिन ने आपसे ऐसा कहा, आकाश ने आखिरकार सब कुछ समझते हुए कहा। बड़ी बहन रुआन ने सिर हिलाया। बॉस जिन को तब इसकी जानकारी नहीं थी। कोई नहीं जानता। ऐसी घटना से हमारे बुज़ुर्ग और पूर्वज शर्मिंदा थे। उन्होंने इसका दोष एक प्राचीन प्राणी पर मढ़ दिया, जिसमें बिजली गिरने की समान क्षमता थी, बिग सिस्टर रुआन ने समझाया। आकाश स्तब्ध रह गया। उसने अनुमान लगाया था कि जीव उनके द्वीप पर हो सकता है, लेकिन यह मुझे विश्वास है कि यह वही प्राणी है जिसकी आप तलाश में आए थे, बड़ी बहन रुआन ने कहा। हमारे पूर्वज जानते थे कि उन्होंने पाप किया है। वे अपराध बोध से ग्रस्त थे और लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप में रहने के लिए शर्मिंदा थे। वे संसार से एकांत में रहते थे। उन्होंने अपने पाप का प्रायश्चित करने के लिए मिंगवू प्राचीन शहर में प्राचीन मूर्तियों की रक्षा करने की कसम खाई। बड़ी बहन रुआन ने अपना सिर नीचे कर लिया। उसे अभी भी अपराध बोध और पछतावे का वह भाव याद है जो उसकी दादी ने अपने जीवन के अंत में भी महसूस किया था। जनजाति ने सच्चाई का सामना करने से इनकार कर दिया था और दोष लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप में रहने वाले कुलदेवता पर मर दिया था। बिजली गिरने से बहुत ज़्यादा मौतें हुई थीं। उन्होंने प्राचीन बिजली के प्राणी को घेर लिया था और उस पर क्रूरता से हमला किया था। तुम्हारे पूर्वजों ने एक कुलदेवता को मार डाला है, आकाश सदमे में रो पड़ा। शुजियाओ हुआ और बड़ी बहन रुआन दोनों ने अपना सिर नीचे कर लिया और चुप रहीं। समूह की सभी युवतियों को उनके चेहरे पर आश्चर्य और सदमे के भाव के कारण इसके बारे में पता नहीं था। यदि बिग सिस्टर रुआन की दादी अपनी मृत्यु से पहले पैतृक हॉल में ज़ोर ज़ोर से चिल्ला नहीं रही होती तो बिग सिस्टर रुआन और शुशियाओ हुआ को भी इसके बारे में कभी पता नहीं चलता। कुछ लोग कहते हैं कि यह अभी भी जीवित है, शुशियाओ हुआ ने फुसफुसाते हुए कहा। क्या आप इसे ढूंढ सकते हैं? आकाश ने पूछा। हमारे बुज़ुर्ग इसे ढूँढने में सक्षम हो सकते हैं। इन सबका एक कारण है। मेरा तुम्हें धोखा देने का कोई इरादा नहीं था। बड़ी बहन रुआन ने कहा। आकाश ने आह भरी। ठीक है। मैं आपकी मदद करूँगा। मैं बॉस जिन और उनके आदमियों को रोकूँगा। लेकिन तुम्हें मुझे अपने द्वीप पर ले जाने का वादा करना होगा। बड़ी बहन रुआन ने सिर हिलाया। आकाश समझ गया कि किसी अजनबी से ऐसे हिंसक अतीत के बारे में बताना बहुत मुश्किल रहा होगा। यदि वह कुलदेवता यहाँ तक कि उसका केवल एक शव भी ढूंढ पाता तो भी यह सब उसके लिए एक सार्थक यात्रा होती। जंगल के बगल वाले रास्ते पर थंडरकैट की मूर्ति पहले से ही विशाल, सुनहरे विशाल जानवर जैसे जानवर की पीठ पर लादी गई थी। बॉस जिन और उनके आदमी उनसे लगभग चार या पांच सौ मीटर आगे थे। लेकिन सुनहरे विशाल जैसा जानवर अपनी सीमा तक पहुँच गया था। चार पांच सौ मीटर की दूरी चलने के बाद वह किसी दुर्घटनाग्रस्त पहाड़ की पूरी ताकत के साथ ज़मीन पर आ गिरा।
बॉस जिन थंडरकैट की मूर्ति बहुत भारी है। यह अब मूर्ति नहीं ले जा सकता, शिकारियों में से एक ने कहा। यह होना चाहिए। क्या आप जानते हैं कि मूर्ति की कीमत कितनी है? इस शहर का रास्ता ढूँढने में हमें बहुत प्रयास और ऊर्जा लगी है। हमारे बहुत से लोग मारे गए। हम अब हार नहीं मान सकते और खाली हाथ नहीं लौट सकते, बॉस जिन ने गुस्से में कहा। बॉस जिन ने एक लंबा ज्वलंत चाबुक निकाला और सुनहरे विशाल जानवर के सिर पर वार किया। यह दर्द से चिल्ला रहा था, उठने के लिए संघर्ष कर रहा था। वह मुश्किल से खड़ा हो पाया था कि वह फिर से ज़मीन पर गिर गया। वह इतनी ज़ोर से गिरा कि उसके घुटने टूट गए और खून बहने लगा। सुनहरे विशाल जानवर के लिए मूर्ति को ले जाना असंभव था। बेकार कचरा। एक शक्तिशाली जानवर को कौन बुला सकता है? बॉस जिन अपने आदमियों पर चिल्लाया। मैं उसे सम्मान राशि का दसवां हिस्सा इनाम दूँगा। मुझे कोशिश करने दो, आकाश मुस्कुराया और उनके पास चला गया। क्या आप एक सम्मनिंग एलिमेंट जादूगर हैं? बॉस जिन ने आकाश की ओर अपनी एक भौं उठाई। हाँ। आकाश ने कहा, मैंने सुपर लेवल हासिल कर लिया है। महान। उन महिलाओं के लिए काम करने का कोई मतलब नहीं है। आओ और मेरे लिए काम करो। मैं यह सुनिश्चित कर सकता हूँ कि आपको पूरे वर्ष महिलाओं का अपना हिस्सा मिलता रहे, बॉस जिन ने हँसी से गरजते हुए कहा। सुपर लेवल पर आगे बढ़ने के बाद से यह थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर का उपयोग करने का मेरा पहला मौका है। मुझे यकीन नहीं है कि किस तरह का जानवर सामने आ सकता है, आकाश ने कंधे उचकाते हुए कहा। Thousand tribe elf tower super level में प्राचीन जादुई पोर्टलों में से एक था। एक सुपर लेवल सममनिंग एलिमेंट जादूगर thousand tribe elf tower, one dragon valley और mound of the dead beast में से किसी एक को बुला सकता है। बाज़ार में बहुत से सम्मन पात्र बिकते थे। इन जहाजों में जादुई माध्यम शक्ति होती थी और इनका उपयोग विशेष आह्वान करने वाले प्राचीन जादू पोर्टल खोलने के लिए किया जा सकता था, जो प्राचीन जादू पोर्टल से किसी भी शासक स्तर के जानवरों को बुलाने में मदद करता था। भले ही जीव हज़ार जनजाति elf tower, one dragon valley या मृत जानवर के टीले से थे, वे सभी शासक स्तर के थे। वे स्वभाव में ओल्ड वुल्फ से भिन्न होंगे, जो एक विनम्र पृष्ठभूमि से आए थे और जिन्होंने बहुत सारी कठिनाइयों का अनुभव किया था। आकाश ने थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर खोलने पर ध्यान केंद्रित किया। शासक स्तर के जानवर को अपने लिए लड़ने के लिए बुलाने का निर्णय लेने से पहले उसने थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर के साथ आध्यात्मिक संबंध स्थापित किया। बच्चे, मुझे चिढ़ाना बंद करो। मैंने पहले भी कई शक्तिशाली जादूगर देखे हैं। आप किसी सहायक साधन पर निर्भर हुए बिना एक प्राचीन जादुई पोर्टल कैसे खोल सकते हैं? बॉस जिनके होंठ हिल गए। आकाश ने कहा, अगर आप कभी कोशिश नहीं करेंगे तो आपको कभी पता नहीं चलेगा। ठीक है, बॉस जिन ने वास्तव में उसे गंभीरता से न लेते हुए कहा। उस कोने में जाओ और जितना संभव हो उतना प्रयास करो, उसने अपने दूसरे शिकारी की ओर देखा। हे, क्या आप वहाँ है? आप कैओस एलिमेंटल जादूगर हैं, है ना? क्या आप उस शापित मूर्ति को हल्का बनाने का कोई तरीका खोजेंगे? बॉस जिन ने एक और आदमी की ओर रुख किया। अरु तुम, आप एक पादप तत्व जादूगर हैं, है ना? लटकाने के लिए कुछ लताओं का उपयोग करें। जब बॉस जिन ने अपने आदमियों को निर्देश दिया, आकाश किनारे चला गया और प्रयोग करना शुरू कर दिया। Super level summoning element star palace जटिल नहीं था।
सबसे जटिल हिस्सा सम्मन करने वाले जानवर विमान के माध्यम से प्राचीन जादू पोर्टल को खोलने के लिए अपनी आध्यात्मिक शक्ति का उपयोग करना था। सौभाग्य से आकाश के पास एक काला ड्रैगन हॉर्न हेलमेट था जिसने आध्यात्मिक क्षेत्र में उसकी ड्रैगन इंद्रियों को कई गुना बढ़ा दिया। अन्यथा, अनुभव के बिना सात लोगों के माध्यम से प्राचीन जादू पोर्टल को खोलना एक मूर्खतापूर्ण काम होगा। प्राचीन जादू पोर्टल, हज़ार जनजाति एल्फ टॉवर। आकाश ने इस प्रक्रिया में अपना मधुर समय बिताया। स्टार पैलेस अपने आप में एक बेहद जटिल कास्टिंग प्रक्रिया थी। यदि ऐसा नहीं होता कि वह एक सुपर लेवल का जादूगर था और उसने कई सुपर लेवल के गहन तत्वों में महारत हासिल कर ली थी तो सामान्य मानसिक क्षमता के माध्यम से 2401 स्टार पुत्रों को सटीक रूप से व्यक्त करना उसके लिए बेहद मुश्किल होता। स्टार पुत्र को नियंत्रित करने की प्रक्रिया स्वयं डोमिनोज की व्यवस्था करने जैसी थी, जिसके लिए बेहद शक्तिशाली मानसिक शक्ति और दीर्घकालिक अनुभव की आवश्यकता थी। स्टार पैलेस को व्यक्त करने, ट्रेस करने, फ्रेम करने और निर्माण करने के तरीके हर बार एक जैसे नहीं होते थे। हालाँकि एक बार जब व्यक्ति ने अपनी मानसिक स्थिति मज़बूत कर ली तो विभिन्न तत्वों से स्टार पैलेस बनाते समय वह इतना असहाय नहीं होगा। सुपर लेवल पर आगे बढ़ते समय पहला तत्व स्टार पैलेस बनाना सबसे कठिन था। कौशल अभ्यास के साथ आता है। जानवर विमान को बुलाने वाली आत्मा जल्द ही आकाश के सामने प्रकट हुई। हरे भरे पहाड़ खुल गए। उसके सामने परत दर परत। पहाड़ आदिम प्राचीन जंगल के विशाल विस्तार में खड़े थे। वे बिखरे हुए नहीं थे, बल्कि एक साथ एकत्रित थे। सबसे बाहरी परत हरे पहाड़ों से घिरी हुई थी। पहाड़ों ने आपस में जुड़कर एक घेरा बना लिया जो घने जंगल के मैदान में खड़ा था। हरी पर्वत श्रृंखला के घेरे के भीतर बैंगनी हरे पहाड़ थे, जो सबसे बाहरी परत के पहाड़ों से ऊँचे थे। ये पर्वत एक बार फिर एक वलय में जुड़ गए। भीतरी घेरे के भीतर हरे पहाड़ों का एक और समूह उनके सामने की परत से भी ऊँचा खड़ा था। बैंगनी पहाड़ ऊँचे थे और बादलों से ऊपर उठे हुए थे। हरे पहाड़ों और बैंगनी हरी पर्वत श्रृंखलाओं की सबसे बाहरी परत की तुलना में बैंगनी विशाल पहाड़ एक हज़ार मीटर ऊँचे थे। बैंगनी विशाल पर्वत के शीर्ष पर एक काला बैंगनी ईश्वरीय पर्वत था। ईश्वरीय पर्वत, इसमें कई ऊँची चोटियाँ शामिल थीं। चट्टानों की चोटियों ने आकाश के दृश्य को अवरुद्ध कर दिया। अनेक दुर्जेय जीव चोटियों पर मंडराते थे। थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर हज़ारों पर्वत चोटियों से बना था जो एक साथ जुड़कर एक मनमोहक दृश्य बनाते थे। यह राजसी और भव्य दृश्य मानव जगत में पाई जाने वाली किसी भी चीज़ से अतुलनीय था। जब आकाश ने थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर का पोर्टल खोला तो उसने अपने ड्रैगन सेंस की मदद से काले बैंगनी ईश्वरीय पर्वत की चट्टान पर एक नाचता हुआ छोटा बिंदु देखा। वह छोटा सा बिंदु एक शासक स्तर का प्राणी था। हज़ारों मीटर ऊँची लताएँ चट्टान पर झुकी हुई थीं। तेज हवा में लताएँ लहराने लगीं। जब बादल छंट गए तो क्रिस्टल पंखों वाली कुछ कल्पित बौने पवित्र रोशनी में चमक उठी। वे अविश्वसनीय गति से उड़े। आकाश की आँखों से उछलती रोशनी फीकी पड़ गई। आकाश ने सोचा, मुझे थंडरकैट की मूर्ति को हटाने के लिए एक मज़बूत शरीर वाले जानवर की तलाश करनी होगी। अचानक चट्टान पर दो लोगों की आँखें खुली। ऐसा लगा कि उसने आकाश को नोटिस कर लिया और पहचान लिया कि वह किसी दूसरी दुनिया से आया है।
इसने अपनी दृष्टि उस पर टिका दी। आकाश अचंभित रह गया। उसने ध्यान से देखा तो चट्टान के रंग की त्वचा वाला एक शक्तिशाली चट्टान दानव राजा था जो पीछे मुड़कर उसकी ओर देख रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई नंगे हाथ चट्टान पर चढ़ने वाला चरम खिलाड़ी थाउजेंड ट्राइब एल्फ टॉवर की ओर ऊंची चढ़ाई कर रहा हो। यह चट्टान का राजा है, चट्टान की योगिनी। उत्तम आकाश ने सोचा, यह आप है। जाओ एल्फ बॉल, उसने कहा। बम बम बम। जमीन जोर से हिल गई। एक शक्तिशाली शक्ति के कारण घना जंगल ढह रहा था। शाखाएं, पत्तियां और जड़ें हवा में उड़ गईं। हल्की बैंगनी अयस्क चमक वाला एक काला राजसी प्राणी मिट्टी को फाड़ देता है। ताकतवर चट्टान दानव राजा ने धीरे धीरे खुद को दरारों से बाहर निकाला। अपने चट्टान शिला जैसे सिर के साथ वह मनुष्यों की ओर देखता था। अरे बाप रे, शिकारियों में से एक चिल्लाया। वह जंगल में भाग गया। अन्य लोग भी उतने ही स्तब्ध थे। माइटी क्लिफ डेमन किंग को घूरते हुए बॉस जिन दंग रह गए। हालांकि उन्होंने दूसरों की तुलना में खुद को बेहतर ढंग से संभाले रखा। उन्होंने माइटी क्लिफ डेमन किंग के लुप्त होते सफेद चांदनी स्टार पैलेस पैटर्न को देखा। बच्चा वह आकाश की ओर मुड़ा। तुमसे कभी उम्मीद नहीं थी कि तुम इतने विशेषज्ञ होगे। यह मेरा पहली बार है, आकाश ने विनम्रतापूर्वक कहा। मैं अभी भी इसका आदी नहीं हूं, वे मुस्कुरा उठे। बॉस जिन ने पेशकश की, मैं आपको थंडरकैट प्रतिमा ले जाने के लिए मानदेय का दो दसवां हिस्सा दूंगा। ताकतवर चट्टान दानव राजा सुनहरे विशाल जैसे जानवर की तुलना में पूरी तरह से अलग स्तर पर था। बॉस जिन को पता था कि आकाश ने एक शासक स्तर के जानवर को बुलाया था। वह जानवर एक उच्च श्रेणी के रक्तवंशीय मौलिक योगिनी प्राणी का था। आकाश ने थंडरकैट की मूर्ति की ओर इशारा किया। ताकतवर चट्टान दानव राजा ने बिना किसी हिचकिचाहट के आज्ञा का पालन किया। वह मूर्ति के पास गया और उसे एक हाथ से उठा लिया। माइट क्लिफ दानव राजा ने थंडरकैट प्रतिमा के वजन को कम करके आका था। मूर्ति एक तरफ टाइल लगी हुई है। राक्षस ने अपने अन्य विशाल चट्टानी हाथ उठाए और मूर्ति को पकड़ लिया। बॉस जिन संतुष्टि से मुस्कुराए। माइटी क्लिफ डेमन किंग ने थंडरकैट की मूर्ति को अपने कंधे पर रखा और वॉकवे की दिशा में चला गया। इसने थंडरकैट की मूर्ति को एक खंभे की तरह ढोया। भले ही यह छोटा लग रहा था, ताकतवर चट्टान दानव राजा के लिए भी यह थोड़ा भारी लग रहा था। जब ताकतवर चट्टान दानव राजा उस रास्ते से वापस चला गया जिस रास्ते से शिकारी आए थे, तो बॉस जिन के चेहरे पर मुस्कान गायब हो गई। उसका चेहरा काला पड़ गया। वह गुस्से में लग रहा था। थंडरकैट की मूर्ति को छोटे से जंगल से पूरे रास्ते तक ले जाने में बहुत मेहनत और दिन का बेहतर समय लगा था। वे शहर के प्रवेश द्वार के करीब थे, लेकिन ताकतवर चट्टान दानव राजा केवल कुछ ही कदम चला था और उसने मूर्ति को वहीं रख दिया जहां वह पहले थी। बच्चे, इसका क्या मतलब है? बॉस जिन गरजे। कुछ नहीं। किसी ने मुझे मूर्ति को उसके मूल स्थान पर वापस ले जाने के लिए अधिक वेतन की पेशकश की, आकाश ने स्पष्ट रूप से कहा। बॉस जिन ने खुद को शांत रखने की कोशिश करते हुए कहा, ओह, अगर मुझे बेहतर पता नहीं होता तो मैंने सोचा होता कि तुम्हारे पास मेरे साथ लेने के लिए कुछ गोमांस है। तो बस नियोक्ता का परिवर्तन क्या यही है?
हाँ। यदि आप प्रतिमा को वापस पाने के लिए शक्तिशाली चट्टान दानव राजा से लड़ने के लिए पर्याप्त आश्वस्त महसूस करते हैं तो मेरे मेहमान बने, आकाश ने कहा। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप इसे नहीं ले सकते तो आप अपने रास्ते पर आगे बढ़ सकते हैं और मूर्ति की भरपाई के लिए कोई अन्य खजाना ढूंढ सकते हैं। शिकारी समूह ने बॉस जिन पर नजर डाली। वे पीछे हटना नहीं चाहते थे, लेकिन दुश्मन बहुत ताकतवर था। बॉस, यह बच्चा हमें मूर्ख बनाने की कोशिश कर रहा है। आइए अब और समय बर्बाद न करें और उस पर हमला करें। लाल बालों वाले एक भूरे आदमी ने कहा। हम ऐसा नहीं है कि हमने पहले कभी किसी शासक स्तर के जानवर का वध नहीं किया है। दूसरे शिकारी ने कहा। बॉस जिन ने हाथ उठाकर उन्हें चुप रहने का इशारा किया। लापरवाही से स्थिति में मदद नहीं मिलेगी। हम बांसुरी बगुले की मूर्ति ले जाना चाहते हैं जो हमें पहले मिली थी। बच्चे, क्या तुम्हें इसके बारे में कोई शिकायत है? बॉस जिन से पूछा। आकाश मुस्कुराया, वास्तव में आपके पास कोई भी प्राचीन मूर्ति नहीं हो सकती। बच्चे, तुम क्या सोचते हो कि तुम कौन हो? दूसरे शिकारी ने कहा। बस रुको और बॉस जिन ने उसे रोका। मुझे आश्चर्य है कि उन महिलाओं ने आपको क्या पेशकश की है। इस बारे में कैसा है? मैं मानधन का पचास प्रतिशत तुम्हारे साथ बांट दूंगा। यह बहुत ही लाभदायक योग है। यह निश्चित रूप से आपको जो पेशकश की गई है उससे अधिक है। आकाश ने कोई जवाब नहीं दिया। शक्तिशाली चट्टान दानव राजा जंगल से गड़गड़ाता हुआ लौटा और भव्य आभा के साथ एक विशाल पर्वत की तरह आकाश के किनारे खड़ा हो गया। शिकारी दल कुछ कदम पीछे हट गया। आकाश ने देखा कि बॉस जिन और कुछ शिकारी माइट क्लिफ दानव राजा से भयभीत नहीं थे। वे स्वयं सुपर लेवल के जादूगर होंगे। तथ्य यह है कि वे सुरक्षित रूप से मिंगवू प्राचीन शहर तक पहुंच गए थे, जिससे साबित हुआ कि वे राक्षसों से लड़ने में काफी सक्षम थे। बॉस जिन ने सिर हिलाया। चलो चलें, उसने अपने शिकारियों से कहा। लेकिन क्यों बॉस? अगर हम सब मिलकर काम करें तो मुझे यकीन है कि हम उस जानवर से मुकाबला कर सकते हैं। यह हम सभी को एक साथ नहीं रोक पाएगा। लाल बालों वाले शौकीन आदमी ने कहा। मैंने कहा चलो चलें, बॉस जिन ने कहा। हम शहर का सर्वेक्षण करेंगे और देखेंगे कि हमें और कौन से खजाने मिल सकते हैं। बाकी लोग बॉस जिन की बातों के खिलाफ नहीं गए। वे मूर्तियां छोड़ने को लेकर अनिच्छुक दिखे। वे बहुत करीब थे। आकाश वहीं खड़ा रहा और उनके जाते समय मुस्कुराया। बॉस जिन वापस आकाश की ओर मुड़े और मुस्कुराए। बच्चे, लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की वे महिलाएं उतनी सरल और हानिरहित नहीं हैं जितनी वे दिखती हैं। यदि वे आपको इसके लिए अच्छा भुगतान कर रहे हैं तो मुझे इसके बारे में कोई शिकायत नहीं है। लेकिन अगर उन्होंने कुछ और वादा किया है तो बहुत सावधान रहें। उन पर भरोसा मत करो, बॉस जिन ने तैलीय मुस्कान के साथ कहा। चेतावनी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आकाश मधुरता से मुस्कुराया। बॉस जिन और उनके बाकी आदमी समुद्र के पानी में आधे भीगे हुए निराश होकर जंगल के दूसरी ओर चले गए। वे आकाश के हस्तक्षेप से नाराज थे, लेकिन उनका मिंगवू प्राचीन शहर छोड़ने का अभी कोई इरादा नहीं था। बॉस जिन, हम बिना लड़ाई किए क्यों चले गए? लाल बालों वाले शौकीन आदमी ने पूछा। बच्चा संभवतः हम सभी से अकेले नहीं लड़ सकता, बॉस जिन ने व्यंग्य किया। इतनी जल्दी क्या है?
मैं वर्षों से इस कार्य क्षेत्र में हूँ। अभी तक किसी ने मेरा माल लूटने की हिम्मत नहीं की है। बॉस जिन, क्या इसका मतलब यह है कि आपके मन में कोई योजना है? शिकारियों में से एक ने पूछा। क्या ताकतवर चट्टान दानव राजा के गायब हो जाने पर आप बच्चे को मारने जा रहे हैं? तुम सब मूर्ख हो। यदि आप अकेले इस व्यवसाय में होते तो अब तक आप कई बार मर चुके होते, बॉस जिन ने कहा। अगर उस बच्चे के पास केवल ताकतवर चट्टान दानव राजा होता तो मैं उसे वहीं मार देता। क्या आपको लगता है कि उसके पास अन्य कौशल हैं? एक शिकारी ने पूछा। एक समनिंग एलिमेंट जादूगर की, जो अभी अभी सुपर लेवल पर पहुँचा है, एक प्राचीन जादू पोर्टल को सफलतापूर्वक खोलने की संभावना हज़ारों में से एक है। वह अपने पहले ही प्रयास में सफल हो गए। इसका मतलब यह है कि वह अकेले सम्मनिंग तत्व में पढ़ाई नहीं कर रहा है। उनके पास आध्यात्मिक क्षेत्र का अपेक्षाकृत उच्च स्तर है, बॉस जिन ने कहा, उनका स्वर गंभीर है। बाकी लोग बॉस जिन के निहितार्थ को समझ गए। क्या हम ऐसे ही चले जाएँगे? लाल बालों वाले शौकीन आदमी ने पूछा। वह बच्चा मज़बूत है। हम बॉस है और उसके समूह का इंतज़ार करेंगे। एक बार जब वे यहाँ आ जाएँगे तो हम उससे छुटकारा पाने के सौ तरीके सोचेंगे। बॉस जिन ने कहा। आकाश थोड़ा निराश हुआ। उसे लड़ाई की उम्मीद थी। वास्तव में एक लड़ाई से उसे ताकतवर चट्टान दानव राजा की क्षमता को समझने और उसका उपयोग करने का अवसर मिलता। किसने सोचा होगा कि बॉस जिन इतने आत्मसचेत होंगे? आकाश जानता था कि उसने खुद को बेनकाब कर दिया है। वह आमतौर पर बहुत कम प्रोफ़ाइल रखते थे, लेकिन उन्होंने अपनी बातों से कुछ खुलासा किया था। उन्होंने एक साधारण सुपर लेवल युवा जादूगर की तरह काम किया, लेकिन उन्होंने तब भी एक प्रभावशाली आभा प्रदर्शित की और बॉस जिन ने संकेत समझ लिया था। आकाश जानता था कि यह हमेशा काम नहीं करेगा। जब भी उसका सामना हर बार बॉस जिन जैसे किसी व्यक्ति से होता तो वह भागने का विकल्प नहीं चुन सकता था। लेकिन कभी कभी आकाश के पास कोई विकल्प नहीं होता था। वह एक अमीर आदमी की तरह था जिसने एक आम लड़की से प्रेमालाप करते समय एक आम आदमी की तरह व्यवहार करना चुना ताकि उसकी दौलत उनके सच्चे प्यार के बीच न आ जाए। वह उसे बताता था कि उसके पास शहर में केवल 140 वर्ग फुट का घर है। अंत में वह किसी भी सामान्य गरीब आदमी की तरह दिखेगा। एक सुपर लेवल सममनिंग एलिमेंट जादूगर के रूप में आकाश ने ताकतवर चट्टान दानव राजा को बुलाया था, लेकिन उसे अभी तक अपनी सबसे मज़बूत क्षमता का प्रदर्शन करना था। लेकिन अपनी वर्तमान शक्ति से लोगों को डराना अभी भी एक बोनस था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम इतने शक्तिशाली होगे। आप शासक स्तर के जानवरों को भी बुला सकते हैं। क्या सभी सात सितारा शिकारी स्वामी इतने मज़बूत हैं? शूजिया हुआ ने विस्मय से ताकतवर चट्टान दानव राजा को देखा। वह इसके साथ खेलने के लिए उत्सुक दिखी। सभी नहीं, मैं उनमें से सबसे मज़बूत हूँ, आकाश ने कहा। वह उस पल तरोताजा और खुश महसूस कर रहा था, इसलिए उसने ये शब्द बोल दिए। उन्होंने अभी तक मिंगवू प्राचीन शहर नहीं छोड़ा है। शायद उनकी कुछ और योजनाएँ हों। हमें अभी भी बहुत सावधान रहना होगा, बड़ी बहन रुआन ने चिंता में कहा। तुम्हारे बड़ों को आने में कितना समय लगेगा? आकाश ने पूछा। वे पहले से ही अपने रास्ते पर हैं।
वे बहुत जल्द यहाँ आएँगे। आकाश थंडरकैट की मूर्ति के पास बैठ गया और आराम करने लगा। कुछ देर बाद उसे बहुत बोरियत महसूस होने लगी। उन्होंने फ्यूजन जादू आजमाने का फैसला किया। फ्यूजन जादू ने विभिन्न जादू को एक साथ मिलाने में सक्षम बनाया। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या वह अन्य तत्वों को सम्मानिंग तत्व के साथ जोड़ सकता है। समोनिंग तत्व के साथ जुड़ने के लिए कौन सा तत्व सबसे अच्छा है? आकाश ने अनुमान लगाया। यदि सम्मन तत्व को अग्नि तत्व के साथ मिला दिया जाए तो क्या सम्मन करने वाला प्राणी दिशात्मक होगा? क्या वह थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर से किसी प्राचीन ज्वलंत योगिनी को बुला सकता है? यदि इसके बजाय उसने इसे बिजली तत्व के साथ जोड़ दिया तो क्या वह बिजली की शक्ति वाले एक शक्तिशाली प्राणी को बुलाने में सक्षम होगा? थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर ने यादृच्छिकता को अपनाया। जानवरों को बुलाने में असफल होने की संभावना हमेशा बनी रहती थी। सबसे अधिक ताकत वाले जानवर थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर के शीर्ष पर बने रहे, जबकि माइटी क्लिफ डेमन किंग को उनमें से सबसे कम ताकत वाला प्राणी माना जाता था। जानवर टावर पर जितने ऊँचे थे, उन्हें बुलाना उतना ही मुश्किल था। आकाश अपने सम्मन तत्व में विशेष शक्तिशाली नहीं था। उच्च स्तर की आध्यात्मिक शक्ति किसी जानवर को बुलाने में आकाश की सफलता दर को बढ़ा सकती है। यदि वह प्राचीन जादू पोर्टल से एक मज़बूत प्राचीन जानवर को बुलाना चाहता है तो उसे अपने सुपर लेवल समनिंग तत्व को अपग्रेड करना जारी रखना होगा। उनकी साधना का स्तर किसी भी प्रकार के जानवरों को बुलाने में निर्णायक कारक था। उसे आश्चर्य हुआ। यदि वह आग को बिजली के तत्वों के साथ मिला दे तो क्या होगा? उनके पास कई सवाल थे। यदि वह फ्यूज हो गया तो क्या समन करने वाला निर्णय समन तत्व के आधार पर बेतरतीब ढंग से प्राचीन जानवर का चयन करेगा? या क्या यह बिजली या अग्नि तत्व वाले जानवरों को बुलाएगा? या क्या जानवर दोनों तत्वों का एक संयोजन होगा? आकाश ने इसे आजमाने का फैसला किया। वह नीचे झुक गया। उन्होंने अपने फ्यूजन दस्ताने पहने और अपने बाएँ हाथ से बिजली तत्व का उपयोग करना शुरू कर दिया, जबकि उन्होंने अपने दूसरे हाथ का उपयोग एक आयामी प्राचीन जादू पोर्टल खोलने के लिए किया। आकाश थोड़ा उत्साहित था। किसी ने भी फ्यूजन जादू में महारत हासिल नहीं की थी, इसलिए ऐसा कोई नहीं था जिसकी वह प्रशंसा कर सके। यदि वह सफल हुआ तो इसका मतलब यह होगा कि वह वान ड्रैगन वैली या मृत जानवर के टीले से एक सुपर लेवल सम्मनिंग तत्व नौसिखिया जादूगर के रूप में मज़बूत और अद्वितीय प्राचीन जानवरों को बुला सकता है। केले के बाग के अंदर कई नीले कपड़े पहने लोग गोल्डन सी हंटर ग्रुप के पास पहुँचे। वे गंभीर दिख रहे थे, लेकिन उनकी निगाहें बहुत तेज थीं। भाई, वह बच्चा है। वह एक सम्मन तत्व जादूगर है। उन्होंने एक प्राचीन रॉक योगिनी, माइटी क्लिफ डेमन किंग को बुलाया। बॉस जिन ने केले के पत्तों को एक तरफ़ धकेलते हुए कहा और आकाश की ओर इशारा किया, जो ज़मीन पर बैठा था। युवक की इतनी अहंकारपूर्ण हरकत करने की हिम्मत कैसे हुई? हाय होदाओ ने कहा। अधिकांश शिकारी समूह जो फुजियान क्षेत्र में सक्रिय थे, गोल्डन सी हंटर समूह के बारे में जानते थे। बॉस जिन अपनी गुप्त साजिशों और चालों के लिए विशेष रूप से कुख्यात था। इस बीच हाई होदाओ एक ऐसे व्यक्ति थे जो क्रूर बल से मुद्दों को हल करने में विश्वास करते थे।
वह अपनी निर्ममता के लिए जाना जाता था। हाई होदाओ के साथ कुछ लोग थे। वे ताकत में बॉस जिन से कमतर नहीं थे। वह निश्चित रूप से लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाओं पर मोहित हो गया होगा। वह अचानक अहंकारी हो गया, बॉस जिन ने खर्राटा लिया। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाएँ हाई होदाओ ने भौहें चढ़ा लीं। उनके बारे में चिंता मत करो। ऐसा लगता है कि वे सिर्फ़ अपने प्रशिक्षण के लिए यहाँ आए थे। हमने उनके बुज़ुर्गों को यहाँ नहीं देखा है, बॉस जिन ने कहा। भले ही वे यहाँ हैं, हमारे पास उनसे डरने का कोई कारण नहीं है। चल डर और उस बच्चे को नीचे उतारो। हाई होदाओ ने नेतृत्व किया। नीले वस्त्रधारी शिकारी शांत थे। इसके विपरीत बॉस जिन के आदमी बहुत बातूनी थे। उनमें से कुछ ने लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाओं के खिलाफ अनुचित टिप्पणियाँ की और हंसे। बच्चे, हम फिर मिलेंगे। बॉस जिन ने द्वेषपूर्ण दृष्टि से आकाश की ओर देखा। हालाँकि इससे पहले कि बॉस जिन अपनी बात पूरी कर पाते, उन्होंने आकाश के ठीक पीछे बिजली से बना एक क्रूर प्राणी देखा। हिंसक बिजली तत्व वाला प्राणी ताकतवर चट्टान दानव राजा जितना बड़ा था। लेकिन वह औसत इंसान से केवल आधा मीटर लंबा था। इसके सिर पर लगातार बैंगनी बिजली का मुकुट चमकता रहता था। उसके बिजली जैसे चेहरे से भावशून्य आँखें झलक रही थीं। वह कंधे से लेकर टखने तक एक लबादे से लिपटा हुआ था। ऐसा लग रहा था मानो कोई यूरोपीय पोप सीधा खड़ा हो। यह आर रायजू है। थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर एक प्राचीन टॉवर था जो स्वर्ग की तिजोरी के उच्चतम बिंदु तक ऊँचा था। स्वर्ग की तिजोरी के उच्चतम बिंदु की हवा बेहद अशांत थी और स्वर्ग की तिजोरी की बिजली सबसे अधिक अशांत थी। रायजू स्वर्ग की तिजोरी के उच्चतम बिंदु पर बनाया गया एक प्राचीन तत्व था। इसकी बिजली ने एक निषिद्ध चेतावनी के रूप में कार्य किया, जिसने उन प्राणियों को मार डाला जिन्हें थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर में शामिल होने का कोई अधिकार नहीं था। इसकी बिजली चट्टान पर भटक रहे किसी प्राणी पर गिरी और घातक प्रहार से वह प्राणी मर गया। हाई होदाओ भी एक सम्मनिंग तत्व जादूगर था। उन्हें इस बात की कुछ समझ थी कि प्राचीन जादू पोर्टल कैसे काम करता है। पोप जैसा रायजू उस युवक के पास खड़ा था, जो अधिकांश पूर्वज स्तर के प्राणियों से भी अधिक डराने वाली आभा दे रहा था। बॉस जिन, आप फिर यहाँ क्यों हैं? क्या आप अब भी उस बात से नाराज़ हैं जो तब हुआ था? आकाश ने मीठी मुस्कान के साथ पूछा। वह प्राचीन जादुई पोर्टल खोलने पर इतना केंद्रित था कि वह बॉस जिन और उसके लोगों के आगमन से चूक गया था। इस बार बॉस जिन के पास शिकारियों का एक बड़ा समूह नहीं था। इसके बजाय उसके पास बहुत उच्च स्तर की साधना वाले कम लोग थे। बॉस जिन के पास शब्द नहीं थे। उसने हाई होदाओ पर नज़र डाली। इससे पहले हाई होदाओ ने बिना किसी दया के आकाश का सामना करने का इरादा किया था। लेकिन यह देखने के बाद उनके रुख में अचानक बदलाव आ गया। इतनी छोटी सी बात पर हम आप पर क्यों नाराज़ होंगे? उसने दीप्तिमान मुस्कान के साथ कहा, मैंने भाई जिनसे सुना है कि आप एक उत्कृष्ट सम्मनिंग तत्व जादूगर हैं। इसलिए मुझे आपसे व्यक्तिगत रूप से मिलना पड़ा। भाई, आप इतने कम उम्र के व्यक्ति के लिए बहुत उत्साहित दिखते हैं।
आप मनुष्यों के बीच एक अजगर हैं। गोल्डन सी हंटर ग्रुप ने हाई होदाओ को अजीब नज़रों से देखा। उन्होंने अपने दृष्टिकोण में इतना अचानक परिवर्तन कर लिया था। क्या उसने यह नहीं कहा कि वह आकाश को टुकड़े टुकड़े करके शार्कों के लिए समुद्र में फेंक देना चाहता था? हाई होदाओ ने इस बच्चे को उत्साही कहा था और उसे इंसानों के बीच ड्रैगन कहा था। हर कोई आश्चर्यचकित था कि एक क्रूर जल्लाद हाई होदाओ इतना चालाक कैसे हो गया। क्या बॉस जिन चतुर और गणनात्मक नहीं थे? हाई होदाओ के शिकारियों ने जब आकाश को देखा तो उनके चेहरे पर मुस्कान आ गई। उसी तरह की विनम्र और शर्मिंदा मुस्कान जो किसी के चेहरे पर तब उभरती थी जब उसके माता पिता उसे किसी दूर के रिश्तेदार से मिलवाने के लिए मजबूर करते थे। ओह, अगर मुझे बेहतर पता नहीं होता तो मैं मान लेता कि आपने मुझसे मुकाबला करने के लिए अपने लोगों को इकट्ठा किया है। थोड़ा निराशाजनक। मैं इस प्राचीन योगिनी की क्षमता का परीक्षण करना चाहता था। आकाश ने आह भरी। भाई, मैं भी सम्मन तत्व का जादूगर हूँ। मैं जानता हूँ कि मैं आपको सलाह देने की स्थिति में नहीं हूँ, लेकिन मुझे यह कहना होगा कि मैं थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर को वास्तव में बहुत अच्छी तरह से समझता हूँ। यदि रायजू को बेहतर वातावरण में रखा जाए तो उसकी ताकत किसी औसत शासक से कम नहीं है। हे हे। हाई होदाओ मुस्कुराया। हाई होदाओ की बातें सुनने के बाद बॉस जिन की अभिव्यक्ति बदल गई और उनके साथ आए शिकारियों की भी। उन्होंने स्वयं को मूर्ख और निर्दोष दिखाने का प्रयास किया। मैंने हमेशा सोचा था कि इस क्षेत्र में बिजली के तूफ़ान आम थे। यहाँ चारों ओर एक बहुत शक्तिशाली बिजली तत्व होना चाहिए। क्या आप कह रहे हैं कि रायजू एक औसत शासक की शक्ति का प्रदर्शन कर सकता है? आकाश ने पूछा। हाई होदाओ को ठंडा पसीना आ गया था जो उसकी रीढ़ तक बह रहा था। यह सही है, यह सही है। आप जैसे युवा, सुंदर और प्रतिभाशाली व्यक्ति से मिलना हमारे लिए खुशी की बात है। भाई, अगर तुम्हें भविष्य में किसी मदद की ज़रूरत हो तो मुझे बताना। अगर और कुछ नहीं है तो हम अभी चले जाएँगे। आकाश ने हाई होदाओ पर नज़र डाली और फिर बॉस जिन पर। उसने आह भरी। आकाश ने सोचा, चूँकि वे इतने विनम्र और अच्छे व्यवहार वाले हैं, मैं संभवतः उनसे लड़ने पर ज़ोर नहीं दे सकता। कचरा। बेशक आकाश ने कहा। चलिए, आप सभी से मिलकर बहुत अच्छा लगा। उसने उनकी ओर हाथ हिलाया। गोल्डन सी हंटर ग्रुप को राहत मिली। जंगल के पास पहुँचते ही वे मुस्कुराए और हाथ हिलाया। उन्हें राहत मिली और वे फिर कभी यहाँ अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते थे। उनके जाने के बाद शुशियाओ हुआ आकाश की ओर चल दिया। तो शिकारी वास्तव में अच्छे लोग हैं, उसने कहा। मुझे लगा कि वे यहाँ परेशानी पैदा करने आए हैं। बड़ी बहन यिंग सही है। आपको कभी भी किसी पुस्तक का मूल्यांकन उसके आवरण से नहीं करना चाहिए। बॉस जिन और बॉस है बहुत डरावने दिखते थे, लेकिन वे बहुत अच्छे और विनम्र थे। आकाश ने सिर हिलाया। वास्तव में उन्होंने कहा, दुनिया में कई अच्छे लोग हैं। आकाश ने पोप जैसी योगिनी पर नज़र डाली जो सिर से पांव तक बिजली से चमक रही थी। इसे देखकर उसे मिश्रित भावनाएँ महसूस हुई। वह कम प्रोफ़ाइल रखना चाहता था और फिर भी वह खुद को नियंत्रित करने में सक्षम नहीं था। आकाश ने आह भरी। यदि ऐसा ही चलता रहा तो वह कभी भी अपने अन्य तत्वों को पूर्ण नहीं कर पाएगा। उसने अपनी कनपटी रगड़ी, शायद अब गहन प्रशिक्षण के एक और दौर के लिए डीन जियो के पास लौटने का समय आ गया है।
डीन जियाओ अपने प्रमुख तत्वों को सील कर सकते थे और उनके पास उन तत्वों को सुधारने के अलावा कोई विकल्प नहीं था जिन्हें सील नहीं किया गया था। हाय, चिल्लाओ। रॉयल पैटर्न वुल्फ आकाश के पास लौट आया और लगातार चिल्लाता रहा। क्या आपको वह जीव मिला है जिसने तांबे के सींग वाले याक को मारा था? आकाश की आँखें चमक उठीं। चीख, रॉयल पैटर्न वुल्फ पुष्टि में चिल्लाया। इसके पीछे जाओ। मैं इसका वध करने जा रहा हूँ और इसका सिर तांबे के सींग वाले याक को अर्पित करने जा रहा हूँ, आकाश ने झल्लाते हुए कहा। आकाश इस बात से चिढ़ गया था कि उसे रायजू की क्षमताओं का परीक्षण करने के लिए एक उपयुक्त दुश्मन नहीं मिल सका। उसने सोचा कि रॉयल पैटर्न वुल्फ अपनी मां के पास लौट आया है, लेकिन वह यहाँ था। यह तांबे के सींग वाले याक की हत्या को नहीं भूला था। आकाश ने ओल्ड वुल्फ का पीछा किया और शिकारी का पीछा किया। रायजू उनके पीछे तैरने लगा। रॉयल पैटर्न वुल्फ आकाश को समुद्र के किनारे ले गया। दरअसल यह प्राचीन शहर का आधा हिस्सा था जो जलमग्न हो गया था। घर और सड़कें पानी के नीचे दिखाई दे रही थीं, जो समुद्री शैवाल और पानी के फर्न से ढकी हुई थीं। रॉयल पैटर्न वुल्फ अधिक सतर्क हो गया। आकाश भी और सतर्क हो गया। उनका प्रतिद्वंद्वी बेहद आक्रामक था, इसलिए उन्हें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वे उसे सचेत न करें। अगर उन्होंने इसे डराकर भगा दिया तो इसे दोबारा ढूंढना बहुत मुश्किल होगा। जैसे ही पानी लहरों के रूप में कम हुआ, कुछ घरों की छत दिखाई देने लगी। छत हरे कीचड़ से ढकी हुई थी। आकाश को अपने पिछले निवासियों के बारे में आश्चर्य हुआ। छत पर एक समुद्री शेर लेटा हुआ था। इसके पंजे तेंदुए की तरह लंबे थे। इसकी पूंछ एक हथियार के रूप में मुड़ी हुई थी जो देखने में बहुत तेज लगती थी। वह इत्मीनान से अपनी पूंछ आगे पीछे हिलाता रहा। आकाश को तांबे के सींग वाले याक के पेट पर हुए वार की याद आई। उसने सोचा कि इसे पंजों से कुचल दिया गया है, लेकिन अब उसे एहसास हुआ कि तांबे के सींग वाले याक का पेट उस लंगर जैसी तेज पूंछ से कट गया था। वह शापित प्राणी धूप सेंक रहा है और आनंद ले रहा है। आकाश ने मुंह सिकोड़ लिया। जीव के पास एक समुद्री जानवर का शव पड़ा हुआ था। उसमें से ताजा खून बह निकला। जीव का मुख समुद्र की ओर था। यह कभी कभी शव से ताजा निवाला लेने के लिए नीचे झुक जाता था। बस जैसे ही रायजू आकाश के पीछे तैर रहा था, हवा भारी विद्युत चुंबकत्व से कंपन कर रही थी। जाहिरा तौर पर प्राणी खुद को छुपा नहीं सकता था या चुप नहीं रह सकता था। रायजू ने आकाश के जानलेवा इरादे को भांप लिया। उसके कंधे से पैर तक लिपटा हुआ बिजली का लबादा थोड़ा खुल गया, मानो पोप को भगवान के शब्दों से प्रबुद्ध हो गया हो। इसकी भावशून्य आंखें चमक उठीं। साफ आकाश बादलमय हो गया। रायजू का प्राचीन योगिनी जादुई लबादा दोपहर के सूरज को छाया देता था। रोशनी कम हो गई। बिजली की एक किरण धुंधले आकाश में चमकी और उसे भयंकर गड़गड़ाहट के साथ रोशन कर दिया। लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर ने अपना सिर उठाया। इस जगह पर अक्सर बिजली गिरना आम बात थी। उसने कड़कती बिजली पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब बिजली समुद्र से टकराई और उसकी ओर बढ़ी तो लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर को अंतः एहसास हुआ कि बिजली उसके पीछे थी। वह इतनी तेजी से भागा कि लगभग धुंधला सा हो गया। इसे रोक, आकाश ने रायजू पर फुसफुसाया। रायजू नहीं रुके। इसने बिजली को एक बाढ़ में बदल दिया जिसने लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर के भागने को अवरुद्ध कर दिया, जिससे वह जहां से भागा था वहां पीछे हटने के लिए मजबूर हो गया।
जब भी उसने मुड़कर दूसरी ओर से भागने की कोशिश की, बिजली ने उसे अपने रास्ते में ही रोक दिया। रायजू वास्तव में शक्तिशाली था। लंगरपूंछ वाले समुद्र पर बिजली गिरी, जिससे उसका मांस झुलस गया और जल गया। पके हुए मांस की गंध हवा में भर गई। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर पीड़ा से कराह उठा। वह लुढ़क गया और समुद्र के पानी में भागने का प्रयास करने लगा। बिजली समुद्र पर गिरी थी और उसे उबलने की हद तक गर्म कर दिया था। धधकती सफ़ेद बिजली आपस में गुंथी और भड़क उठी, जिससे बचने का हर रास्ता बंद हो गया। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर धधकते सफ़ेद बिजली के तूफ़ान को सहन नहीं कर सका, इसलिए वह फिर से समुद्र के पानी से बाहर कूद गया। यह बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा, जिससे सैकड़ों बाद की छवियाँ सामने आईं। इसका उस नुकीला लंगर जैसा ब्लेड विशिष्ट था। लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर को पता था कि वह बच नहीं सकता, इसलिए उसने रायजू की ओर अपना रास्ता बना लिया। इसने मरने से पहले रायजू को मारने का फैसला किया। चमकती बिजली से पैदा हुई धुंध के बीच रायजू का चेहरा छिपा हुआ था। केवल उसकी भावशून्य आँखें ही दिखाई दे रही थीं। इसकी आँखें अहंकार और तिरस्कार से चमक उठीं। बम! रायजू ने अपना हाथ उठा लिया। प्राचीन शिलालेखों वाली बिजली की एक किरण उसके लबादे से बाहर निकली। वह एक सफ़ेद अजगर की तरह लबादे से बाहर निकला और प्राणी पर झपटा। रायजू अत्यंत शक्तिशाली था। आकाश को कंपन महसूस हुआ क्योंकि वह रायजू के पास खड़ा था। उसे लगा कि जगह छिन्न भिन्न हो रही है। बम! हालाँकि लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर की अनगिनत बाद की छवियाँ थीं, रायजू उसके असली रूप का पता लगाने में सक्षम था। एक सफ़ेद अजगर जैसी बिजली ने लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर पर हमला किया और उसे उड़ा दिया। लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर का सिर फट गया और खून बहने लगा। वह उथले समुद्री जल में गिर गया। वह ऐसे छटपटा रहा था और संघर्ष कर रहा था जैसे कि वह अपनी मृत्यु के लिए तैयार नहीं था। आकाश असमंजस में था। रॉयल पैटर्न वुल्फ का मुँह विस्मय से खुला रह गया। उसने आकाश की ओर देखा। शासक स्तर तक पहुँचने में इतना कष्ट सहना पड़ा। रायजू को देखकर यह चिंता महसूस हुई कि आकाश इसे छोड़ देगा और इस शक्तिशाली प्राणी को अपने साथ चुन लेगा। एक उच्च श्रेणी का रक्तवंशीय भेड़िया होने के बावजूद रॉयल पैटर्न वुल्फ ने इस तथ्य को स्वीकार किया कि लिटिल फ्लेम बेले उससे अधिक मज़बूत थी और अक्सर अग्रणी रहती थी। लेकिन यह स्वीकार करना कठिन था कि एक यादृच्छिक मौलिक आह्वान करने वाला जानवर इतना शक्तिशाली था। रॉयल पैटर्न वुल्फ को यकीन था कि अगर रायजू की अजगर जैसी बिजली उस पर गिरी तो वह बिल्कुल भी जीवित नहीं बचेगा। रॉयल पैटर्न वुल्फ ने तांबे के सींग वाले याक की मौत पर गुप्त रूप से खुशी मनाई थी। रायजू की ताकत देखने के बाद ऐसा लगा कि एक अपरिहार्य विनाश उसकी राह में रेंग रहा है। उह, शाबाश! आप बहुत शक्तिशाली हैं। आप वापस जा सकते हैं और आराम कर सकते हैं। आकाश ने संभलने की कोशिश की। गौरवान्वित रायजू ने कोई उत्तर नहीं दिया। इसने सहजता से प्राचीन जादू का पोर्टल खोला और इसके माध्यम से बड़पन और लालित्य को दर्शाते हुए हज़ारों जनजाति एल्फ टॉवर तक पहुँच गया। जाने से पहले रियाजू ने आकाश को ऐसे एंकर पूंछ वाले समुद्री शेरों के बारे में बताया था जो थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर की चोटी पर अक्सर दिखाई देते थे, जिसकी वह रक्षा करता था और उसे उन्हें हर साल कैसे मारना था। हवा जली हुई गंध से भरी हुई थी। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर कोई साधारण राक्षस नहीं था। आकाश को भी अंदाज़ा नहीं था कि ये किस प्रजाति का है।
लेकिन एक बात स्पष्ट थी, लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर कम से कम एक निम्न शासक था। रायजू के लिए लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर मोटे छोटे समुद्री शेर से अलग नहीं था। रायजू ने बड़ी आसानी से चेन लाइटनिंग स्ट्राइक से इसे मार डाला था। बहरहाल, लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर एक शासक स्तर का दानव था। इसकी खाल से कुछ पैसे ज़रूर मिलेंगे। इसके अलावा इसकी लंगर जैसी पूंछ भी बहुत अनोखी थी। आकाश उच्च स्तरीय डेथ स्ट्राइक जादुई उपकरण और बख्तरबंद ब्लेड जादुई उपकरण बनाने के लिए इसे वापस ले सकता है। एंकर पूंछ वाला समुद्री शेर भी एक महासागर दानव था। तो उसका गंदा क्रिस्टल भी बहुत कीमती था। आकाश उसके शव के पास गया और ओल्ड वुल्फ को प्राणी के शरीर के मूल्यवान हिस्सों को काटने का निर्देश दिया। जैसे ही ओल्ड वुल्फ लंगर पूंछ वाले समुद्री शेर के करीब गया, उसने अपने पंजे ऊपर उठा दिए। आकाश ने ओल्ड वुल्फ को पहले उसकी पूंछ लाने का निर्देश दिया था। लेकिन अब वही पूंछ आकाश की ओर झुक गई। वह आकाश की गर्दन की ओर घूम गया। वह अपना बचाव करने के लिए तैयार नहीं था। रॉयल पैटर्न वुल्फ ने आकाश की ओर हमला किया, इससे पहले कि पूंछ उसका सिर काट पाती और अपनी पीठ से वार को रोक दिया। आकाश के शरीर पर खून फैल गया। अराजकता के बीच में आकाश ने लंगर पूंछ वाले समुद्री शेर को देखा, जिसका सिर टूटा हुआ था, वह लड़खड़ा रहा था और भाग गया। इसकी त्वचा का रंग समुद्र के पानी के समान हो गया। आकाश की आँखें झपकी। जीव पानी के अंदर चला गया था और अब दिखाई नहीं दे रहा था। आकाश गुस्से में था। वह उसका पीछा करना चाहता था, लेकिन उसने रॉयल पैटर्न वुल्फ को दर्द से कराहते हुए सुना। अभी इस पर ध्यान देना अधिक महत्वपूर्ण था। तुम्हें मेरा बचाव क्यों करना पड़ा? क्या तुम्हें नहीं लगा कि मैं इसे संभाल सकता था? आकाश चिल्लाया, नाराज़ होने से ज़्यादा चिंतित। उन्होंने ओल्ड वुल्फ के घावों का इलाज किया। सौभाग्य से आकाश हमेशा अपने साथ प्रचुर मात्रा में चमत्कारी पदार्थ रखता था। उन्होंने एक औषधि निकाली जिसे जिनक्सिया ने व्यक्तिगत रूप से बनाया था और उसमें जीवन आशीर्वाद मिला दिया। उसने ओल्ड वुल्फ की पीठ पर औषधि डाल दी। जीव की पूंछ बहुत तेज थी। रॉयल पैटर्न वुल्फ एक शासक स्तर का जानवर था। इसके शरीर पर स्टार पैटर्न वाला फर प्राकृतिक दृढ़ता के साथ आता था जो कई शक्तिशाली जादू और तेज हथियारों का सामना कर सकता था। फिर भी जीव ने रॉयल पैटर्न वुल्फ के कोट को आसानी से काट दिया था, जिससे उसकी हड्डियाँ उजागर हो गईं। रॉयल पैटर्न वुल्फ पीड़ा में चिल्लाया, शत, हिलना मत, नहीं तो तुम मर जाओगे, आकाश ने उसे दबाते हुए कहा। आकाश ने रॉयल पैटर्न वुल्फ को दंडित किया, लेकिन वह इस बात से बहुत प्रभावित हुआ कि उसने अपनी जान जोखिम में डालकर उसकी रक्षा की थी। जब वह पर्ल इंस्टीट्यूट में फ्रेशमैन मीटिंग में थे तो ओल्ड वुल्फ ने म्यू नुजियाओ की विंड डिस्क को रोकने के लिए अपने शरीर का इस्तेमाल किया था। यह गंभीर रूप से घायल हो गया था, लेकिन इससे आकाश को जवाबी जादू करने के लिए पर्याप्त समय मिल गया था। आकाश आभारी था कि ओल्ड वुल्फ इतने वर्षों के बाद भी उसके प्रति बहुत वफादार था। अगर आकाश को पकड़ भी लिया गया होता तो भी हमले से उसकी मौत नहीं होती। उसका वर्तमान आध्यात्मिक क्षेत्र इतना ऊँचा था कि वह उस पर अपना ध्यान केंद्रित करके ही किसी हमले को मज़बूत या धीमा कर सकता था। ओल्ड वुल्फ का बलिदान बहुत मार्मिक था, फिर भी अनावश्यक था। लेकिन तथ्य यह है कि महासागर के राक्षस क्रूर और दुष्ट थे। उनके पास विभिन्न प्रकार की विचित्र क्षमताएँ थीं। अगर आकाश सावधान नहीं रहा तो किसी दिन उसे वास्तव में नुकसान हो सकता है।
ओल्ड वुल्फ जैसे वफादार आयामी जानवर के होने से निश्चित रूप से उसे अधिक सुरक्षित और संरक्षित महसूस हुआ। जब रॉयल पैटर्न वुल्फ अंतः स्थिर स्थिति में आ गया तो अनगिनत हरे स्टार कीड़े झुंड में उसके फर से उठे और आसपास की झाड़ियों और पौधों की ओर उड़ गए। जब ये हरे सितारा कीड़े इन पौधों पर बस गए तो उन्होंने उनमें से जीवन शक्ति को चूस लिया। फिर वे रॉयल पैटर्न वुल्फ लौट आए। जैसे ही वे उसके फर में बसे, रॉयल पैटर्न वुल्फ का मांस वापस बढ़ गया। घाव ठीक होने लगा। जैसे जैसे अधिक से अधिक ग्रीन स्टार बग वापस आए, रॉयल पैटर्न वुल्फ का घाव तेज़ी से ठीक हो गया। आकाश खुश था। ऐसा लगता है कि आखिरकार आपको उस मादा भेड़िया राजा की क्षमता विरासत में मिल गई है, आकाश ने अविश्वास से कहा। रॉयल पैटर्न वुल्फ ने सिर हिलाया। दुर्भाग्य से आसपास केवल पौधे ही थे। पौधों से ली जा सकने वाली जीवन शक्ति बहुत कम थी। यदि कोई राक्षस मौजूद होता तो रॉयल पैटर्न वुल्फ जल्द ही ठीक हो जाता। मुझे नहीं लगता कि मिंगवो प्राचीन शहर में कोई राक्षस हैं। मैं तुम्हें सम्मान करने वाले जानवर के विमान में वापस भेज दूँगा। मुझे याद है जब मैंने तांबे के सींग वाले याक को बुलाया था तो उसके साथियों को दुष्ट चूहे दानव के एक समूह ने काट लिया था। यह आपके लिए पोषण के रूप में दुष्ट चूहे राक्षसों को खाने का समय है, आकाश ने कहा। दुष्ट चूहे दानव समूहों में रहते थे। उनके पास मूलतः एक झुंड में दस हज़ार जीव थे। जब उन्होंने हमला किया तो वे एक हिंसक ज्वार की तरह आगे बढ़े और मैदानी इलाकों में सब कुछ मिटा दिया। घास का एक तिनका भी पीछे नहीं छोड़ा। जब आकाश ने तांबे के सींग वाले याक को बुलाया तो उसने उन्हें देख लिया था। जिस तांबे के सींग वाले याक को उसने बुलाया था, वह केवल भाग्य से दुष्ट चूहे राक्षसों से बच गया था। हालाँकि तांबे के सींग वाले याक के परिवार के अन्य सदस्यों को दुष्ट चूहे दानवों ने खा लिया था। अब पुराने भेड़िए के वापस लौटने और उन्हें नष्ट करने का समय आ गया था। चीख बूढ़ा भेड़िया चिल्लाया। ऐसा लग रहा था मानो इसकी कुछ ऊर्जा वापस आ गई हो। चिंता मत करो, मैं उस कुतिया के बेटे को नहीं छोड़ूँगा, आकाश क्रोधित हो गया। उसका एक आयामी जानवर मर गया था। दूसरा बमुश्किल बच पाया था। हालाँकि यह आकाश की गलती नहीं थी कि वह यह अनुमान नहीं लगा सका कि सिर टूटने के बाद भी वह प्राणी हमला कर सकता है, फिर भी वह जिम्मेदार महसूस कर रहा था। वह इस बात से नाराज़ था कि यह दूर हो गया था। क्या वह जीव सचमुच समुद्री शेर था? आकाश को आश्चर्य हुआ। मैंने एक निम्न शासक को कम आका, आकाश ने गहरी सांस ली। भले ही राक्षसों को निम्न शासक, औसत शासक, महान शासक या सर्वोच्च शासक वर्ग के रूप में वर्गीकृत किया गया हो, अधिकांश शासक स्तर के प्राणी दूसरों से अलग थे। वे अपनी शक्ति की दृष्टि से ही बहुत शक्तिशाली थे। कुछ अंधेरे, दुष्ट शासक स्तर के प्राणियों के पास जीवित रहने के अपने स्वयं के साधन थे। वे हमेशा अपने विरोधियों को अप्रत्याशित वापसी या हमलों से आश्चर्यचकित करते थे, जब तक कि उनका सिर नहीं काटा जाता। शासक स्तर का दानव पहले से ही इतना शक्तिशाली होता है। मुझे आश्चर्य है कि सम्राट स्तर का राक्षस कितना अधिक शक्तिशाली हो सकता है, आकाश ने सोचा। उन्होंने राक्षसी पंजा सम्राट के पीछे के मास्टरमाइंड के बारे में कमांडर हुआ के साथ हुई बातचीत को याद किया। आकाश को उसकी चिंता थी।
लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर भाग गया था, लेकिन यह गंभीर रूप से घायल हो गया था। इसने मिंगवो प्राचीन शहर में छिपने का फैसला किया क्योंकि इसने अपना सिर खो दिया था। मिंगवो प्राचीन शहर के बाहर का क्षेत्र और भी खतरनाक था, खासकर समुद्री राक्षसों के कारण जो शुष्क भूमि पर घूमते थे। यदि घायल लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर शहर के बाहर कदम रखता है तो अन्य प्राणियों को इसकी गंध महसूस होगी और लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर का पीछा किया जाएगा और उसे खाया जाएगा। यह एक गंभीर रूप से घायल शासक राक्षस था। एक शासक को शिखर कमांडरों, राक्षस गिरोहों और समुद्री राक्षसों के लिए समान रूप से मूल्यवान माना जाता था। जब तक लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर को आसपास के शिकारियों से सुरक्षा के लिए मारने का भरोसा नहीं होता, तब तक वह केवल मिंगवो प्राचीन शहर में ही छिप सकता था जब तक कि वह ठीक न हो जाए या कम से कम उस समय के लिए जब उसका सिर वापस उगाए। इस बीच आकाश को आश्चर्य हुआ कि क्या लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर अपना सिर दोबारा उगाने में सक्षम है। जैसे ही आकाश मिंगवो प्राचीन शहर की सड़कों से वापस चला, उसने फ्यूजन सम्मन के मुद्दे पर विचार किया। उन्होंने असंभव की कोशिश की थी और पता चला कि फ्यूजन सम्मन अस्तित्व में था। वह सफल होने वाले पहले व्यक्ति हो सकते हैं। उन्होंने जान लिया था कि फ्यूजन समन केवल सम्मन की दिशा चुनने के लिए किसी विशेष तत्व के साथ जुड़ नहीं जाता। लेकिन दोनों तत्वों ने विलय कर उच्चतम स्तर के एक जानवर का चयन किया था। आकाश ने सममनिंग तत्व को लाइटनिंग तत्व के साथ जोड़ दिया था। वह अपनी बिजली तत्व की खेती के लिए सुपर लेवल द्वितीय श्रेणी की बाधा तक पहुँच गया था। जब उन्होंने अपने बिजली तत्व को प्रथम श्रेणी के आह्वान तत्व के साथ जोड़ दिया तो उनकी शक्ति को सुपर लेवल तीसरी श्रेणी के रूप में निर्धारित किया गया। रायजू को कोई भी नहीं बुला सकता था। केवल एक सुपर लेवल तीसरी श्रेणी का जादूगर ही इसे बुलाने में सक्षम था। आकाश सफल हो गया था। खेती के स्तर ने प्राचीन जादू पोर्टल में योगिनी की रैंकिंग निर्धारित की और किसी के आध्यात्मिक क्षेत्र ने आह्वान की सफलता दर निर्धारित की। सौभाग्य से आकाश की ड्रैगन भावना और उसके स्वयं के आध्यात्मिक क्षेत्र ने उसे आठवें क्षेत्र को प्राप्त करने में सक्षम बनाया था। आठवें क्षेत्र को प्राप्त करने से आकाश को रायजू जैसे शक्तिशाली मौलिक प्राणी को बुलाने में उच्च सफलता दर मिली। लेकिन मुझे वान ड्रैगन वैली खोलने के लिए दूसरी कक्षा का सममनिंग तत्व हासिल करना होगा। या मैं बचाव का रास्ता इस्तेमाल कर सकता हूँ। मैं प्राचीन विशाल ड्रैगन के उच्च स्तर को बुलाने के लिए फ्यूजन समन का उपयोग कर सकता हूँ। थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर से रायजू उच्चतम ग्रेड का नहीं था। रायजू के ऊपर कई योगिनी राजा थे। रायजू योगिनी राजाओं की शांति बनाए रखने वाला एक शक्तिशाली संरक्षक था। यदि आकाश की बिजली, अग्नि, पृथ्वी और उसके अन्य तत्व सुपर लेवल शिखर पर पहुँच जाते हैं तो वह योगिनी राजाओं को बुला सकता है। यह सबसे अच्छा होगा यदि उसका आध्यात्मिक स्तर तब तक नौवें स्तर तक पहुँच जाए। आठवें दायरे वाले योगिनी राजाओं को बुलाने की संभावना बहुत कम थी। यदि वह वान ड्रैगन वैली और mound of the dead beast के लिए पोर्टल खोलना चाहता है तो उसे अपने सम्मन तत्व को अपग्रेड करना जारी रखना होगा। यदि ऐसा समय आता है जब उसे झाओ जिंग और उसकी सेना जैसे लोगों का सामना करना पड़ता है तो वह एक प्राचीन शासक स्तर के ड्रैगन या एक स्फिंक्स कंकाल क्रेनिया, मृत जानवर के टीले से पर्वत शिखर की लाशों को बुला सकता है, जो सभी शासक स्तर पर हैं।
वह उन सभी को बुला सकता था और उन्हें अपने दुश्मनों से मौत तक लड़ने दे सकता था, जबकि वह स्टीमबोट और गाने का आनंद लेता था। उसे लगा कि चाहे कुछ भी हो, उसे अपनी साधना का स्तर बढ़ाने की ज़रूरत है। उसे अधिक मेहनत करनी पड़ी। आकाश ने अपने सभी आठ तत्वों में सुपर लेवल हासिल कर लिया था। आकाश को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे फूलों की क्यारी में दबी एक मेहनती मधुमक्खी उसको समान रूप से वितरित करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही हो। वह कभी कभी अपनी तुलना एक बैल से करते थे, जो विशाल भूमि पर खड़ा होता है और उसे लगन से जोतता है। वह जितनी अधिक मेहनत करेगा, फ़सल उतनी ही अधिक होगी। आकाश प्रचुर मात्रा में फूलों से भरी हुई एक विशाल कृषि भूमि की तरह था। हालाँकि उसे दूसरों की तुलना में अधिक मेहनत करनी पड़ी, फिर भी उसकी फ़सल बाकियों की तुलना में अधिक प्रचुर थी। जैसे ही उन्होंने खुद की तुलना कई चीज़ों से की, उन्हें लगा कि लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप का दौरा अत्यंत महत्वपूर्ण हो गया है। आकाश को टोटेम या लाइकेन आफ्टरग्लो द्वीप की परवाह किए बिना अपनी खेती में सुधार करने की आवश्यकता महसूस हुई। आकाश उस स्थान पर लौट आया जहाँ प्राचीन मूर्तियाँ लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की युवा महिलाओं के साथ पुनर्मिलन की उम्मीद कर रही थीं। उसने उन्हें लंबे समय तक अकेला नहीं छोड़ा था। उनका मानना था कि गोल्डन सी हंटर समूह परेशानी पैदा करने के लिए वापस नहीं आएगा। इसके अलावा थंडरकैट और बांसुरी हेरॉन की मूर्तियाँ उनके ले जाने के लिए बहुत भारी थीं। जब आकाश उपवन में पहुँचा तो वहाँ कोई नहीं था। उनकी भौहों पर बल पड़े। महिलाएँ कहाँ हैं, उसने चारों ओर देखते हुए सोचा। उन्होंने उनसे कहा था कि वे यहीं उनका इंतज़ार करें। उसने यह सोचकर उनके चारों ओर सुरक्षा का घेरा नहीं बनाया था कि मूर्तियाँ उन्हें राक्षसों से बचाएँगी। वह मूर्तियों की ओर मुड़ा। थंडरकैट और बांसुरी हेरॉन की मूर्तियाँ कहीं नहीं थीं। महिलाएँ भी गायब हो गई थीं। आकाश को बुरा लगा। उन दुष्टों ने मूर्तियाँ चुरा लीं और महिलाओं का अपहरण कर लिया। यह मत करो, उसने शाप दिया। उसे याद रखना चाहिए था कि मिंगवू प्राचीन शहर में राक्षसों के अलावा अन्य ताकतें भी थीं। उन बदमाशों ने उसकी अनुपस्थिति का फ़ायदा उठाया और मूर्तियों को चुरा लिया और महिलाओं का अपहरण कर लिया। सौभाग्य से आकाश हमेशा तैयार रहता था। उसने जानबूझकर लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की कई लड़कियों पर डार्कनेस सील्स छोड़ दी थीं। बेजियान की ब्लैक सब्सटेंस वास्तव में एक अतुलनीय शक्तिशाली क्षमता थी और यह बहुत व्यावहारिक भी थी। यह मूल रूप से एक और आँख थी जिसका उपयोग वह प्राणियों या यहाँ तक कि लोगों को ट्रैक करने के लिए कर सकता था। जब तक डार्कनेस सील कायम थी, उसका लक्ष्य आसानी से उससे बच नहीं सकता था। आकाश ने अपनी आँखें बंद कर लीं और पूरी दुनिया धूसर काली हो गई। अंधेरी नस चढ़ गई। यह आकाश की डार्कनेस सील्स की खोज करने की क्षमता को मज़बूत कर सकता है। कभी कभी यदि लक्ष्य बहुत दूर होता तो डार्कनेस सील्स कमज़ोर हो जाती और बिखर जाती। यदि ऐसा होता तो आकाश को फीके काले पदार्थों की सावधानी पूर्वक तलाश करनी होती। यह अजीब है। मैं उन्हें कहीं भी क्यों नहीं ढूंढ पा रहा हूँ, आकाश बुदबुदाया। इतने कम समय में बहुत दूर तक यात्रा करना उनके लिए असंभव है। इसकी संभावना नहीं है कि उन्होंने मिंगवू प्राचीन शहर छोड़ दिया है।
क्या उनके साथ कोई लाइट एलिमेंट मैच हो सकता है, जिसने काले पदार्थों को देखा और मेरे डार्कनेस सील्स को हटा दिया, उसने सोचा। उन्हें इसमें महारत हासिल होनी चाहिए। आकाश गहरी सोच में डूबा हुआ था। आकाश का ब्लैक सब्सटेंस बहुत ही उच्च गुणवत्ता का था। हालाँकि अंधकार स्रोत प्राप्त करने के बाद उसके अन्य सभी तत्वों में 50 प्रतिशत की वृद्धि हुई थी, लेकिन काले पदार्थ को इससे और भी अधिक लाभ हुआ था। डार्कनेस सील्स आमतौर पर बहुत गहराई से छिपी होती थीं, इसलिए हर कोई इसे नोटिस नहीं कर पाता था। यदि कोई प्रकाश तत्व जादूगर सीलों का पता लगाने और उन्हें हटाने में कामयाब रहा है तो वे वास्तव में बहुत उच्च साधना क्षेत्र के होंगे। आकाश वॉकवे के चारों ओर चला गया। उन्होंने देखा कि कई अन्य मूर्तियाँ भी गायब थीं। हालाँकि अन्य मूर्तियों की आभा थंडरकैट और फ्लूट हेरॉन की मूर्तियों की तुलना में बहुत कमज़ोर थी, फिर भी वे राक्षसों को दूर रख रही थीं। वे मूर्तियाँ अमूल्य थीं। आकाश को आश्चर्य हुआ कि उस शिकारी समूह में कौन इतना शक्तिशाली था कि इतने कम समय में कई भारी मूर्तियाँ उठा ले गया। चीख चीख चीख। उसके पैरों के पास घास में पीले हरे रंग की लताएँ जहरीले सांपों की तरह धीरे धीरे फिसल रही थीं। उसके सामने नारियल का पेड़ मकड़ी के घने जालों से ढका हुआ था। इनकी मोटाई इतनी थी कि आकाश को आगे का रास्ता भी नहीं दिख रहा था। एक दर्जन से अधिक मुट्ठी के आकार की मकड़ियाँ मोटे जाले बुनने के काम में कड़ी मेहनत कर रही थीं। उन्हें देखकर आकाश के पेट में दर्द होने लगा। हवा अजीब, भयावह आवाजों से भरी हुई थी। आकाश ने नीचे उसके पैरों की ओर देखा। लताएँ लगभग उसके टखनों तक पहुँच गई थीं। यदि वह वहाँ रहता तो लताएँ ऐसी लगती थीं जैसे वे जल्द ही उसके पैरों के साथ ऊपर चढ़ जाएँगी। खरपतवार बेतहाशा बढ़ गए, लताएँ सिकुड़ गईं और आपस में जुड़ गईं और पेड़ घने होने लगे। मिंगवो प्राचीन शहर कुछ समय पहले तक बहुत शांत था, लेकिन अब यह अचानक बदलना शुरू हो गया। ऐसा लग रहा था मानो इस जगह पर दस साल बीत गए हों। यह जंगली और आदिम लग रहा था और बढ़ता रहा। आकाश चौंक गया। उसे एहसास हुआ कि यह शहर उस अतिवृष्टि और भयावह पारिस्थितिकी तंत्र से अलग नहीं होगा जो उसने अब बाहर देखा था क्योंकि मूर्तियाँ गायब हो गई थीं। मूर्तियों ने सब कुछ छिपाकर रख दिया था। उनकी सुरक्षा के बिना पौधे और पेड़ प्रतिशोध की भावना से बढ़े। यह ऐसा था मानो किसी शक्तिशाली जादूगर ने शहर को श्राप दे दिया हो। आकाश ने इसके बारे में न सोचने की कोशिश की। उसने शहर छोड़ दिया। लिचेन आफ्टरग्लो द्वीप की मूर्ति और महिलाएँ दोनों चले गए थे। उसे अब यहाँ रहने का कोई कारण नहीं दिख रहा था। जब वह नगर के द्वार पर पहुँचा तो उसने पाया कि वह मकड़ी के जालों से घिरा हुआ है। वे चांदी की रोशनी से चमक रहे थे। जाले एक विशाल क्रिसलिस की तरह दिख रहे थे, जो पूरे मिंगवू प्राचीन शहर को कवर कर रहे थे। अब बाहर निकलने का रास्ता भी नहीं दिखता था। यह एक खतरनाक और भयानक प्राचीन जादुई घोंसला जैसा लग रहा था। कुछ crimson cloud eyed spider silver web पर रेंगते हुए उन लोगों की तलाश में रहते थे जो उनके जाल में फंस जाएँगे। इस आकाश के पीछे से धीमी आवाज़ आई। पंजे वाली एक मादा राक्षस, जो कमर से नीचे तक मकड़ी की तरह दिखती थी, उसके पास आई। इसकी तीन जीभें थीं।
वे सांप की भांति फुफकारने लगे। इससे निकलने वाली ध्वनियाँ इतनी धीमी थीं कि औसत मनुष्य आश्चर्यचकित रह जाते। जैसे जैसे वह निकट आया, राक्षसी चेहरे पर मुस्कान आ गई। आकाश ठीक समय पर पलटा और मुस्कुराया। उसकी गहरी भूरी आँखें धुंधली हो गईं। मंत्रमुग्ध करने वाली मादा मकड़ी चौंक गई। वह मुड़कर भागने ही वाला था, लेकिन आकाश के कंधों के पीछे से निकली कई विशालकाय छाया स्पाइक्स ने उसके सभी पंजों को नीचे दबा दिया। मोहक मादा मकड़ी एक नमूने की तरह चांदी के मकड़ी के जाले पर पड़ी थी। इसने संघर्ष किया, लेकिन भागने में असमर्थ रहा। पूरे मिंगवो प्राचीन शहर में केवल आपकी छोटी मकड़ियाँ ही सक्रिय हैं। वे हर जगह रेंग रहे हैं। आकाश आगे बढ़ा। इस मोहित करने वाली मादा मकड़ी ने संघर्ष करना जारी रखा। इसने आकाश पर जहर छिड़कने के लिए अपना मुँह खोला। बेहतर होगा कि आप इसके बारे में ध्यान से सोचें। यदि आप ईमानदारी से मेरे प्रश्न का उत्तर देंगे तो मैं आपको जाने दे सकता हूँ। यदि तुम मुझ पर जहर छिड़कोगे तो मैं तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दूँगा। आकाश ने अपना हाथ उठाया, अपनी आस्तीन से एक घूमता हुआ ब्लेड फेंकने के लिए तैयार था। यह अराजकता की शक्ति थी, आयाम को तोड़कर उत्पन्न की गई एक आक्रमण पद्धति। इसने हर चीज़ को, यहाँ तक कि सुरक्षा उपकरणों को भी भेद दिया। मंत्रमुग्ध करने वाली मादा मकड़ी के पास जहरीला और बेहद मज़बूत कवच था, लेकिन आकाश के लिए अपने कैओस एलिमेंट जादू से इसे भेदना आसान होगा। कमांडर स्तर के प्राणियों के पास कुछ प्रकार की बुद्धिमत्ता होती थी। यह मकड़ी उस समय चरम कमांडर स्तर की थी। यह मानव वंश की एक मादा राक्षस थी। यह ज़्यादा शातिर था, लेकिन आकाश जानता था कि यह उसे अच्छी तरह से समझ सकता है। मोहक मादा मकड़ी आज्ञाकारी बन गई। उसे पता था कि वह आकाश से नहीं जीत सकती। उसके लिए इस मकड़ी को मारना जंगल में एक छोटी सी खतरनाक मकड़ी पर कदम रखने से अलग नहीं था। क्या तुमने मुझे महिलाओं के एक समूह के साथ यहाँ से गुजरते हुए देखा? आकाश ने पूछा। हिस हिस हिस। आपस उठो। मेरे के लिए अनुवाद करें, आकाश ने फ़ोन किया। अपास ने अपने कोमल छोटे शरीर को मोड़ लिया और अनुबंधित स्थान में अपने घोंसले में खुद को आरामदायक बना लिया। उसके बुलाने पर जागने का उसका कोई इरादा नहीं था। आकाश ने कहा, मैं वहाँ आऊँगा और तुम्हारी पिटाई करूँगा, तुम्हें पता है। यह कहता है कि इसने उन्हें तुम्हारे साथ देखा, अपास ने धीरे से कहा, अभी भी नींद में डूबा हुआ है। क्या इसने उन्हें दोबारा देखा? आकाश ने पूछा। जब आकाश ने अनुबंधित स्थान में एक अंतराल के माध्यम से अपास से बात की तो मोहक मादा मकड़ी को मादा दानव की गंध आ गई। यह इतना भयावह था कि मादा मकड़ी लगभग बेहोश हो गई। वे नारियल सागर की ओर चले गए, अपास ने अधीरता से कहा। वह सचमुच वापस सो जाना चाहती थी। मैंने भी नहीं किया, तुम्हें कैसे पता, तुम मुझे मूर्ख मत बनाओ, आकाश ने अपना हाथ अपस के घोंसले में घुसने के लिए तैयार किया। ऐसे कमज़ोर दानव से पूछताछ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बस इसकी स्मृति खोज सकते हैं, अपास ने तीखे स्वर में कहा। उसने सोने जैसी चमकीली आँखों से आकाश की ओर अप्रसन्नता से देखा। ओह, आप सही कह रहे हैं।
चूँकि आप जाग रहे हैं, इसलिए आपको बाहर जाना चाहिए और टहलना चाहिए। पूरे दिन न सोएँ। अपनी पतली कमर को देखो। तुम्हें लव हैंडल मिलने वाले हैं, आकाश ने कहा। अपास ने आकाश की बात सुनी। वह उछलकर बाहर आई और घूम गई। आकाश ने उसे यूँ ही बता दिया था कि उसकी कमर मोटी हो रही है, लेकिन अपास भयभीत थी। उसने अपने कपड़े उठाए और अपनी कमर की ओर देखा। उसकी पतली कमर ज़ाहिर तौर पर अभी भी पतली थी। वह अन्य महिलाओं को ईर्ष्यालु और पुरुषों को दीवाना बनाने के लिए पर्याप्त रूप से परिपूर्ण थी। लेकिन अपास के पास इसमें से कुछ भी नहीं होगा। उसे अपनी शक्ल सूरत में खामियाँ पसंद नहीं थीं। आकाश ने अपास पर अपना गला साफ़ किया। हमें अभी भी कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, उसने उसे अपने कपड़े और ऊपर उठाने से रोकते हुए कहा। अपास अब बहुत ऊर्जावान थे। वह इधर उधर घूमने और अपनी शीतनिद्रा त्यागने के लिए दृढ़ थी। अपास के साथ मोहक मादा मकड़ी और अधिक आगे आने लगी। इसने उन्हें वह सब कुछ बताया जो उसने देखा था और यहाँ तक कि अपनी छोटी मकड़ियों को मिंगवो प्राचीन शहर के अंदर और बाहर की परिधि को स्कैन करने का निर्देश दिया ताकि आकाश को लिचेन आफ्टरग्लो द्वीप की मूर्तियों और युवा महिलाओं को ट्रैक करने में मदद मिल सके। वे क्रिम्सन क्लाउडाइड स्पाइडर मोहक मादा स्पाइडर के मुखबिर थे। वे चीज़ों का पता लगाने में बहुत अच्छे थे। आपको हमारा अनुसरण करने की आवश्यकता नहीं है, अपास ने घृणा से कहा। बस अपनी छोटी मकड़ियों को रास्ता दिखाने का निर्देश दें। हिस। वैसे अपनी छोटी मकड़ियों को समुद्री शेर पर नज़र रखने के लिए कहें। मंत्रमुग्ध करने वाली मादा मकड़ी ने बादल जैसी आँखों वाली मकड़ियों को पंखे चलाने और क्षेत्र का निरीक्षण करने का निर्देश दिया था। जब आकाश और अपास नारियल वन सागर की ओर बढ़े तो रास्ते में कुछ मकड़ियाँ बीच बीच में दिखाई दी। वे मूर्तियाँ और लड़कियाँ ले गए। वे इतनी तेज़ी से कैसे चल पाते हैं? मुझे मत बताओ, आकाश को एहसास हुआ कि कुछ गड़बड़ है। काफ़ी देर तक चलने के बाद भी उन्हें हर दिशा में बहुत सारी मकड़ियाँ दिखाई दी। आकाश ने अपनी मकड़ियों से एक विस्तृत क्षेत्र को कवर करने के लिए आकर्षक मादा मकड़ी की प्रशंसा की। क्या आपको लगता है कि ये वही हैं? अपास की दृष्टि अच्छी थी। उसने लोगों के एक समूह को एक समुद्री चट्टान के ऊपर खड़े देखा जो एक लंबी जीप की तरह लग रहा था। मुझे भी ऐसा ही लगता है। आकाश और आपस की गति तेज हो गई और वे समुद्री चट्टान पर पहुँच गए। लोग उसे शत्रुता की दृष्टि से देखते थे। मुझे पता था। आकाश का चेहरा सख्त हो गया था। उसने वहाँ एकत्र लोगों की ओर देखा। उन्होंने लाइकेन आफ्टरग्लो द्वीप की लड़कियों को आसानी से पहचान लिया। बड़ी बहन रुआन, लेनान, शूजियाओ हुआ, बड़ी बहन यिंग, डुमेई और पुलिंग सभी यहाँ थे। वह उनके बारे में चिंतित था। उसे उम्मीद थी कि लड़कियाँ बंधी होंगी। वह बुरे लोगों को हरा सकता था, उन्हें बचा सकता था और मूर्तियों को पुनर्स्थापित कर सकता था ताकि मिंगवो प्राचीन शहर उस शांति का आनंद ले सके जो उसने इस सबसे पहले हासिल की थी। इसके अलावा उसके पास था। आकाश ज़्यादातर समय हर चीज़ के बारे में दिल से सकारात्मक सोचना चाहता था। उन्हें यह भी उम्मीद थी कि जब वह इस समुद्री चट्टान पर पहुँचेंगे तो लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की लड़कियों को बाँध दिया जाएगा और उनके साथ ज़बरदस्ती की जाएगी। इसने उन्हें उन बुरे लोगों को हराने, उन्हें बचाने और मिंगवू प्राचीन शहर की शांति को बहाल करने के लिए प्राचीन मूर्तियों को वापस करने की अनुमति दी जो एक बार थी। इसके अलावा उन्हें उम्मीद थी कि इससे उन्हें टोटेम को खोजने और अपनी खेती में सुधार करने के लिए लाइकेन आफ्टरग्लो द्वीप में प्रवेश करने की अनुमति मिल जाएगी। दुर्भाग्यवश चीज़ें वैसी नहीं हुई जैसी वह चाहते थे।
उसे खुशी थी कि वे सुरक्षित थे और आसपास कोई नहीं था जो उन्हें नुकसान पहुँचा सके। उसने देखा कि लड़कियों के पास एक जैसी अनोखी पोशाक पहने दो अपरिचित लोग खड़े हैं। उनमें से एक ने गहरे हरे रंग के कपड़े पहने हुए थे और दूसरे ने गहरे नीले रंग के कपड़े पहने हुए थे। गहरे हरे रंग की महिला ने टोपी, पगड़ी, हार और पतलून पहन रखी थी जो सभी एक ही रंग के थे। यहाँ तक कि उसकी छाती और कमर पर आभूषण भी गहरे हरे रंग के थे। एक अन्य महिला पूरी तरह से गहरे नीले रंग की पोशाक में थी। वह शाही और ठंडा लग रहा था। उसकी पगड़ी उसके माथे, उसकी नाक के पुल और उसकी ठुड्डी को नहीं ढकती थी। वह अन्य लोगों जितनी युवा नहीं थी। कौन है ये गहरे हरे रंग के कपड़े पहने बुज़ुर्ग ने सख्ती से पूछा। एच वह वह शिकारी है जिसे हमने काम पर रखा था। क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि बाहरी लोगों से संपर्क न रखो? गहरे हरे रंग की पोशाक में बुज़ुर्ग बहुत सख्त दिख रहे थे। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की लड़कियाँ उससे डरती थीं। गहरे नीले रंग में बुज़ुर्ग ने कहा, चलो जल्दी से निकलें और कोई और परेशानी पैदा न करें। अशांत सागर का सामना करते हुए उसने एक लंबा मंत्र बोला। घने काले बादलों के बीच चमकती बिजली के साथ एक काली छाया दिखाई दी। यह लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाओं के ऊपर मंडराया। इसमें आकृति पूर्वी सागर देवता की थी। यह सफ़ेद सिर और सफ़ेद पूंछ वाली एक विशाल काली आकृति थी। उसके शरीर पर चांदी की जंजीरें चमक रही थीं। वे जंजीरें लगातार बिजली की रोशनी से चमकती रहती थीं। चांदी की जंजीरें ऐसी लग रही थीं जैसे उनमें पृथ्वी की सारी बिजली हो। प्रकाश से बिजली की तीव्र चमक उत्पन्न हुई, जो आसपास की चट्टानों से टकराई। बल से चट्टानें चूर चूर हो गईं। चांदी की जंजीरें चमक रही थीं। इसने राजसी ग्रीन ईस्ट सी गॉड को और अधिक दुर्जय बना दिया। यह उनके सिर पर मंडरा रहा था और इसकी आभा से दिव्य भय उत्पन्न हो रहा था। अपास पीला पड़ गया। वह पहले की तरह ऊर्जावान नहीं दिखती। उसने आकाश की बाह पकड़ ली और एक डरी हुई छोटी लड़की की तरह उसके पीछे छिप गई। आकाश जानता था कि ग्रीन ईस्ट सी गॉड कोई साधारण प्राणी नहीं है, लेकिन कोई चीज़ उसकी शक्ति को दबा रही थी। यह पिंजरे में बंद एक जानवर था। क्या आप इससे लड़ सकते हैं? आकाश ने धीमी आवाज़ में पूछा। अपास ने अपना सिर हिलाया। उसकी आँखें डरावनी थीं। आकाश ने अपस पर नज़र डाली और फिर ग्रीन ईस्ट सी गॉड पर। आकाश को एहसास हुआ कि अपास सिर्फ़ पूर्वी सागर देवता की शक्ति के कारण नहीं डरा था। अपास एक सांप स्त्री थी। वह मेडुसा थी। ग्रीन ईस्ट सी गॉड एक चील था, उसका प्राकृतिक शिकारी। इसके अलावा ग्रीन ईस्ट सी गॉड कोई साधारण उकाब नहीं था। यह उकाबों का देवता था। इसमें एक पवित्र आभा और बिजली की शक्ति थी जो अपस की राक्षसी प्रकृति को भी पार कर सकती थी। बूम बूम। आसमान में घने बादल छा गए। बादल इतने घने थे कि ऐसा लग रहा था जैसे वे टपककर समुद्र को छू रहे हों। अभी कुछ समय पहले यह आकाश इतना साफ़ था। अब बादलों के दबाव और उमस से सांस लेना भी मुश्किल हो गया है। ऐसा लग रहा था मानो ऑक्सीजन खत्म हो रही हो। चलो चलें, गहरे नीले रंग के कपड़े पहने बुज़ुर्ग ने लाइकेन आफ्टरग्लो द्वीप की उन लड़कियों से कहा, जिन्होंने कुछ समय पहले आकाश के साथ यात्रा की थी। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की लड़कियाँ एक के बाद एक ग्रीन ईस्ट सी गॉड की पीठ पर कूद पड़ी।
शू जियाओ हुआ, जो अभी भी चट्टान पर था, आकाश की ओर मुड़ा। मास्टर, हमारी मदद करने के लिए धन्यवाद, उसने कहा। अगर बॉस जिन और अन्य लोगों ने प्राचीन मूर्तियों में से एक भी चुरा ली होती तो हम उन्हें लिचिंग आफ्टरग्लो द्वीप पर वापस नहीं ले जा पाते। तो तुमने मुझसे फिर झूठ बोला, आकाश ने कड़वी हँसी के साथ कहा। शुशियाओ हुआ ने कहा, हमने आपसे झूठ नहीं बोला। हमने बस यह सुनिश्चित किया कि अन्य लोग प्राचीन मूर्तियों को चुरा नहीं लेंगे, लेकिन हमने यह नहीं कहा कि हम उन्हें नहीं लेंगे। भगवान की निंदा के बारे में क्या? आकाश ने पूछा। उसने आकाश की ओर देखा और पाया कि घने बादल चमकने लगे थे और बिजली चमकने लगी थी। हालाँकि वे अभी कमज़ोर और दूर दिख रहे थे, फिर भी वह उनके इरादे और उनकी भयानक आभा को महसूस कर सकता था। भगवान की निंदा मौजूद थी। उसने कभी भी बिजली के तत्व को इतना शक्तिशाली नहीं देखा था। यह ऐसा था मानो हज़ारों वर्षों से समुद्र में कैद एक राक्षसी ड्रैगन जाग गया हो और उसने इस विशाल आर्द्र भूमि पर कब्जा कर लिया हो। इसीलिए हम भाग रहे हैं, शु हुआ ने कहा। नॉर्थ गार्ड किले में अभी भी कई जीवित लोग हैं। यह आप पर निर्भर है, मास्टर। क्या तुम वापस जाओगे और उन्हें अपना बचाव करने के लिए सूचित करोगे या अपना बदला लेने के लिए हमारे पीछे आओगे? हाँ हाँ हाँ। शू जियाओ हुआ की हँसी तब तक कमज़ोर होती गई जब तक वह खत्म नहीं हो गई। आकाश ने हरे पूर्वी सागर देवता की ओर देखा जो अभी भी आकाश में मंडरा रहा था। उन चांदी की जंजीरों ने उन्हें उड़ती बिजली के बोल्टों के हमले से बचाया। आकाश ने उनका पीछा नहीं किया। यदि वह नॉर्थ गार्ड किले में लोगों को चेतावनी देने के लिए वापस नहीं लौटा तो भगवान की निंदा उन सभी को मार डालेगी। आकाश को याद आया कि कुछ देर पहले वह बिजली के उन बोल्टों से घायल हो गया था। यदि यह उसे इतनी बुरी तरह से चोट पहुँचा सकता था तो किले में कई लोगों को जीवित रहने का मौका नहीं मिला। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की ये लड़कियाँ दुष्ट थीं। आकाश ने कहा, लिटिल लोच, मेरे पास तुम्हारे लिए स्वादिष्ट खाना है। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की खेती की आध्यात्मिक भूमि निश्चित रूप से मौजूद थी और आकाश इसके बारे में सोचना बंद नहीं कर सका। भले ही उसे अपनी क्षमताओं पर गहरा प्रभाव डालने के लिए उस द्वीप पर खेती करने का मौका नहीं मिलेगा, लेकिन आकाश इसे जाने नहीं दे सकता था। यदि वे इतने हृदयहीन होने वाले थे तो उन्हें उससे वफादार बने रहने की उम्मीद भी नहीं करनी चाहिए। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के बुज़ुर्गों ने अपने स्वार्थ में पहले भी एक मूर्ति चुराई थी और कई लोगों की जान जोखिम में डाल दी थी। फिर उन्होंने टोटेम को दोषी ठहराया और उस द्वीप पर चले गए जिसे अब लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप कहा जाता था। जब बड़ी बहन रुआन और शू जियाओ हुआ ने उसे कहानी सुनाई तो आकाश ने उन पर विश्वास कर लिया था। लेकिन अब जब उन्होंने इसके बारे में सोचा तो ऐसा नहीं करना चाहिए था। आकाश को मुक्ति के उनके प्रयास के बारे में उनकी कहानी पर विश्वास नहीं करना चाहिए था। उन्होंने खेद जताया और आकाश को विश्वास दिलाया कि वे वही गलती नहीं करना चाहते थे। उन्होंने शिकारियों को इन मूर्तियों का लालच न करने की सलाह देने का नाटक भी किया और उन्हें मिंगवू प्राचीन शहर को चुराने और खतरे में डालने से रोकने के लिए उनकी मदद मांगी। उनकी कहानी इतनी प्रभावशाली थी कि कोई भी, यहाँ तक कि आकाश भी, इससे प्रभावित हो जाएगा। आकाश ने पीछे सोचा और महसूस किया कि उसने कुछ महत्वपूर्ण बात को नजरअंदाज कर दिया है। वे लालची, दुष्ट और पापी थे। उनके बुज़ुर्गों ने पहले चोरी की थी और एक ऐसे द्वीप पर रहते थे जो बाहरी दुनिया से अलग और दूर था। वह एक पल के लिए भी कैसे विश्वास कर सकता था कि स्वार्थी बड़ों द्वारा पाली गई युवा लड़कियाँ कभी शुद्ध और दयालु हो सकती हैं।
अधिकांश लोगों ने दूसरों का मूल्यांकन इसी तरह किया। जब वे कोई चीज़ देखते थे, जिसे वे समझ नहीं पाते थे, तब तक वे अपने पूर्वाग्रह बना लेते थे जब तक कि वे उस चीज़ को समझने का प्रयास नहीं करते थे और किसी उचित निष्कर्ष पर नहीं पहुँच जाते थे। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की लड़कियाँ बहुत होशियार थीं। उन्होंने आकाश को किसी नतीजे पर पहुँचने के लिए मजबूर नहीं किया था। उन्होंने उसे अधूरा सच बताया था और उसे अपने पक्ष में निर्णय लेने के लिए सूक्ष्मता से प्रेरित करते हुए अपना निर्णय लेने की अनुमति दी थी। इस समय आकाश उनका पीछा नहीं कर सका। उसे नॉर्थ गार्ड किले में जाकर उन्हें चेतावनी देने की ज़रूरत थी। उन्होंने wings of dust and dawn को बुलाया। प्राचीन और महान आभा से भरे काले ड्रैगन पंखों की एक जोड़ी उसकी पीठ से फैली हुई थी। एक हल्के झटके के साथ हवाएँ चलने लगीं और लहरें उठने लगीं। तुम वापस जाओ, आकाश ने कॉन्ट्रैक्ट स्पेस में एक अंतर खोलते हुए कहा। अपास वापस नहीं गए। वह आगे बढ़ी और आकाश की पीठ पर उस जगह पर चढ़ गई जहाँ पंख उगे थे। उसने अपनी लंबी, पतली भुजाएँ फैलाईं और उसे पकड़ लिया। वह चाहती थी कि आकाश उसे अपनी पीठ पर बिठाकर उड़े। तुमने मेरी अच्छी, लंबी नींद में खलल डाला, इसलिए तुम्हें मुझे अपने साथ रखना होगा, अपास ने उसके कान में कहा। अपास का फिगर छोटा था इसलिए जब आकाश अपने ब्लैक ड्रैगन विंग्स फड़फड़ाता था तो वह बीच में नहीं आती थी। इतने पतले शरीर के बाद भी इतनी बड़ी, मुलायम छाती कैसे हो सकती है? क्या यह यूरोपीय रक्त के कारण था, या यह मेडुसा की अद्वितीय नस्लीय प्रतिभा थी? यह अफसोस की बात थी कि उसकी इतनी संवेदनशील पीठ और कंधे उनसे छू नहीं गए। उसे आश्चर्य हुआ कि अगर उसकी जगह उसकी हथेलियाँ और सिर होते तो कितना अद्भुत लगता। पहले तुम्हें मूर्ख बनाना इतना आसान नहीं था, बिग ब्रदर आकाश अपास मुस्कुराए। चमकीली धूर्त मुस्कान कुछ समय पहले की डरावनी अपासा से बिल्कुल विपरीत थी। ऐसी ही स्थिति मिस्र में भी हुई थी। अपास ने उस समय आकाश को लगभग धोखा ही दिया था जब वह मेडुसा से एक महिला में बदल गई थी। अंत में आकाश ने वैसे भी सब कुछ समझ लिया। अपास उस समय बहुत आश्चर्यचकित हुआ था। उसने कोई खामी नहीं दिखाई थी। उसने लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की उन लड़कियों की घटती हुई आकृतियों पर नज़र डाली। हालाँकि उनमें से कुछ बहुत आकर्षक और सुंदर थे, लेकिन उसने नहीं सोचा था कि उनकी सुंदरता की तुलना उससे की जा सकती है। तो उन्होंने आकाश को कैसे बेवकूफ़ बनाया? क्या ऐसा हो सकता है कि आकाश के लिए घरेलू महिलाओं की तुलना में विदेशी भूमि की महिलाएँ अधिक आकर्षक थीं? वह आश्चर्यचकित हुई। लेकिन यह अभी भी उसे इतनी आसानी से मूर्ख बनाने के लिए पर्याप्त नहीं होगा। आकाश एक शातिर व्यक्ति था। यदि उसके पास कुछ मामलों में कम अनुभव या ज्ञान है तो उसे धोखा देना आसान हो सकता है। लेकिन केवल खूबसूरत महिलाओं और अन्य किंवदंतियों के साथ उसे धोखा देना कठिन था। अन्यथा अपास ने उसे बहुत पहले ही मूर्ख बना दिया होता। क्या आपको यह स्वीकार करना मुश्किल लगता है कि महिलाओं का एक समूह जो आपकी तरह सुंदर नहीं है, उसने मुझसे जीत हासिल की? आकाश ने पूछा। अपास बड़बड़ाया। वैसे भी सभी पुरुष प्लेबॉय थे। सुंदर चेहरों और मीठी बातों से उन्हें मूर्ख बनाया गया। वह उसके प्रश्न का उत्तर देने में बहुत आलसी थी। लोग हमेशा बदलते हैं।
कई चीजें मेरे विचार और निर्णय बदल सकती हैं, आकाश ने कहा। तो फिर किस बात ने तुम्हें मूर्ख बना दिया? अपास ने पूछा। आकाश ने आपस के नन्हे चूतरों पर कसकर तमाचा मारा। वह इससे बचने के लिए बहुत धीमी थी। वह धीरे से कराह उठी। वह इतनी शर्मिंदा थी कि वह अपने सांप के दांत उसके कंधों में गड़ा देना चाहती थी और उस दुष्ट को जहर देना चाहती थी। आकाश मूर्ख नहीं था। उसे लगा था कि वह उनकी मदद करके सही काम कर रहा है। यह झांग शियाओ हो ही थे जिन्होंने आकाश को प्रभावित किया। उन्होंने हमेशा चीजों को मानने से पहले पूर्वाग्रह की पुष्टि करने पर जोर दिया। सत्यापन की प्रक्रिया में उन्हें उम्मीद थी कि उनका पूर्वाग्रह गलत होगा, लेकिन सकारात्मक सोचते हुए भी किसी को अन्य परिणामों के लिए खुद को तैयार करने की जरूरत है। आपस मैं तुम्हें बचाने के लिए मिस्र के सैन्य अड्डे पर जाने के लिए कुछ भी जोखिम उठा सकता था। मैंने इसी कारण से लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की उन लड़कियों की मदद की। आप उनसे बहुत अलग नहीं हैं। मैंने आपको और उन्हें बचाने की कोशिश की क्योंकि मेरा मानना है कि अच्छी चीजें मौजूद हैं। भले ही सबूत मुझे सीधे तौर पर परेशान कर रहे हों, मुझे उम्मीद थी कि मैं सही काम कर सकता हूं, आकाश ने समझाया। आप हमेशा मेरी ओर अपनी आस्तीन में एक इक्का रखते हैं, है ना? अपास ठंडे स्वर में मुस्कुराया। मेरे पास कोई विकल्प नहीं है, फीमेल फिटले। आपको असहज महसूस करने की जरूरत नहीं है। मैंने उन लड़कियों के लिए भी ऐसा ही किया, आकाश ने जवाब दिया। आप उनकी ओर भी अपनी आस्तीन में एक इक्का रखें। क्या आप यह भी जानते हैं कि लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप कैसे खोजा जाता है? नरकट से भरी आर्द्रभूमि में एक काली काली पंख छाया बह गई। नरकटों का समुद्र अलग हो गया और दो घास के मैदान जो विपरीत दिशाओं में थे, प्रक्षेप वक्र के पीछे बन गए। भगवान की निंदा बहुत शक्तिशाली थी। इससे बचने के लिए आकाश ने जानबूझकर कम ऊंचाई पर उड़ान भरी। उसके सिर के ऊपर के बादल लगभग शुद्ध काले हो गए और बादलों की भयानक मोटाई को छंटना असंभव लग रहा था। इसमें महीनों भी लग सकते हैं। वे बिजली के बोल्ट अक्सर काले बादल में छेद कर जाते हैं। आकाश से पांच किलोमीटर से भी कम दूरी पर एक ऐसा छेद था जो उल्टा लटका हुआ रसातल जैसा लग रहा था। घनी बिजली एक साथ प्रकट हुई और गायब हो गई। कभी कभी वे गहरे लाल रंग के होते थे, कभी कभी सफेद और कभी कभी वे आतिशबाजी की तरह दिखते थे जो पूरे आकाश को रोशन कर देता था। उन्होंने घास के समानांतर उड़ते हुए आकाश की छोटी आकृति को भी प्रतिबिंबित किया। भगवान की निंदा उन्मत्त हो रही थी। मिंगवो प्राचीन शहर की प्राचीन मूर्तियां उस शांतिपूर्ण भूमि पर प्राचीन देवताओं द्वारा छोड़ा गया खजाना हो सकती हैं। जब किसी ने उन्हें चुरा लिया तो सभी को परमेश्वर के क्रोध का सामना करना पड़ा। उसे जल्द से जल्द नॉर्थ गार्ड किले तक पहुंचना था। यदि बिजली के बोल्ट नॉर्थ गार्ड किले में घुस गए तो वे शहर के लोगों के साथ साथ पूरे नॉर्थ गार्ड किले को मिटा देंगे। सतर्क रहें, नॉर्थ गार्ड किले की रक्षात्मक दीवार से भूरे सैन्य वर्दी में एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति चिल्लाया। इस प्रयास से उसकी दाढ़ी हिल गई। क्या हुआ? क्या महासागर राक्षसों का एक बड़ा समूह आ रहा है? यह जमीन है। महासागरीय दानव इसका लाभ उठाने में सक्षम नहीं हो सकते हैं।
अगर महासागर के दानव नॉर्थ गार्ड किले पर कब्जा कर लेते हैं तो लिचेंग द्वीप के पास हमारे रहने के लिए जमीन का एक भी टुकड़ा नहीं बचेगा। हम यहाँ इसलिए रहते हैं क्योंकि हम किसी खास आधार शहर में बेतरतीब पुनर्वास घर में नहीं रहना चाहते। नॉर्थ गार्ड किले में एक सेना तैनात थी। यह सेना मूल रूप से लिचेंग शहर की सुरक्षा के लिए तैनात थी। लेकिन लिचेंग शहर समुद्र के पानी में डूबा हुआ था। इसलिए उन्होंने नॉर्थ गार्ड किले को थोड़ी ऊंची जमीन पर बनाया। यह फुजियान क्षेत्र के शेष कुछ रहने योग्य शहरों में से एक था। यहाँ केवल जादूगर ही बचे थे। करीब 20 किलोमीटर दूर लिचेंग शहर जलमग्न हो गया था। यदि महासागर के दानवों ने अंतिम नॉर्थ गार्ड किले पर कब्जा कर लिया तो सैनिक जो अपने घरों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे, अपनी मृत्यु तक महासागर के दानवों से लड़ेंगे। एक तूफान हमारे पास आ रहा है और यह पहले से सौ गुना ज्यादा तेज है, अनुभवी जनरल ने कहा। तभी आसमान से बिजली गिरी। बिजली रक्षात्मक दीवार के कोने पर गिरी थी। कठोर चट्टानों से बनी दीवार टुकड़े टुकड़े हो गई। धूसर सफेद धूल हवा में घूम गई और नॉर्थ गार्ड किले की ओर उड़ गई। युद्धकर्ता स्तब्ध रह गए। वे कई वर्षों से लिचेंग शहर में थे, लेकिन इतनी भयंकर और नुकसानदायक बिजली कभी नहीं देखी थी। चौक पर मौजूद लोग घबरा गए। कुछ लोगों को चिढ़ थी। उन्होंने सोचा कि किसी बिजली तत्व जादूगर ने नियम तोड़ दिए हैं और यह तबाही मचा रहा है। यह एक आपातकाल है। हमें खाली करने की जरूरत है। वयोवृद्ध जनरल को एहसास हुआ कि यह कोई सामान्य तूफान नहीं था। बूम बूम बूम। बिजली के कड़कने की आवाज ने अनुभवी जनरल की चीख पर काबू पा लिया। नॉर्थ गार्ड किले के बाहर बंजर भूमि में मिट्टी और पत्थर बिखरे हुए थे और पेल वांडरिंग ड्रैगन बंजर भूमि में जंगल में प्रवेश कर गया। बिजली के बोल्टों से निकली चिंगारी ने कुछ ही सेकंड में कई सौ मीटर के पौधों और पेड़ों को जला दिया। नॉर्थ गार्ड किले के बाहर अधिक से अधिक बिजली के बोल्ट दिखाई देने लगे। उन्होंने निरंतर भूमि पर आक्रमण किया। पौधे, पेड़ और चट्टानें नष्ट कर दी गईं और जला दी गईं। जानवर घबराकर भाग गए। बिजली के झटके लगातार जारी थे और जल्द ही जानवर जलकर राख हो गए। नॉर्थ गार्ड किले में लोगों ने इसे देखा तो कांप उठे। हालांकि लिचेंग शहर में बहुत अधिक तूफान आते थे, लेकिन उन्होंने कभी इतना भयंकर तूफान नहीं मारा था, खासकर जहां लोग रहते थे। बिजली के बोल्टों ने सैकड़ों किलोमीटर की समतल तटीय मिट्टी को नष्ट कर दिया। जो बोल्ट टकराए उससे एक बड़ा काला छेद बन गया। यदि सैकड़ों बिजली के बोल्ट एक साथ गिरे तो वे पहाड़ों और जंगलों को भारी नुकसान पहुंचाएंगे। नॉर्थ गार्ड किले में कम से कम दसियों हजार लोग रहते थे। हालांकि नब्बे प्रतिशत निवासी जादूगर थे, लेकिन जब उन्होंने ऐसा दृश्य देखा तो वे चौंक गए। सेना ने ग्रेट बैरियर फॉर्मेशन की स्थापना की थी। वह हल्के बैंगनी रंग का आवरण था। उस पर सुनहरी रोशनी तरंगित हो रही थी। अतीत में नॉर्थ गार्ड किले को कवर करने वाली ऐसी बाधा ने लोगों को सुरक्षा की भावना दी थी जब महासागर राक्षसों ने हमला किया था। लेकिन जब परमेश्वर की निंदा का सामना करना पड़ा तो किसी हमले का सामना करने के लिए बाधा बहुत पतली लग रही थी। बूम! स्वर्ग में किरण के समान एक बिजली का खंभा अनायास ही पृथ्वी पर गिर पड़ा। इसके अविश्वसनीय आकार ने लोगों को ऐसा महसूस कराया जैसे यह आकाश को भी सहारा दे सकता है।
यह नॉर्थगार्ड किले के केंद्र से टकराया। पतली बाधा को छेद दिया गया। विनाशकारी बिजली के बोल्ट ने सब कुछ कुचल दिया और नॉर्थगार्ड किले को हिलाकर रख दिया। कुछ जादूगर जो इसके निकट थे, राख में बदल गए। टलना कोई चिल्लाया। चकाचौंध चमक के बीच लोगों की नज़र एक काले पंखों वाली आकृति पर पड़ी। यह काले पपड़ियों से ढका हुआ था और राजसी लग रहा था। वह विनाशकारी बिजली के खंभे की ओर दौड़ा। भीड़ दूर चली गई, लेकिन यह भयानक चुंबकीय विस्फोट की ताकत थी जिसने उन्हें उठा लिया। शहर की इमारतें, सड़कें और भीड़ एक तरफ़ बिखर गईं। वे शक्तिहीन थे। वयोवृद्ध जनरल स्तब्ध रह गया। वह उन कुछ लोगों में से एक था जो इस बिजली के खंभे से नहीं उड़ा था। लंबे समय तक चलने वाली तूफानी ऊर्जा का सामना करते हुए वह बहादुरी से शहर के केंद्र की ओर चला। नॉर्थगार्ड किले के केंद्र में एक किलोमीटर से अधिक व्यास का एक बड़ा छेद था। इसकी दरारें और भी दूर तक फैली हुई थीं। वे रक्षात्मक दीवार सहित पूरे नॉर्थगार्ड किले में फैल गए। रक्षात्मक दीवार की दरारों के माध्यम से वे बाहर के तबाह जंगल को देख सकते थे। जिस ऊर्जा ने सब कुछ उड़ा दिया था, वह शक्तिशाली बिजली के बोल्ट से उत्पन्न तूफानी ऊर्जा के कारण था। यह ऊर्जा नॉर्थगार्ड किले को पलटने के लिए पर्याप्त थी, इसलिए विनाशकारी बिजली के खंभे की पूरी शक्ति और भी अधिक शक्तिशाली होनी चाहिए। हालाँकि अनुभवी जनरल आश्चर्यचकित थे कि कोई ऐसी विनाशकारी ऊर्जा को रोकने में कामयाब रहा था। उन्होंने ऊर्जा को नॉर्थगार्ड किले को नष्ट करने से रोक दिया था। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या वह व्यक्ति अभी भी जीवित है। वयोवृद्ध जनरल केंद्र में बने छेद की ओर चला गया। उसके पीछे कुछ लड़ाके और शिकारी भी चल रहे थे। वे सभी जानना चाहते थे कि उन्हें किसने बचाया है। तेज हवा ने बोल्ट और धूल के धुएँ को नॉर्थगार्ड किले के हर कोने में उड़ा दिया। चीज़ें स्पष्ट हो गईं। बड़े छेद में एक काली आकृति थी, वह झुक गया और धीरे धीरे ज़मीन पर पड़े मलबे से ऊपर चढ़ गया। ऐसा ज़रूर लग रहा था कि उसे हिलने डुलने में बहुत कठिनाई हो रही थी, लेकिन वह अभी भी जीवित था। अरे बाप रे! क्या वह बिजली देवता का पुत्र है? किसी ने चिल्लाकर कहा। जैसे ही वह अंधेरी आकृति बिजली के खंभे की ओर बढ़ी, उन्हें यकीन हो गया कि यही वह व्यक्ति है जिसने बिजली को रोका था और उन्हें बचाया था। वह बिजली का खंभा इतना शक्तिशाली था कि हज़ारों लोगों को मार सकता था और पूरी भूमि को मिटा सकता था। जिस व्यक्ति ने इसे ब्लॉक किया था, वह वास्तव में सामान्य नहीं हो सकता। खांसी खांसी, क्या वहाँ पानी है? वह आदमी लड़खड़ा गया। मैं क्या वह वह व्यक्ति नहीं है जिसने ब्लॉक किया था? एक हट्टे कट्टे आदमी ने कहा। वह अभी भी आंधी के कारण टूटा हुआ धूप का चश्मा पहने हुए था। उसके धूप के चश्मे में अब कोई लेंस नहीं था। नॉर्थगार्ड किले में सबसे मज़बूत। फैन जियोंग को याद आया कि एक युवक ने अहंकारपूर्वक नॉर्थगार्ड किले में सबसे मज़बूत शिकारी होने के बारे में एक संदेश प्रकाशित किया था जो एक टीम की तलाश में था। उस समय फैंग जियोंग ने इसका मज़ाक उड़ाया था। लेकिन जब फैंग जियोंग ने उस व्यक्ति को लड़खड़ाते हुए छेद से बाहर निकलते देखा तो वह उसे अच्छी तरह से देखने के लिए आगे बढ़ा। यह वो था। इसमें कोई संदेह नहीं है कि आप वास्तव में नॉर्थगार्ड किले के सबसे मज़बूत आदमी हैं।
मास्टर, आप आखिरकार डींगे नहीं मार रहे थे। फैन जियोंग जल्दी से ऊपर चला गया। उसने आकाश को गड्ढे से बाहर निकालने में मदद की और दूसरों पर चिल्लाया। पानी, जल्दी। पानी कहाँ है? क्या तुमने उसे यह मांगते हुए नहीं सुना? किसी ने आकाश की ओर साफ पानी का गिलास थमाया। उसने कृतज्ञतापूर्वक इसे स्वीकार कर लिया और इसका आधा हिस्सा अपने शरीर पर डाला और बाकी पी लिया। धन्यवाद ब्लैक ड्रैगन सम्राट, आकाश ने धन्यवाद कहा। धन्यवाद आशारुया। ब्लैक ड्रैगन कवच के बिना आकाश बहुत पहले ही मर चुका होता। आकाश की अलौकिक शक्ति थंडर होल थी। इसने उसकी बिजली प्रतिरोध और अवशोषण क्षमताओं को सामान्य लाइटनिंग एलिमेंट मैजेस की तुलना में कई गुना अधिक मजबूत बना दिया। एक राक्षसी शरीर और बिजली के तानाशाह के साथ यहां तक कि एक तीसरे स्तर का सुपर लेवल बिजली तत्व जादूगर भी उसे नहीं मार सका। लेकिन विनाशकारी बिजली का खंभा, ब्लैक ड्रैगन कवच की जादुई प्रतिरक्षा अजेय थी। यह आकाश को बचा सकता है, भले ही निषिद्ध अभिशाप ने उस पर हमला किया हो। दुर्भाग्य से वह जादुई प्रतिरक्षा का उपयोग एक अवधि तक केवल एक बार ही कर सका। जनरल, भगवान की निंदा कुछ समय तक रहेगी। अगला तो और भी गंभीर होगा। हमें इसका विरोध करने के लिए नॉर्थगार्ड किले के सभी जादूगरों को एक साथ इकट्ठा करना होगा, आकाश ने भूरी सैन्य वर्दी में अधेड़ उम्र के व्यक्ति से कहा। बिल्कुल, मैंने आदेश दे दिया है, लेकिन अगर ऐसा कुछ दोबारा होता है तो हम शायद इसका विरोध नहीं कर सकते, अनुभवी जनरल ने कहा। मैं आप लोगों की मदद करूंगा। यह एक आपातकालीन स्थिति थी, इसलिए मैं भाग गया। यदि मेरे पास तैयारी के लिए समय है तो मुझे इसे सीधे अपने शरीर से अवरुद्ध करने की आवश्यकता नहीं है। शिकारी समूहों में जो भी आधिकारिक है, कृपया अधिक से अधिक शिकारियों को इकट्ठा करें, आकाश ने कहा। मैं यह करूंगा, फैंग जियोंग ने अपनी छाती थपथपाते हुए कहा। ठीक है, कृपया मुझे उच्च साधना वाले कुछ लाइटनिंग एलिमेंट मैच चुनने में मदद करें। मुझे अपनी बिजली की ऊर्जा को रिचार्ज करने की जरूरत है, आकाश ने कहा। अपनी बिजली की ऊर्जा को रिचार्ज करें, फैंग जियोंग भ्रमित था। हर तरफ बिजली चमक रही थी। उसे अन्य जादूगरों से रिचार्ज कराने की आवश्यकता क्यों होगी? मैं बिजली से बिजली पर हमला करने जा रहा हूं। हालांकि फैंग जियोंग को नहीं पता था कि आकाश क्या करने जा रहा है, उसने वैसा ही किया जैसा उसे निर्देश दिया गया था और शिकारियों को इकट्ठा किया। तूफान ने अनियमित अंतराल पर हमला किया। क्षण भर पहले का वज्र स्तंभ कुछ समय तक एक ही स्थान पर आक्रमण नहीं करेगा। वयोवृद्ध जनरल चाहते थे कि सभी लोग खाली हो जाएं, लेकिन तूफान ने सैकड़ों किलोमीटर भूमि को कवर कर लिया, इसलिए नॉर्थगार्ड किले के बाहर और भी खतरनाक होगा। जादूगर एक ही स्थान पर नहीं थे। यदि वे बिखरे हुए होते तो तूफान से प्रभावित क्षेत्र बड़ा होता, लेकिन इसे झेलने की उनकी क्षमता कमजोर होती। यदि वे सेना में शामिल हो जाते तो उनके नॉर्थगार्ड किले में जीवित रहने की अधिक संभावना होती। मास्टर, बिजली तत्व के जादूगर सभी यहाँ हैं। अगर आपको किसी और चीज की जरूरत हो तो मुझे जरूर बताएं। वे तो वैसे भी आपके प्रशंसक बन गए हैं। फैंग जियोंग मुस्कुराया। आकाश ने देखा कि उसकी अपेक्षा से कम लाइटनिंग एलिमेंट जादूगर थे। बिजली के जादूगर को खोजने की संभावना अन्य तात्विक जादूगरों की तुलना में कम थी। मध्यवर्ती और उन्नत जादूगरों की संभावना बढ़ाने वाले मार्गदर्शक पत्थरों के बावजूद बिजली तत्व जादूगर जल तत्व, प्रकाश तत्व, पवन तत्व और पृथ्वी तत्व जादूगरों से कम थे। ऐसा लगता है जैसे मेरे पास हैंड्स ऑफ टिंगमो का उपयोग करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है।
फैंगजियोंग, कृपया उच्च साधना और मज़बूत विनाशकारी शक्ति वाले कुछ जादूगरों को ढूँढने में मेरी मदद करें, आकाश ने कहा। इसे मेरे ऊपर छोड़ दो। फैंगजियोंग के पास खड़े लाइटनिंग एलिमेंट मैजेस ने एक घेरा बनाया। वे नहीं जानते थे कि आकाश क्या करना चाहता है, लेकिन वे आज्ञाकारी थे और मदद करने को तैयार थे। जिसने भी आकाश को बिजली के खंभे का सामना करते हुए देखा था, वह उसका सम्मान करता था। आकाश ने कहा, अपने सबसे शक्तिशाली विनाशकारी बिजली तत्व जादू का प्रयोग करें और मुझ पर हमला करें। बिजली तत्व के जादूगरों ने असमंजस में एक दूसरे को देखा। क्या बिजली गिरने से मालिक अपनी सुधबुध खो बैठा था? क्या होगा अगर हम अंतः आपको नुकसान पहुंचाएँ? एक गोरी चमड़ी वाले व्यक्ति ने कहा। यहाँ तक कि विनाशकारी बिजली का खंभा भी उसे नहीं मार सका। चलो जैसा वह कहता है वैसा ही करें। हाँ, उसके पास कोई योजना होनी चाहिए। फैनजियोम कई जादूगरों के साथ फिर से पहुँचे जिनके पास उच्च खेती थी। जब उन्होंने देखा कि कुछ देर पहले हुई घटना के बाद भी आकाश को कोई चोट नहीं आई तो वे प्रभावित हुए। तुम सब उनके साथ मिलकर मुझ पर हमला कर सकते हो। मैं आपकी विनाशकारी ऊर्जा को अवशोषित करना चाहता हूँ, आकाश ने कहा। क्या हमें अलग अलग जादू का उपयोग करने की ज़रूरत है? हाँ, यह तब तक ठीक है जब तक आप मौलिक जादू का उपयोग करते हैं। हालाँकि आप इसे बहुत बार उपयोग नहीं कर सकते। मुझे डर है कि मेरा मैजिक टूल इसे कायम नहीं रख पाएगा। हालाँकि यह लाइटनिंग एलिमेंट जादू पर लागू नहीं होता है। आप जितना चाहें मुझ पर लाइटनिंग एलिमेंट जादू से हमला कर सकते हैं। आकाश ने अपनी शर्ट के बटन खोले और लाइटनिंग एलिमेंट मैजेस के सभी हमलों को स्वीकार कर लिया। उनमें से अधिकांश झिझके, लेकिन जब उन्होंने देखा कि आकाश भयानक बिजली के बोल्टों को सोख रहा है तो उन्होंने वैसा ही किया जैसा उनसे कहा गया था। बूम बूम। नॉर्थ गार्ड किले पर कई बार बिजली गिरी, जिससे शहर हिल गया। हमला काफ़ी देर तक चला। अनुभवी जनरल ने ऐसी बिजली के बोल्टों का विरोध करने के लिए सेना को इकट्ठा किया था, लेकिन कुछ रक्षा जादूगर बेहोश हो गए और अन्य उड़ गए। वे दर्द से चिल्लाए, जरा ठहरिए, मैं एक सहायक को बुलाऊँगा। आकाश ने प्राचीन जादुई पोर्टल खोला। जादूगर रुके और आकाश की ओर देखा। आसन्न मृत्यु और विनाश से हर कोई भयभीत था, लेकिन वे अपनी सारी उम्मीदें अकेले आकाश पर नहीं लगा सकते थे। वह एक ही आदमी था। प्राचीन रायजूर। आकाश ने प्राचीन जादू पोर्टल खोला और रायजू को फिर से बाहर जाने दिया। रायजू के प्रकट होते ही हर कोई आश्चर्य से चिल्ला उठा। यह एक प्राचीन मौलिक भावना थी जो थाउज़ेंड ट्राइब एल्फ टॉवर के कैडर स्तर पर भी थी। बिजली के बोल्ट आपस में जुड़े हुए थे और बिजली का तत्व बहुत तीव्र था। वर्तमान में रायजू एक पूर्णत्या औसत शासक था। यह एक रहस्यमय प्राचीन बिशप की तरह आकाश के पास खड़ा था। यह महान और गंभीर लग रहा था। बिजली की ऊर्जा अभी के लिए पर्याप्त होनी चाहिए, आकाश ने सबकी तरफ़ देखा। उन बिजली तत्व जादूगरों और रायजू ने विनाशकारी ऊर्जा उत्पन्न की और आकाश पर एक साथ हमला किया। जादुई बिजली ने एक अत्यंत चमकदार बैंगनी प्रकाश संरचना का निर्माण किया। यह एक लाइटनिंग एलिमेंट मैजिक मशीन जैसा दिखता था। वे गैर बिजली तत्व रंगीन तात्विक जादू टिंगमो के हाथों से गुजरने के बाद बिजली की ऊर्जा बन गए। वे सभी उसके शरीर के चारों ओर थंडर होल के माध्यम से अवशोषित हो गए थे। थंडर होल अनंत नहीं था। इसकी भी एक सीमा थी। हालाँकि जब तक आकाश अपने द्वारा अवशोषित ऊर्जा की मात्रा को नियंत्रित करता है, तब तक वह कैप्चर की गई बिजली की ऊर्जा को अपने शरीर में झेल सकता है और संग्रहित कर सकता है।
बूम बूम बूम। काले बादलों में एक सफ़ेद पंजा दिखाई दिया। यह एक पतले और लंबे बाँस के पंजे से एक विशाल पंजे में बदल गया। इस पंजे के सामने नॉर्थ गार्ड किला किसी बच्चे के खिलौने जैसा लग रहा था। अरे नहीं, हम बर्बाद हो गए हैं। मैं अभी मरना नहीं चाहता। आह मो, कुछ बात थी जो मैं तुम्हें लंबे समय से बताना चाहता था। वास्तव में नॉर्थ गार्ड किले के लोग घबरा गए। हर किसी को एहसास हुआ कि यह विशाल पंजा बिजली उनकी प्रिय हर चीज़ को नष्ट कर सकती है। कुछ मिनट पहले बिजली के विशाल पंजे की चपेट में आने से पास का एक बड़ा पहाड़ धूल में बदल गया था। गर्जन। तभी शहर के केंद्र में एक बड़े गड्ढे में एक व्यक्ति दहाड़ने लगा। उन्होंने राजसी ब्लैक ड्रैगन कवच पहने एक व्यक्ति को आकाश की ओर मुक्का मारते देखा। पर्पल लाइट फॉर्मेशन ने उसे घेर लिया। चिंगारियाँ चकाचौंध कर देने वाली थीं। मुक्का अपने आप में ज़बरदस्त लग रहा था। इसे हज़ारों बैंगनी ड्रैगन से बनाया गया था। मुक्का आकाश में उठा और बिजली के विशाल पंजे से टकराया। अचानक चिंगारी ने आकाश को भर दिया और उसे रोशन कर दिया। यह दुनिया की सबसे बड़ी आतिशबाजी थी। बिजली बिखरी और छाते की तरह नॉर्थ गार्ड किले के चारों ओर हर दिशा में गिरी। बिजली लगातार टिमटिमाती रही। जो लोग नॉर्थ गार्ड किले में रहते थे, वे इसे अपने जीवनकाल में कभी नहीं भूलेंगे। जब परमेश्वर की निंदा ने उनके घर को लगभग नष्ट कर दिया था तो आकाश में एक बिजली गिरी और उसका प्रतिकार किया। और वह व्यक्ति जिसने इसे प्रबंधित किया, वह वास्तव में कितना मज़बूत था। आकाश ने अपनी दुखती बाह को हिलाया। उन्होंने अभी तक पर्पल लाइट फॉर्मेशन नहीं छोड़ा है। वह जानता था कि परमेश्वर की निंदा जारी रहेगी। नॉर्थ गार्ड किला अभी भी सुरक्षित नहीं था। आकाश ने आकाश पर आक्रमण जारी रखा। बैंगनी घूंसे एक के बाद एक उठे और नॉर्थ गार्ड किले के ऊपर घने बादलों पर हिंसक हमला किया। आकाश में अत्यंत चमकीली बिजली की चिंगारी की एक बड़ी श्रृंखला टिमटिमा रही थी। यह आधी रात थी और फिर भी बिखरी हुई बिजली ने आकाश को दिन के उजाले में रोशन कर दिया। आकाश लगातार विद्युत तत्वों का विस्फोट कर रहा था। बादलों में बिजली के कई तत्व मौजूद थे। वे बिजली के विशाल बमों की तरह थे, जो किसी भी समय फटने का इंतज़ार कर रहे थे। यहाँ तक कि अगर बिजली का एक छोटा सा बोल्ट भी वहाँ से गुजर जाए तो इस क्षेत्र में एक भयानक विस्फोट हो सकता है। आकाश नॉर्थ गार्ड किले के ऊपर बिजली के सभी तत्वों को एक साथ विस्फोट करना चाहता था। उसने उन्हें आकाश और आसपास के क्षेत्रों में अपना क्रोध प्रकट करने दिया, लेकिन नथगार्ड किले को नष्ट करने की अनुमति नहीं दी। उसे बिजली के बोल्टों को दूसरी दिशा में निर्देशित करने की आवश्यकता थी। आकाश ने बिजली के बोल्टों पर बिजली के बोल्टों से हमला कर दिया। यह बिजली के तत्वों को बढ़ाने के लिए नहीं था, बल्कि किले पर हमला करने से बचने के लिए आसपास के बिजली के तत्वों का उपयोग करने के लिए था। यह तरीका वास्तव में व्यावहारिक था। थोड़ी देर के बाद नॉर्थ गार्ड किले के ऊपर बादल छंट गए। सैकड़ों किलोमीटर दूर बंजर भूमि पर बिजली गिरती रही और चिंगारियों ने आकाश को रोशन कर दिया। केवल नॉर्थ गार्ड किले को ही बचाया गया था। आकाश में अभी भी कुछ बिजली चमक रही थी, लेकिन वे सामान्य थीं, जो बहुत विनाशकारी नहीं थीं। नॉर्थ गार्ड किले के लोगों को राहत मिली। अचानक आकाश अकेला आदमी नहीं लग रहा था। ऐसा लग रहा था मानो वह अकेले ही पूरे आकाश और नॉर्थ गार्ड किले को संभाल सकता है।
वह वास्तव में नॉर्थ गार्ड किले का सबसे ताकतवर आदमी था। नॉर्थ गार्ड किले में लोग खुशी से झूम उठे। वे परमेश्वर की निंदा से बचकर खुश थे। वे ब्लैक ड्रैगन आर्मर में अजनबी का सम्मान और प्रशंसा करते थे। उन्होंने उन्हें बचाया था। यदि वह न होता तो वे सभी मर गए होते। मास्टर आकाश, आपको आराम करना चाहिए। बाकी हम पर छोड़ दो, हम पूरी तरह से बेकार नहीं हैं। हम यहाँ से किले की सुरक्षा सुनिश्चित कर सकते हैं। फैन जियोंग ने आकाश को थोड़ा पानी और एक गीला तौलिया दिया। तो ठीक है। अगर कोई बिजली का झटका लगे तो मैं राइजू को यहीं छोड़ दूँगा। लियू हे, यहाँ आओ और मास्टर आकाश को कहीं ले जाओ जहाँ वह आराम कर सके। आपको उसकी अच्छी सेवा करनी चाहिए और सुनिश्चित करना चाहिए कि उसे आराम मिले, फैंग जियोंग ने एक महिला जादूगर से कहा। महिला जादूगरनी आकाश के पास पहुँची। उसने उससे फ्लर्ट किया और कहा कि वह उसकी देखभाल करके खुश है। हालाँकि तभी एक और विलोवी महिला सामने आई और आकाश का समर्थन किया। मैं उसका ख्याल रखूँगा, इसलिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अपास ने ठंडे स्वर में कहा। लियू हे और फैंग जियोंग शर्मिंदा दिखे। फैंग जियोंग ने अपास पर नज़र डाली क्योंकि उसने इतनी खूबसूरत महिला पहले कभी कहीं नहीं देखी थी। उसे एहसास हुआ कि वह आकाश के साथ यहाँ पहुँची है। फैंग जियोंग ने देखा कि अपास थके हुए आकाश को सहारा दे रहा है और उसे घटनास्थल से दूर ले जा रहा है। फैंग जियोंग ने मंजूरी दे दी। उसने सोचा कि एक नायक के साथ वास्तव में एक सुंदरता होनी चाहिए। वह लियू हे की ओर मुड़ा। ठीक है। आप हमेशा मेरा ख्याल रख सकते हैं। लियू हे ने उस पर अपनी आँखें घुमाई। उसने घृणा से कहा, जब तुम नॉर्थ गार्ड किले में सबसे मज़बूत आदमी बन जाओगे तो मुझे ढूँढने आओ। अपास ने आकाश को पत्थरों से बने एक साधारण घर में निर्देशित किया। वह बाँस के बिस्तर पर लेट गया। अपास ने उसे लेटने में मदद की। उसने उसे घूर कर देखा। उसने न तो उसे पानी दिया और न ही सांत्वना दी। आकाश चाहता था कि लियो उसकी देखभाल करने के लिए यहाँ मौजूद रहे। क्या मैं सचमुच उससे अधिक बदसूरत हूँ? अपास ने आकाश के विचारों को भांप लिया। वह गुस्से में थी। एप्स खूबसूरत थी। उनकी शक्ल के मामले में उन्हें कोई नहीं हरा सकता। वह जानती थी कि आकाश को बहुत सी महिलाओं ने बहकाया था और वह ऐसा करने को तैयार हो गया। लेकिन उसे कभी नहीं। इससे अपास दुखी हो गया। आकाश की मोहक केवल मैं ही होनी चाहिए, उसने सोचा। तुम जहरीली हो, आकाश मुस्कुराया। इससे अपास की हालत और बिगड़ गई। वह उसके पास पहुँची और उसकी बाह पर काट लिया। लिपस्टिक के छोटे छोटे दागों के साथ दांतों के निशानों की एक कतार आकाश की बाह पर लगी हुई थी। अपास ने अपने जहरीले दांतों का इस्तेमाल नहीं किया था। आकाश बस हंस पड़ा, वह कैसे हार मान सकता है? वह जानता था कि वह उसे पसंद करती है, लेकिन वह यह भी जानता था कि वह एक सांप महिला थी। जानवरों में सांप सबसे अधिक ठंडे खून वाले होते थे। चाहे उन्हें किसी के प्रति कितना ही स्नेह क्यों न हो, फिर भी जरूरत पड़ने पर वे उसे खाने से नहीं हिचकिचाते। नागवंश की स्त्रियाँ अपने प्रेमियों के प्रति अधिक वफादार नहीं होती थीं। पश्चिमी देशों में मेडुसा बहुत कामुक था। पुरुष केवल प्रजनन और आनंद के साधन मात्र थे।
वे केवल स्वयं से प्रेम करते थे। आह, अपास चिल्लाया और पीछे हट गया। तुम मुझे विद्युतीकृत क्यों कर रहे हो? अपास ने गुस्से में वह गीला तौलिया उसके चेहरे पर फेंक दिया जिसका उपयोग वह उसे साफ करने के लिए कर रही थी। क्या? मैंने नहीं किया। आकाश ने उसके शरीर की ओर देखा। बिजली की छोटी बैंगनी गेंदें उसकी त्वचा पर मंडरा रही थीं, जहां अपास ने उसे गीले तौलिए से पोंछा था। वे उसकी त्वचा पर कूद पड़े, वह उन्हें नियंत्रित करने में असमर्थ था। शत, मेरा लाइटनिंग एलिमेंट स्टार सी नियंत्रण से बाहर है। तुम्हारा शरीर थक गया है। यदि आप अपने स्टार सागर का विस्तार नहीं करते हैं तो आप विस्फोट करने जा रहे हैं और उम्मीद है मृत हो जाएंगे, अपास ने कहा। यह भी हो सकता है कि सुपर लेवल के दूसरे स्तर की बाधा टूटने वाली हो। आकाश घबराया हुआ और उत्साहित था। भगवान की निंदा पूरी तरह से बेकार नहीं लगती थी। जब उसने इसकी असीम ऊर्जा को अवशोषित कर लिया तो इसने उसके थंडर होल की सीमा में एक सफलता हासिल की। जब उसके थंडर होल का विस्तार हुआ तो ऐसा लगा कि उसकी शिरोबिंदु खुल गई है। जैसे जैसे और अधिक शिरोबिंदु खुलते गए, उसकी ताकत बढ़ती गई। आकाश को पता ही नहीं चला कि उसके शरीर के थंडर होल्स एक बार फिर खुल गए हैं। जाहिरा तौर पर जुड़े हुए थंडर होल्स की संख्या उसकी रक्त वाहिकाओं की संख्या के समान थी। उसके शरीर के हर हिस्से में अनगिनत बिजली की ऊर्जा प्रवाहित हो रही थी। आकाश ने अपने आंतरिक शरीर को देखा और पाया कि थंडर होल हर जगह थे। ऐसा लग रहा था कि उनका शरीर पूरी तरह से बदल गया है और एक मानव सर्किट बोर्ड में बदल गया है। कुछ बदलाव के साथ यह एक यांत्रिक जानवर में बदल सकता है। उसकी अलौकिक शक्ति, थंडर होल्स का परिवर्तन उसके दूसरे स्तर के स्टार सागर को तोड़ रहा था। आकाश बहुत खुश था। उस पर पूरी तरह से बिजली गिरने की अनुमति देना व्यर्थ नहीं था। आखिरकार मजबूत अवरोध ढीला हो रहा था। हालांकि अवरोध के ढीले होने का मतलब यह नहीं था कि वह तुरंत तीसरे स्तर पर आगे बढ़ जाएगा, यह निश्चित रूप से एक कदम आगे था। अपास ने आकाश से दूर रहने का फैसला किया। वह एक खराब हाई वोल्टेज बिजली के बक्से की तरह था जो कभी कभी बिजली के रिसाव का कारण बन सकता था और उसके पास मौजूद किसी भी व्यक्ति को झटका दे सकता था। लेकिन उसने उसे नहीं छोड़ा। उसे उस पर नजर रखने की जरूरत थी ताकि वह अपनी बिजली से दूसरों को चोट न पहुंचाए। किले में लोगों को बिजली की आपदा से बचाना आसान नहीं था। वह नहीं चाहती थी कि इन लोगों का सफाया सिर्फ इसलिए हो जाए क्योंकि आकाश अपने बिजली के जादू को नियंत्रित नहीं कर सका। अपास बांस की क्यारी के किनारे बैठ गया। आकाश निश्चल था। उसकी त्वचा पर कभी कभी सफेद बिजली की चमक के अलावा वह मृतकों की तरह सोता था। अपास ऊब गया था। उसने एक कलम ढूंढी और आकाश के चेहरे पर बना दी। यूरोपीय तीन आंखों वाले सांप राजा की एक आंख उसके माथे पर थी। तो आपस ने आकाश के माथे पर नजर डाली। उसने सोचा कि उसका स्वभाव तीन आंखों वाले सांप राजा के समान है। इसके बाद आपस ने आकाश के होठों को काले बैंगनी रंग से रंग दिया। अब वह सांप मंदिरों में पाए जाने वाले उन दुष्ट और जंगली लेकिन आकर्षक पुरुष रखैलों की तरह दिखता था। आकाश में अंधेरा छा गया था और उस पर धधकती लाल बिजली चमक रही थी। प्रकाश कभी कभी पत्थर के आंगन पर प्रतिबिंबित होता था। सामने का दरवाजा खुला था और बांस का बिस्तर दिख रहा था। बांस के बिस्तर पर एक आकर्षक सांप महिला बिस्तर पर आकृति के ऊपर घुटनों के बल बैठी थी। वह निर्भीक और फिर भी शर्मीली लग रही थी, जैसे वह अतीत में अपने पति के साथ रात बिताते समय हुआ करती थी।
सांप वाली औरत रोमांचित थी। वह बहुत प्रसन्न थी कि वह अपने सामने निश्चल व्यक्ति के साथ जो चाहे कर सकती थी। आखिरकार मेडुसा प्रमुख महिलाएँ थीं। युवा मेडुसा ने अपनी स्वतंत्रता का आनंद लिया। अंततः वह अपनी सारी दबी हुई निराशा को दूर कर सकी। अपनी संतुष्टि के लिए आकाश का चेहरा खींचने के बाद अपास ने अपना फोन निकाला और उसके चेहरे की तस्वीर ली। यह भविष्य में उत्तोलन के रूप में कार्य करेगा। कॉम। जब आकाश उठा तो वह भूखा था। वह कुछ खाने के लिए बाहर निकला। सौभाग्य से किले में प्रचुर मात्रा में भोजन था। सुबह सुबह नूडल्स और ब्रेड बेचने वाली दुकानों पर बुजुर्ग लोग मौजूद थे। मास्टर आकाश, आप जाग गए। हे भगवान, फैंग जियोंग ने आकाश के कंधे को थपथपाया। जब आकाश पलटा तो फैंग जियोंग चौंक गया। फैंग जियोंग को जल्द ही स्थिति समझ में आ गई। उसने अजीब तरह से अपना गला साफ किया। मास्टर आकाश, आप बाहर से मर्दाना और प्रभावशाली हैं, लेकिन बंद दरवाजों के पीछे चीजें बिल्कुल अलग होती हैं। ओह, मुझे भी अपनी पत्नी के सामने समर्पण करने के लिए मजबूर किया जाता था। निसंदेह इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, लेकिन मैंने हमेशा इसका विरोध किया, हालांकि मैंने शारीरिक रूप से इसका भरपूर आनंद लिया। आकाश हैरान था। उसने फैंग जियोंग को अपनी विचित्र छुपी इच्छा और मर्दाना अभिनय के बीच संतुलन बनाने की दुविधा के बारे में सुनाते हुए अपने नूडल्स खाए। चूंकि आप जैसे महान व्यक्ति को इसे जनता को दिखाने में कोई आपत्ति नहीं है, इसलिए मेरे लिए अपनी इच्छाओं को दबाने का कोई कारण नहीं है। मैं अगली बार इसे आजमाऊंगा। मैं अपनी स्त्री से कहूंगा कि वह मुझे बांध दे, या उससे भी बेहतर मुझे जंजीर से बांध दे। एह मास्टर फैन, मत जाओ। चूंकि आपको इस पक्ष को जनता के सामने दिखाने में कोई झिझक नहीं है, इसलिए मुझे लगता है कि कहानी का अपना पक्ष आपके साथ साझा करना मेरे लिए ठीक रहेगा। एह, अब तुम मेरे आदर्श हो। हम एक दूसरे से बहुत जुड़े हुए हैं। आकाश ने उस पागल को नजरअंदाज कर दिया। अन्य लोग जो नाश्ता कर रहे थे उसकी ओर देखते रहे और खिलखिलाते रहे। फैंग जियोंग जैसे कठोर और असभ्य व्यक्ति से इस तरह के छिपे हुए पक्ष की उम्मीद किसने की होगी? आकाश को एहसास हुआ कि उसके आसपास के लोग अभी भी उसे देख रहे थे और हंस रहे थे जैसे कि वह फैंग जियोंग से बेहतर नहीं था। क्या वे मुझ पर हंस रहे हैं? आकाश को आश्चर्य हुआ। उसने दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखा। आकाश गुस्से से लाल था। वह सांप औरत मुसीबत मांग रही है। आकाश उसे अब और नहीं बख्शेगा। यदि उसने ऐसा किया तो हो सकता है कि वह आगे चलकर उसे अपने हाथों पर चलने पर मजबूर कर दे। जल्द ही एक तेज कर्कश आवाज पूरे पत्थर के आंगन में फैल गई और उसके बाद एक महिला की अनिच्छुक घुरघुराहट सुनाई दी। सुबह शोरगुल शांत था। उसके पास वास्तव में अच्छी सहनशक्ति है। कल रात वे पहले से ही इस पर जा रहे थे। और सुबह फिर क्लियूहे बुदबुदाया, जो अगले दरवाजे पर रहता था। वह नाराज होकर खिड़की के पास बैठ गई। किला बहुत बड़ा नहीं था। एक दिन पहले आकाश ने एक देवता की महिमा के साथ इस शहर में प्रवेश किया था। उसने नागरिकों का सम्मान प्राप्त कर लिया था।
अगले दिन सब कुछ बिखर गया। हालाँकि लोग उनका सम्मान करते थे, फिर भी वे उनके प्रति दयालु रवैया बनाए रखने की कोशिश करते दिख रहे थे। उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था। अपास ने अकेले ही अपनी उस प्रतिष्ठा को धूमिल कर दिया था जिसे बनाने के लिए उसने कड़ी मेहनत की थी। सौभाग्य से कोई नहीं जानता था कि वह वास्तव में कौन था। अन्यथा वह शेष मूर्तियों को ढूंढेगा और उन्हें नष्ट कर देगा ताकि पूरी जगह नष्ट हो जाए। वह अधिक समय तक किले में नहीं रह सका। उसे राहत मिली कि अवरोध ढीला हो गया था, लेकिन उस परत को तोड़ने के लिए उसे अभी भी एक सहायक साधन की आवश्यकता होगी। लिटिल लोच ने कुछ समय पहले अपने सम्मानिंग एलिमेंट में एक नई ऊर्जा आपूर्ति स्थानांतरित की थी, जिससे उसका सम्मानिंग एलिमेंट सुपर लेवल तक आगे बढ़ सका। यदि उसने सहायक साधनों का एक और सेट हासिल नहीं किया तो उसे पूरी तरह से लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप या टोटेम पर निर्भर रहना होगा। किला सुरक्षित था। तो अब समय आ गया है कि आकाश लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप को ढूंढे और उन लोगों के साथ कुछ चीजें तय करे जिन्होंने उसकी ईमानदारी और दयालुता का फायदा उठाकर उसे बेवकूफ बनाया था। कॉम। आइए लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप चलें। आकाश ने एक एल्फ मून ड्रैगन को बुलाया और अपास के साथ किला छोड़ने के लिए तैयार हो गया। Elf moon dragon thousand tribe elf tower से था। इसमें मून ड्रैगन रक्तरेखा का हिस्सा था। इसके पंख पारदर्शी थे और इसका शरीर ऐसा दिखता था मानो यह पूरी तरह से क्रिस्टल से बना हो। यह बिल्कुल किसी परीक्षा से निकले प्राणी जैसा लग रहा था। इसके सौंदर्यपूर्ण स्वरूप के अलावा इसका कोई अन्य उपयोगी उद्देश्य नहीं था। इसका उपयोग युद्ध में भी नहीं किया जा सकता था। आकाश ने इसे इसलिए बुलाया था क्योंकि यह छलावरण में माहिर था। उसे यह सुनिश्चित करने की जरूरत थी कि जब वह लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की ओर बढ़ रहा था तो उसे खोजा न जाए। सुपर लेवल पर पहुँचने और प्राचीन जादू पोर्टल खोलने के बाद आकाश को एहसास हुआ कि वह व्यापक पोर्टल खोलने के लिए अपने सम्मनिंग तत्व का उपयोग कर सकता है। यदि उसका सामना किसी ऐसी चीज से होता जो बहुत शक्तिशाली होती तो वह हमेशा प्राणियों को अपने लिए लड़ने के लिए बुला सकता था। आपने लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप का पता कैसे लगाया? अपास ने असमंजस में पूछा। पानी में देखो, आकाश ने समुद्र की सतह की ओर इशारा किया। समुद्र की सतह हल्की भूरी थी। बिजली पूरी तरह गायब नहीं हुई थी। इसके कारण ज्वार भाटा बहुत अशांत हो गया। लहरें एक दूसरे से टकराईं और ऊँची उठती रहीं। अपास की सुनहरी गुलाबी नागिन पुतलियाँ चमक उठीं। तभी उसकी नजर समुद्र के पानी में तैरते एक लगभग अदृश्य जीव पर पड़ी। वह जीव एक लंबा और पतला समुद्री शेर था। इसकी एक लंगर जैसी पूंछ थी। यह नौकर वर्ग या योद्धा स्तर के प्राणी जैसा दिखता था। मेडुसा जैसे उच्च वर्ग के लोगों की नजर में अपास को वह प्राणी अपने लिए किसी लायक नहीं लगा। हालाँकि जब उसने प्राणी का ध्यानपूर्वक अध्ययन किया तो उसने देखा कि लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर अजीब था। यह अपने आप को छुपाने का भरपूर प्रयास कर रहा था। क्या मैंने मोहक मादा मकड़ी से बिना सिर वाले समुद्री शेर से सावधान रहने के लिए नहीं कहा था? यही तो है, आकाश ने कहा। अपस ने कहा, मैं सो रहा था, इसलिए मुझे नहीं पता कि क्या हुआ। इसने मेरे आयामी जानवरों में से एक को मार डाला और इसने ओल्ड वुल्फ को लगभग मार डाला। जबकि हम लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप से बदमाशों का पीछा कर रहे हैं, मैंने लिटिल फ्लेम बेले और ओल्ड वुल्फ से मिंगवू प्राचीन शहर में इसके साथ हिसाब किताब करने के लिए कहा है। आकाश ने कहा, एंकर पूंछ वाले समुद्री शेर को पता था कि उसका लिटिल फ्लेम बेले से कोई मुकाबला नहीं है, इसलिए उसने उससे इसे जाने देने की विनती की और इससे उसे एक निश्चित आध्यात्मिक भूमि खोजने में मदद मिलेगी। और वह आध्यात्मिक भूमि लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप है।
क्या आपको यकीन है? अपास ने पूछा। आकाश ने सिर हिलाया। लिंचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाओं ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि लंगर पूंछ वाला शेर समुद्र उनकी पवित्र भूमि को उजागर करेगा। मुझसे दूर भाग रहे हो, हो आकाश ने सोचा। मैं देखूँगा कि तुम और कहाँ भागकर छिप सकते हो। दयनीय समुद्री शेर के बिना भी मैं आप सभी को खोदने के लिए स्वर्ग और पृथ्वी को हिला दूँगा। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप एक बहुत ही एकांत जगह थी। जो कोई भी नाव या समुद्र तट से यात्रा करता है, वह सोचता है कि जब वे वहाँ पहुँचे तो वे एक मृत अंत में पहुँच गए क्योंकि यह उसी तरह बनाया गया था। समुद्र का पानी पत्थर की दीवार से टकराया और लहरों के बल ने समुद्र तट पर कुछ चट्टानों को दूर धकेल दिया। इससे यह आभास हुआ कि आगे कोई भूमि नहीं है। लेकिन अगर किसी को पहाड़ के अंत को पार करना था तो उसे एक अप्रत्याशित रूप से शांतिपूर्ण खाड़ी मिली। खाड़ी का पानी बहुत साफ और शांत था जबकि पहाड़ के दूसरी ओर का समुद्र बहुत उथल पुथल वाला था। खाड़ी का मुख समुद्र की ओर नहीं था, बल्कि यह समुद्र के किनारे दिखाई देने वाली एक झील की तरह थी। लहरों का कोई निशान नहीं था। समुद्र की सतह साफ नीले रंग की थी, जो पूरे नीले आकाश को प्रतिबिंबित करती थी। खाड़ी के पास झील के अंत में एक द्वीप था जो हरी भरी हरियाली और चमकीले रंग की चट्टानों से ढका हुआ था। विदेशी लताएँ और घने जंगल अधिकांश क्षेत्र को कवर करते थे। आकाश चौंक गया। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप अद्भुत था। यह धरती पर स्वर्ग था और निवासी वास्तव में भाग्यशाली थे कि वे ऐसी जगह पर रहने में सक्षम थे। लिचेंग शहर समुद्र के किनारे स्थित था, इसलिए गर्मियों के दौरान दक्षिण से सुनामी और पूर्व से आने वाले तूफान ने शहर पर हमला करने की बारी ले ली। परिणामस्वरूप मछली पकड़ना, पशुपालन, खेती किसानी सभी प्रभावित हुए। लोगों की आजीविका नष्ट हो गई। लेकिन यह द्वीप अशांत समुद्र के बीच में एक स्वर्ग था, लेकिन क्रूर ठंडी समुद्री हवा से अप्रभावित था। जंगल के बीच से बिना खारेपन के धीरे धीरे हवा चल रही थी। समुद्र के किनारे फूलों की खुशबू के साथ हवा ताजा थी। एक मछली पकड़ने वाली नाव लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की ओर चली गई, जैसे झील की सतह पर एक पत्ता चुपचाप तैर रहा हो। काले और भूरे रंग की भूसी टोपी पहने एक युवक नाव में बैठा था। वह बहुत सांवला था। वह चकित लग रहा था। दुनिया के दूसरी तरफ बारिश हुई। बिजली राक्षस के पंजों की तरह नाच रही थी। मछुआरा केवल बचने के लिए जगह की तलाश में था। उसने कभी इस तरह की जगह पर ठोकर खाने की उम्मीद नहीं की थी। मछुआरे ने अपनी भूसे की टोपी उतार दी और नाव से बाहर निकल गया। समुद्र का पानी इतना शांत था कि उसे यकीन था कि उसकी नाव बिना बांधे भी नहीं बहेगी। लेकिन फिर भी उसने उसे रस्सी से बांध दिया। वह पीछे मुड़ा और उसने युवा महिलाओं और दो बुजुर्ग महिलाओं के एक समूह को उपवन से बाहर निकलते देखा। वे उसे सावधानी से घूरने लगे। देवियों, क्या मैं जान सकता हूं कि मैं अब कहाँ हूं? मैं थोड़ा खो गया हूं, मछुआरा अजीब ढंग से मुस्कुराया। आप लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप पर हैं। मेरा अंदर घुसने का इरादा नहीं था। मैं मछुआरा घबरा गया जैसे कि यह आखिरी जगह हो जहां वह जाना चाहता हो। उसने जल्दी से अपनी नाव खोली और उस पर चढ़ गया। हम आदमखोर राक्षस नहीं हैं, आप जानते हैं।
तुम इतने भयभीत क्यों दिख रहे हो? उसकी ओर चल रही एक युवा महिला से पूछा। बच्चे, इतनी जल्दी मत जाओ। तुम थके हुए लग रहे हो। हमारे शहर में आराम करो। आप चिंता न करें। अफवाहों पर विश्वास न करें। कुछ साल पहले मैं गलती से इस द्वीप पर पहुँच गया था। अब मुझे देखो, मैं अभी भी जीवित हूँ और ठीक हूँ, पाइप पीते हुए एक बूढ़े व्यक्ति ने कहा। तुम्हारे बगल में जो लड़की है, वह मेरी बेटी है। बाकी सब भी ऐसे ही हैं। मैंने एक आदमी के बारे में सुना है जो इस द्वीप पर अचानक आ गया और उसने यहाँ रात बिताई। उसे द्वीप पर महिलाओं से शादी करने के लिए मजबूर किया गया था, युवा मछुआरे ने कहा। मैं एक शादीशुदा आदमी हूँ। बाहर बहुत तूफ़ान था। मेरी पत्नी बीमार होकर चिंतित होगी। मुझे वापस जाना है। वह मेरा इंतज़ार कर रही है। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की युवती ने अपना सिर का स्कार्फ और शंक्वाकार टोपी हटा दी। उसने भूरे मछुआरे को मोहक दृष्टि से देखा। क्या मैं तुम्हारी पत्नी जितनी अच्छी नहीं लग रही हूँ? उसने पूछा। आप बहुत सुंदर लग रही हो, लेकिन मुझे घर जाना होगा। वह मेरे बारे में बहुत चिंतित है। पूरे वर्ष कोई तेज हवा और अशांत लहरें नहीं होती। यहाँ बहुत सारा खाना है। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के लोगों को अपनी बुनियादी जरूरतों के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा महिलाएँ सुंदर और सुंदर हैं, बूढ़े व्यक्ति ने कहा। भले ही आप उसे नापसंद करते हों, आपके पास कई अन्य विकल्प हैं। वे यहाँ एक मुक्त प्रेम संस्कृति का अभ्यास करते हैं। यदि तुम वापस जाओगे तो तुम्हें अपनी अनाकर्षक पत्नी के साथ गरीबी में रहना पड़ेगा। जीविकोपार्जन के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इस द्वीप पर आपके जीवन की तुलना में आपके जीवन का कोई मुकाबला नहीं है। आप गलती से इस द्वीप पर आ गए, इसका मतलब है कि आपका भाग्य हमारे साथ है। कई लोगों ने यहाँ आने का प्रयास किया, लेकिन हमेशा असफल रहे। लेकिन आपने इसे खोज लिया। युवा मछुआरे ने अपने पास खड़ी सुंदर महिला की ओर देखा और फिर उस बूढ़े व्यक्ति की ओर देखा जो इत्मीनान से पाइप पी रहा था। युवा मछुआरा झिझका। वह अपनी नाव से बाहर नहीं निकला। कृपया मुझे वापस जाना होगा। यदि मैं यहाँ रहूँगा तो मेरी पत्नी चिंतित होकर बीमार हो जाएगी। मैं उसे निराश नहीं कर सकता। मैंने उसकी देखभाल करने का वादा किया। युवा मछुआरे ने अपनी नाव चलाई और अशांत समुद्र में लौट आया। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के लोगों ने उसे जाते हुए देखा। मछुआरे की नाव तब तक बहती रही जब तक वह गायब नहीं हो गया। एक बुज़ुर्ग महिला ने खर्राटे के साथ अपना हाथ उठाया। बम! बादल से एक खूनी लाल सांप जैसा बोल्ट निकला और मछुआरे की नाव से टकराया। नाव के टुकड़े टुकड़े हो गए और युवा मछुआरा मर गया। पवित्र नीली झील पर लाल रंग का धब्बा था। बूढ़े ने आह भरी। हमने उसे एक बहुत अच्छा प्रस्ताव दिया और फिर भी उसने इसे ठुकरा दिया। इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। वह बुज़ुर्ग महिला जिसने नाव को अपने जादू से मारा था, उसने गहरे हरे रंग के कपड़े पहने हुए थे। वह खतरनाक और ठंडी लग रही थी। उसकी आँखों में सिर्फ़ जानलेवा इरादा दिख रहा था। यह क्या है? क्या यह किसी प्रकार का समुद्र तटीय रंगमंच है?
आकाश तब हैरान रह गया जब उसने अपने नीचे समुद्र में एक प्रतिबिंब देखा। बातचीत खामोश थी, लेकिन आकाश उनके होठों की हरकत से उनकी बोली का पता लगा लेता था। यह एक मृगतृष्णा की तरह है, लेकिन यह पहले कभी हुआ था। यहाँ समुद्र का पानी बेहद शांत है और इसने कुछ घटनाओं को संरक्षित करना सीख लिया है। अपास समुद्र में प्रतिबिंबित विचित्र दृश्य को देखता रहा। ऐसा होने की संभावना बेहद कम है, असंभव के करीब। मुझे आश्चर्य है कि इस स्वर्ग के समुद्र के नीचे कितनी लाशें दबी हुई हैं। आकाश ने एक लंबी, दुहक भरी आह भरी। क्षेत्र के आसपास अधिक शहर नहीं थे। अब ऐसे मछुआरे नहीं रहे जो मछली पकड़ने के लिए समुद्र में जाने की हिम्मत करते हों। जो छवि उन्होंने देखी थी वह अतीत की थी। शांत पानी ने इसे प्रतिबिंबित किया। यह परेशान करने वाला था। जो लोग इस द्वीप पर चले गए वे या तो यहीं रह गए या डूब गए। द्वीप की महिलाएँ कभी भी किसी बाहरी व्यक्ति को लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप छोड़ने और उनके स्थान को उजागर करने का जोखिम नहीं उठाने देंगी। केवल महिलाओं को ही बाहर निकलने की इजाज़त थी। जिन पुरुषों ने रुकने का फैसला किया, वे एक ही पंख के पक्षियों की तरह महिलाओं के पास आते रहे। दुर्भाग्य से बहुत से लोग सच्चाई नहीं जानते थे। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के लोग कभी भी द्वीप नहीं छोड़ेंगे। उनके विचार और राय एक पेड़ की तरह उनके दिमाग में गहराई से जड़ें जमा चुके थे, जिसकी जड़ें हज़ारों साल पुरानी थीं। उनकी सोच को बदलना नामुमकिन था। उन्हें केवल नष्ट किया जा सकता था। महासागर राक्षसों के आगमन के बाद से लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के लोगों को छोड़कर कई शहर किले में चले गए थे। उन्हें अपने असली घर से निकलने की ज़रूरत नहीं थी। इसके अलावा उन्हें डांटने वाला भी कोई नहीं मिला। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के लोगों को पता था कि समुद्री राक्षस तट को नष्ट करने वाले थे। उन्होंने अपने घर और ज़मीन को संरक्षित करने का साधन खोजने के लिए मिंगवो प्राचीन शहर का दौरा करने का फैसला किया। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की उत्पत्ति मिंगवो प्राचीन शहर से संबंधित थी। उन्होंने मिंगवो प्राचीन शहर से सबसे महत्वपूर्ण प्राचीन मूर्तियों को इस द्वीप पर स्थानांतरित कर दिया था। एक समय के पवित्र और पवित्र मिंगवो प्राचीन शहर को धीरे धीरे त्याग दिया गया, लेकिन लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप पवित्र रोशनी में चमकता रहा। महिलाओं ने अपने और अपने द्वीप के लिए सभी प्राचीन मूर्तियाँ ले लीं। उन्हें इसकी कोई परवाह नहीं थी कि महासागर के दानव बाहर की हर चीज़ को खा गए और नष्ट कर दिए। जब तक वे शांति से लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की सुंदरता का आनंद ले सकते थे, तब तक उन्हें इसकी परवाह नहीं थी कि इसके कारण लोगों का कत्लेआम भी हो रहा था। उन्होंने अपनी गलती दोहराई और किले में रहने वालों को मारने और नष्ट करने के लिए आपदा की अनुमति दी। बाहर के लोग महत्वहीन और उनके ध्यान के योग्य नहीं थे। यहाँ तक कि जब मछुआरे ने उनका स्थान कभी न बताने का वादा किया था, तब भी उन्होंने उसे बेरहमी से मार डाला। एक पवित्र पवित्र और शांतिपूर्ण भूमि मनुष्य के मन को शुद्ध नहीं कर सकती। इसके बजाय, इसने वहाँ रहने वाले लोगों को केवल अपनी पवित्र भूमि को संरक्षित करने के लिए क्रूर कार्य करने के लिए प्रेरित किया। भले ही लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के पूर्वजों ने अपने पापों का प्रायश्चित करने के लिए इस अछूते द्वीप में छिपकर शुरुआत की थी, लेकिन जैसे ही उन्होंने एक निर्दोष मछुआरे को मार डाला, वे भ्रष्ट हो गए थे। वे विधर्म की ओर बढ़े। यदि उन्हें अपने स्वार्थ के लिए दूसरे लोगों की हत्या करनी पड़ती तो उन्हें अब कोई पछतावा नहीं होता। यह द्वीप एक आदर्श ग्रीन हाउस है।
और मैं एक विदेशी वायरस की तरह आपके आराम क्षेत्र पर आक्रमण करने जा रहा हूँ। आकाश के होठों पर मुस्कान तैर गई। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर एक अनुभवी और चालाक राक्षस था। यह बहुत कुशल था। इसने आकाश का मार्गदर्शन किया और आसानी से सुरक्षा रेखा से बच गया। वह एक बंद दीवार से रेंगकर ऊपर आया और आकाश को सबसे सुरक्षित रास्ता दिखाया। आखिरकार आकाश द्वीप पर उतरा। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप बड़ा था। उन्होंने महसूस किया कि यह अपने सभी नागरिकों को उनकी जरूरतें प्रदान करने में सक्षम है। वहाँ कृषि भूमि, बाग, तालाब और वनस्पति उद्यान थे। यह द्वीप बाहर के अधिकांश कस्बों के समान था। शहर अपने आप में बहुत बड़ा नहीं था, इसमें केवल दो सड़कें थीं और नागरिक चारों ओर बिखरे हुए थे। महिलाएँ बड़े अंतर से पुरुषों से आगे रहीं। वे इस द्वीप पर महिलाओं को बहुत सम्मान देते थे। महिलाएँ वे थीं जो जादू सीखती थीं, प्रबंधन करती थीं और महत्वपूर्ण पदों पर आसीन थीं। दूसरी ओर पुरुष कृषि, निर्माण और संग्रह के प्रभारी थे। बुज़ुर्गों ने उन संसाधनों को खरीदने के लिए साप्ताहिक रूप से एक बड़ा मालवाहक जहाज़ लिचेंग शहर भेजा, जिनका उत्पादन वे स्वयं नहीं कर सकते थे। महिलाएँ प्रशिक्षण के लिए बाहर गईं। पुरुषों को निकलने की इजाज़त नहीं थी। द्वीप की महिलाएँ पुरुषों को कैद नहीं करती थीं। इसके बजाय वे उन पर हावी हो गए। द्वीप पर बहुत से नागरिक थे। आकाश खुलेआम घूम रहा था और किसी ने उसे घुसपैठिए के रूप में भी नहीं पहचाना। शहर शांत और सुंदर था। माहौल शांत था। वहाँ कई खूबसूरत महिलाएँ थीं। हालाँकि सभी महिलाएँ उतनी दुष्ट और क्रूर नहीं हो सकती, लेकिन उनकी विचारधारा एक जैसी थी। यह स्थान उनके लिए स्वर्ग था। यदि उन्होंने ऐसे अत्याचार न किए होते जिससे परमेश्वर का क्रोध भड़क उठा तो यह द्वीप वास्तव में मनुष्यों के लिए भी स्वर्ग होता। नवयुवकों को सुंदर पत्नी न मिलने की चिंता कभी नहीं होगी। यह एक दुष्ट मंदिर का केवल एक छोटा संस्करण है। हम अपास तिरस्कारपूर्ण था। यह द्वीप आमतौर पर एक दुष्ट मंदिर था। वास्तव में यह द्वीप एक दुष्ट मंदिर से कहीं अधिक पाखंडी था। आकाश को इस द्वीप की स्थिति समझ में आ गई। आकाश को बेगुनाहों की हत्या से नफरत थी। वह लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप को नष्ट करना चाहता था, लेकिन उसका सभी को मारने का कोई इरादा नहीं था। उनका इरादा केवल वर्तमान शासकों का तख्तापलट करना था। ठीक है, काम शुरू करने के लिए तैयार हो जाओ, आकाश ने अपनी गर्दन टेढ़ी की और उसकी उंगलियाँ दबा दी। रुको, लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर ने कहा कि पहले आध्यात्मिक भूमि का दौरा करना सबसे अच्छा है। आध्यात्मिक भूमि अभी खाली है, अपास ने कहा। एक बार जब मैं इस द्वीप पर शासकों से मुकाबला कर लूँगा तो महिलाओं सहित सब कुछ मेरा हो जाएगा। अहम, दूसरे विचार पर वे खुद को नष्ट कर सकते हैं। यदि वे ऐसा चुनते हैं तो हम सभी अच्छी चीज़ें छीन लेंगे। जब आकाश का पहली बार लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर से सामना हुआ तो उसे लगा कि यह थोड़ा अजीब है। हालाँकि लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर उच्च श्रेणी का नहीं था, फिर भी वह शासक स्तर तक पहुँच गया था। आकाश को आश्चर्य हुआ कि इसने ऐसा कैसे कर लिया। क्या यह केवल अपने शिकार पर घात लगाकर हमला करने पर निर्भर है?
लेकिन यह हर बार अपनी जान जोखिम में डाल सकता है। यह संभवतः हमेशा नहीं जीत सकता। वह इतना शक्तिशाली भी नहीं लग रहा था कि दोबारा सिर उगा सके। यह तभी समझ में आया जब आकाश ने देखा कि एंकर पूंछ वाला समुद्री शेर कितनी कुशलता से लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप में प्रवेश कर गया। आप कितने अद्भुत हैं, वो आकाश ने कहा। आपके इतने शक्तिशाली बनने का कारण यह है कि आप अक्सर अपनी ऊर्जा को फिर से भरने के लिए द्वीप की आध्यात्मिक भूमि में घुस जाते हैं। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर उस जगह से परिचित था। इसने द्वीप की कमजोरी का फायदा उठाया और द्वीप की आध्यात्मिक भूमि में खेती की। इस तरह यह शासक स्तर का बन गया। द्वीप की आध्यात्मिक भूमि वास्तव में अद्भुत है। यहाँ तक कि एक साधारण लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर भी शासक स्तर का दानव बन सकता है। आकाश चिल्लाया। लिचेंग आफ्टरग्लो आइलैंड उनकी उम्मीदों से बढ़कर रहा। विशाल पत्थरों से अवरुद्ध होने के बावजूद वह पहले से ही उस स्थान की गर्मी को महसूस कर सकता था। यह राजसी था। बस। चर्चा। बस। लिटिल लोच उत्साह से कांप उठा। लिटिल लोच ने एक बार एक छोटा सितारा धूल जादुई उपकरण खा लिया। इसकी खुशी एक महीने तक चली थी। तब से लिटिल लोच एक प्राचीन स्क्विड में बदल गया था जिसे अब आसानी से लुभाया नहीं जा सकता था, यहाँ तक कि पवित्र आड़ू से भी नहीं। हालाँकि इस बार लिटिल लोच आक्रामक तरीके से घूमा जैसे कि वह आध्यात्मिक भूमि में जाने के लिए आकाश की गर्दन खींच रहा हो। अपनी प्रतिक्रिया से आकाश ने बताया कि आध्यात्मिक भूमि वास्तव में विशेष थी। उसने एक जैकपॉट मारा था। इस दुनिया में केवल दुर्लभ आध्यात्मिक खजाना ही समुद्री तारे के स्तर के लिटिल लोच को इतना रोमांचित कर सकता है। आकाश को अपने लाइटनिंग एलिमेंट की तीसरी कक्षा में आगे बढ़ने की उम्मीद थी। उसके अराजकता और पृथ्वी तत्व जल्द ही सुपर स्तर पर आगे बढ़ेंगे। आकाश ने अपने छाया तत्व का उपयोग किया और लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर का पीछा करते हुए गुफाओं वाली दरारों से यात्रा की। दरारें इतनी जटिल थीं कि आध्यात्मिक भूमि को ढूंढना असंभव होता यदि एंकर पूंछ वाला समुद्री शेर न होता जो इस स्थान को इतनी अच्छी तरह से जानता था। आकाश उत्साहित था और वे करीब आ गए। वह खुश था कि उसने जीव का वध नहीं किया था। इससे उस पर बहुत बड़ा उपकार हुआ। बड़े भाई, मेरी खेती लगभग पूरी हो चुकी है। मैं लगभग एक सप्ताह से अंदर खेती कर रहा हूँ। मैं बोर महसूस करता हूँ। अभी भी जल्दी है, क्या हम सड़क पर टहलें? एक रुखले स्वर ने कहा। ठीक है। लेकिन क्या आप निश्चित हैं कि आप केवल सड़क पर टहलना चाहते हैं? इतना शरारती मत बनो। जोड़े की आवाज धीमी हो गई। लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर ने आकाश को बताया कि जिन लोगों को लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के बुजुर्गों ने स्वीकार किया है, उन्हें आध्यात्मिक भूमि में छह दिनों तक खेती करने का मौका मिलेगा। सातवें दिन आध्यात्मिक भूमि को स्वयं को पुनर्स्थापित करने के लिए खाली छोड़ दिया जाएगा। और लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर सातवें दिन का फायदा उठाकर अंदर घुस गया और खुद को विकसित करने लगा। आकाश को एक विशाल पत्थर का दरवाजा मिला जो बंद था। इससे निकलने वाली आभा परिचित सी लगी। इतने वर्षों के बाद भी आकाश को वह मीठी खुशबू अच्छी तरह याद है।
इतने साल बीत जाने के बावजूद आकाश को वह अनिर्वचनीय मीठी सुगंध स्पष्ट रूप से याद थी। यह लगभग सूख चुकी चीज के कारण ही था कि ब्लैक वेटिकन ने पर्ल इंस्टीट्यूट में गोता लगाया और जू झाउटिंग को मार डाला। लेकिन ऐसी जगह ऐसी चीज क्यों दिखेगी? इस बारे में आकाश कभी गलत नहीं हो सकता। उसे यकीन था कि वह सही था। यह भूमिगत पवित्र झरना था। अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की आध्यात्मिक भूमि में पाया गया स्वर्गीय खजाना था। आकाश अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग में एक हफ़्ते तक खेती करते थे। उसने ब्लैक वेटिकन के लोगों को इसे छीनने से रोकने के लिए शेष पवित्र वसंत सार को छीन लिया था। अंत में आकाश ने अपने लिटिल लोच को बचा हुआ एसेंस खिलाया। भले ही किसी कारण से वह गलत था, वह जानता था कि लिटिल लोच कभी भी इस बारे में गलत नहीं होगा। इसे पवित्र वसंत सार बहुत अधिक पसंद था। ऐसा कैसे हुआ कि भूमिगत पवित्र झरना लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप का आध्यात्मिक खजाना था? अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग प्राचीन राजाओं का संरक्षित खजाना था। अंतिम भूमिगत पवित्र झरना वो शहर के विनाश के साथ गायब हो गया था। लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप में एक समान भूमिगत पवित्र झरना क्यों था? दरअसल लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप पर अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग वो सिटी से कई गुना बड़ा था। इसमें एक विशेष गर्म कुंड था जो सार से भरपूर था। यदि वो शहर के भूमिगत पवित्र झरने को एक मरते हुए बुज़ुर्ग व्यक्ति के समान माना जाता था तो लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप का पवित्र झरना अपनी युवावस्था में एक विशालकाय व्यक्ति था। क्या लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के लोग प्राचीन राजाओं के वंशज हो सकते हैं? क्या भूमिगत पवित्र झरने की रक्षा करना भी उनका मिशन था? आकाश का मन सवालों से भरा था। वह चाहता था कि उसे किसी प्रकार की मानसिक तकनीक में महारत हासिल हो ताकि वह अपने सभी प्रश्नों का उत्तर देने के लिए जान कांग की आत्मा को बुला सके। दस्तक दस्तक दस्तक। अचानक पत्थर का बंद दरवाज़ा धीरे से खुला। कोई अंदर आने वाला था। आकाश ने लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर की ओर घूरकर देखा। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर मासूम और भोला लग रहा था। उन्होंने बाहर किसी को बात करते हुए सुना। बड़ी बहन फियान, आज किसी को भी पवित्र तालाब पर खेती करने की अनुमति नहीं है। दूसरा जूनियर अभी चला गया। प्रवेश द्वार पर पहरा दे रही एक महिला की दूर से आती आवाज़ ने कहा। कदमों की आवाज़ पत्थर के दरवाजे पर रुकी, उसके बाद एक आवाज़ आई जिसे आकाश ने पहचान लिया। मैं अभी बाहर प्रशिक्षण से वापस आया हूँ। सातवीं दादी ने मुझे पवित्र तालाब का उपयोग करने की अनुमति दी। उन्हें उम्मीद थी कि मैं जल्द ही सुपर लेवल पर पहुँच जाऊँगा ताकि मैं भविष्य में अप्रत्याशित परिस्थितियों के लिए अच्छी तरह तैयार रह सकूँ, यह रुआन फियान था। आकाश छाया के बादल में बदल गया और पत्थर के घाट के पीछे छिप गया। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर अदृश्य हो गया और उसके बगल की चट्टानों में मिल गया। इसने आकाश की ओर सावधानी से देखा, जैसे यह उससे बहुत डर गया हो। बड़ी बहन फियान, आप सचमुच अद्भुत हैं। इतने सालों के बाद भी मुझमें कोई खास सुधार नहीं हुआ है। यह निश्चित रूप से ईर्ष्या की बात है कि सातवीं दादी ने आपको बाहर प्रशिक्षण के लिए चुना है। दरवाजे पर पहरा दे रही महिला ने नम्रता से कहा, यह ठीक है।
हम सभी को मौका मिलेगा। वैसे भी बाहर की दुनिया में कुछ भी प्रभावशाली नहीं है। यह लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप से कमतर है, रुआन फियान ने कहा और पत्थर के दरवाजे से चला गया। पत्थर का दरवाज़ा धीरे धीरे उसके पीछे बंद हो गया। रुआन फियान ने अपने आसपास का सर्वेक्षण किया। फिर उसने अपनी नाक सिकोड़ ली जैसे कि वह किसी ऐसी चीज़ को सूंघ रहा हो जो उसे बहुत पसंद नहीं थी। उसने लापरवाही से पिछले कल्टीवेटर की मोटी दुष्ट सुगंध को बाहर निकाल दिया। मुझे जल्द से जल्द अपनी ताकत पर काम करना चाहिए। अन्यथा वह कुतिया ले नान की खेती जल्द ही मेरी खेती से आगे निकल जाएगी। और सातवीं दादी ने उसका समर्थन किया। वह अगले साल नेता भी बन सकती हैं। हम रुआन फियान ने खुद से बड़बड़ाया। तो ले नान सिर्फ़ आपका विषैला दोस्त है? मुझे लगा कि आप दोनों बहुत करीब थे। आकाश की आवाज़ गूंजी। रुआन फियान की आँखें चौड़ी हो गईं। एक पल के लिए उसे लगा कि वह मतिभ्रम कर रही है। लेकिन जब उसने देखा कि उसके सामने एक काली छाया खड़ी है, वह काली छाया लंबी थी और एक भव्य आभा बिखेर रही थी। वह पत्थर के दरवाजे के बगल में एक तंत्र पर झपटी। आकाश ने व्यंग्य किया। उसने अपना हाथ उठाया और कई छाया कांटे साकार हो उठे। इसने पलक झपकते ही रुआन फियान को बाँध लिया। रुआन फियान की नीली आँखें आतंक और भ्रम से भरी हुई थीं। उसने कभी यह उम्मीद नहीं की थी कि वह यहाँ आएगी। आकाश ने लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप का पता कैसे लगाया? किसी को भी द्वीप के प्रवेश द्वार के बारे में नहीं पता था, पवित्र तालाब के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं। पत्थर के दरवाजे के बगल में एक तंत्र था। वह इससे केवल एक कदम दूर थी। यदि वह तंत्र को दबाती तो यह दादी को सचेत कर सकता था। हालाँकि उसे सैकड़ों जादुई कांटों से काटा गया था। वह अपनी उंगलियाँ भी नहीं हिला पा रही थी। छाया तत्व। यह बालक छाया तत्व का विशेषज्ञ है। वह मुझे आसानी से हरा सकता है। मुझे इतनी जल्दी मिलने की कभी उम्मीद नहीं थी, आकाश ने दीप्तिमान मुस्कान के साथ कहा। मैं आमतौर पर उन लोगों से बदला लेने के व्यवसाय में हूँ जो मेरे साथ गलत करते हैं। आकाश ने रुआन के कर्व पर ध्यान दिया, खासकर जब वह बंधी हुई थी। अहम, मैं लुटेरा हूँ, बलात्कारी नहीं, उसने खुद को याद दिलाया। आकाश ने उससे पूरी तरह से बंद जगह में पूछताछ करने का फैसला किया, जहाँ कोई भी प्रवेश नहीं कर सकता था। आकाश इस तरह की जगह पर भूमिगत पवित्र झरने के अस्तित्व से हैरान था। यहाँ तक कि ब्लैक वेटिकन्स को भी मौजूदा भूमिगत पवित्र झरनों के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। क्या वो शहर के लोग, प्राचीन राजधानी के वेजू कबीले और लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाएँ एक ही पूर्वजों की वंशज थीं? ऐसा लग रहा था कि कुछ चीज़ें सही जगह पर हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की महिलाओं के पास खेती का इतना उच्च स्तर था। वो सिटी के जादूगरों ने अपनी खेती के स्तर को कई गुना बेहतर करने के लिए अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग का उपयोग किया। वसंत ऋतु के समाप्त होने के कारण वे प्रतिवर्ष शहर में किसी उत्कृष्ट जादूगर को केवल एक ही स्थान प्रदान कर पाते थे। लेकिन लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के विशाल भूमिगत पवित्र झरने में बिजली की असीमित आपूर्ति थी। एंकरटेड समुद्री शेर के अनुसार लोग सातवें दिन को छोड़कर छह दिनों तक हर समय खेती करने के लिए आते थे। ऊर्जा के साथ साथ दक्षता में भी बड़ा अंतर था। बो सिटी में अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग ने जादूगरों को बुनियादी स्तर से मध्यवर्ती स्तर तक आगे बढ़ने में सक्षम बनाया। भूमिगत पवित्र झरने में खेती करने से मध्यवर्ती जादूगरों पर कोई बड़ा प्रभाव नहीं दिखा। दूसरी ओर लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप के भूमिगत पवित्र झरने ने उच्च स्तर की खेती वाली बहुत सारी महिलाओं को जन्म दिया था।
इसने लंगरपूंछ वाले समुद्री शेर जैसे शासक स्तर के राक्षस को भी जन्म दिया था। लंगरपूंछ वाला समुद्री शेर उस समय केवल कुछ निश्चित दिनों में ही गुप्त रूप से भूमिगत पवित्र झरने में प्रवेश किया था। मुझे आपसे कुछ प्रश्न पूछने हैं। अगर तुम मुझे सच्चाई से जवाब दोगे तो मैं तुमसे यातना के ज़रिए पूछताछ नहीं करूँगा, आकाश ने मुस्कुराते हुए कहा। रुआन फियान क्रोधित हो गया। उसने कभी सोचा नहीं था कि वह इस तरह आकाश के हाथों में पड़ जाएगी। उसे इस पवित्र कुंड में बिना चप्पू के ऊपर छोड़ दिया गया था। स्विश। इससे पहले कि आकाश ने रुआन फियान पर हाथ रखा, उसने अपनी छाती से ज़ोर से चूसने की आवाज़ सुनी।